पहले कंसेप्ट समझते हैं कि DBMS क्या होता है, उसके बाद में सबसे पहले देखो यहाँ पे, ओके welcome friends. तो यहाँ पे सबसे पहले आज का जो रिवीजन क्लास है वो DBMS का कंसेप्ट समझते हैं। तो देखो यहाँ पे समझो एक बार, देखो तो DBMS में सबसे पहले देखते हैं कि what is data. देखो हमारा DBMS है तो DBMS का मतलब होता है Database Management System. तो पहला वहां पे कीवर्ड आता है डेटा। तो देखो हमारा डेटा क्या होता है, डेटा हमारा हमें पता है रो फैक्ट्स और जो फिगर्स होते हैं हमारा डेटा होता है। अगर मैं टाइप्स की बात करूं तो आपके text, image, audio, video, number, ये सारे क्या आपके टाइप्स है। देखो सेकंड यहाँ पे कीवर्ड आता है database. तो database क्या होता है, कलेक्शन ऑफ इंटररिलेटेड डेटा। देखो ध्यान रखना, कलेक्शन ऑफ इंटररिलेटेड डेटा आपका database बनेगा, ठीक है। तो इंटररिलेटेड डेटा का कलेक्शन होना चाहिए, वो आपका क्या बन जाएगा, database. अब अगर मैं इंटररिलेटेड डेटा की बात करूं यहाँ पे, तो आपके सपोज करो जैसे इंडियन रेलवे का डेटा हो गया, जैसे बैंक का डेटा हो गया, कॉलेज का डेटा हो गया, ठीक है, ये सारा का सारा क्या है, ये आपका database है। अच्छा थर्ड यहाँ पे आता है DBMS. तो देखो DBMS क्या होता है, Database Management System. इसका मतलब है कि ऐसा कोई सिस्टम, अब यहाँ पे सिस्टम क्या है, यहाँ पे सॉफ्टवेयर। तो DBMS क्या है, एक सॉफ्टवेयर होता है। देखो ध्यान रखना, DBMS एक सॉफ्टवेयर होता है जो क्या करता है, जो मैनेजमेंट का काम करता है, किसको, database को। तो DBMS क्या होता है, software use to manage DB file. DB file मतलब database file in efficient way. तो यहाँ पे जो मैनेज करता है वो इफिशिएंट वे में मैनेज करेगा, ठीक है। इफिशिएंट वे कैसे होता है कि यहाँ पे जो मैनेज करेगा, यहाँ पे इस टाइप से मैनेज करेगा कि भाई यूजर को डेटा बहुत फास्ट मिल, मिलना चाहिए और साथ में जो यूजर को डेटा मिलता है वो फास्ट मिलना चाहिए, एक्यूरेट डेटा मिलना चाहिए। जैसे आज के दिन जो आपका जितना भी जो गेम है वो सारा database का गेम है। आप स्विगी से कुछ ऑर्डर प्लेस करते हो, आप यूट्यूब के थ्रू ये वीडियो देख रहे हो, ये सारा क्या है, ये आपका सारा ऑल ओवर क्या है, database का गेम है, ठीक है। अब देखो समझो यहाँ पे, देखो यहाँ पे नेक्स्ट हमारा, यहाँ पे नेक्स्ट हमारा टर्म्स आती है एक्चुअल में database क्या होता है। देखो DBMS क्या होता है, तो मैं DBMS की बात करूं तो आपका देखो एक यूजर होता है और आपका database होता है, उन दोनों के बीच का इंटरफेस जो होता है वो क्या होता है आपका DBMS होता है। अब DBMS होता है, होता तो क्या एक सॉफ्टवेयर होता है और इंटरफेस होता है किसका, यूजर और database के बीच का इंटरफेस होता है। अब यहाँ पे यूजर्स के पास देखो यूजर database से इंटरेक्ट कैसे करता है, तो यूजर के पास क्या होता है, एप्लीकेशन प्रोग्राम होता है। यूजर का खुद का एप्लीकेशन प्रोग्राम होता है जिसकी सहायता से यूजर क्या करता है, देखो यहाँ पे DBMS क्या करता है, जो database में जो डेटा मौजूद है उसे मैनेज करेगा, ठीक है, उसके लिए सॉफ्टवेयर बना हुआ है। जैसे आपने अधीनस्थ बोर्ड का जो एग्जाम फॉर्म फिल किया था और अभी जो आपने एडमिट कार्ड डाउनलोड किया है, तो देखो ये दोनों के दोनों आपका डेटा तो database के अंदर है और आपने एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर कौन सा, आपने देखो आपने एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर अधीनस्थ बोर्ड की वेबसाइट को एक्सेस किया था और DBMS ने क्या किया था कि आपको डेटा ला के दिया था, आपकी एप्लीकेशन फॉर्म तक डेटा को लेके आया था। ओके, अब देखो नेक्स्ट, देखो यहाँ पे देखो फ्लैट फाइल सिस्टम। देखो database के यूज होने से पहले, DBMS के यूज होने से पहले क्या सिस्टम यूज होता था, तो भाई DBMS नहीं आया था उससे पहले तक क्या सिस्टम चलता था आपका, आपका चलता था फ्लैट फाइल सिस्टम, मतलब फाइल सिस्टम यूज होता था। तो ओएस के अंदर जो आपका मैनेजमेंट होता है पूरा फाइल सिस्टम है। जैसे आपने देखा होगा कि ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करें तो आपके फैट फाइल लोकेशन टेबल हो गई, न्यू टेक्नोलॉजी फाइल सिस्टम हो गया, एनटीएफएस हो गया, वो सारा का सारा क्या है, वो फाइल मैनेजमेंट है। तो यहाँ पे होता क्या है, अगर मैं फ्लैट फाइल सिस्टम की बात करूं तो यहाँ पे क्या होता है, manage by operating system. Flat file system को हमेशा ऑपरेटिंग सिस्टम मैनेज करता है और साथ में यहाँ पे क्या होता है, देखो ये फाइल सिस्टम अच्छा होता है जब आपकी फाइल की साइज कम होती है, ठीक है, जैसे आपकी केबी फाइल होगी, एमबी फाइल होगी, लेकिन ये फेल हो जाते हैं जब आपकी फाइल की साइज लार्ज हो जाती है। और आज के दिन अगर मैं डेटा की बात करूं तो भाई आपका जो अमेज़न है, एफ, जैसे फेसबुक हो गया आपका, यूट्यूब वगैरह, गूगल वगैरह, सबके पास डेटा क्या है, ह्यूज अमाउंट ऑफ डेटा है, तो इनके लिए फाइल सिस्टम काम का ही नहीं है। आपका ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर जो मैनेजमेंट चलता है वो आपका पूरा फाइल सिस्टम है। अब अगर फाइल सिस्टम की प्रॉब्लम्स की बात करें, देखो प्रॉब्लम्स की बात करें फाइल सिस्टम की, तो प्रॉब्लम क्या है, डेटा रिडंडेंसी। इसका मतलब है कि फाइल सिस्टम में आपको डिफरेंट डिफरेंट फाइल में जो डेटा रखते हो सारा का सारा रिडंडेंसी होता है। भाई सेम डेटा बार बार दूसरी फाइल में रखते जाते हो, इसका मतलब डेटा रिडंडेंसी होता है। दूसरा होता है डेटा इनकंसिस्टेंसी। अगर आपने रिडन डेटा को रिडंडेंट कर रखा है तो रिडंडेंट के कारण ही दूसरी प्रॉब्लम अकर होती है, डेटा इनकंसिस्टेंसी। ध्यान रखना, रिडंडेंसी के कारण ही प्रॉब्लम अकर होती है, कौन सी, इनकंसिस्टेंसी। तीसरा आता है नो कंकरेंसी। इसका मतलब फाइल सिस्टम आपको कंकरेंसी प्रोवाइड नहीं करता, आपके दो या दो से ज्यादा यूजर एक फाइल सेम फाइल पे काम, सेम फाइल पे सेम टाइम पे काम नहीं कर सकते। और चौथा होता है नो सिक्योरिटी फाइल था। और यहाँ पे क्या होता है, difficult to access required data. अगर आपको डेटा को एक्सेस करना है और सपोज करो आपकी फाइल की साइज, अगर आपकी फाइल की साइज जीबी में है तो डेटा को एक्सेस करने में आपको काफी सारा टाइम लगता है, अगर मैं फाइल सिस्टम बात करूं तो। अब देखो, अब बेसिकली यहाँ पे देखो, अब मेनली हमारा यहाँ पे देखो, जो अगर मैं डेटा को रिप्रेजेंट करने की बात करूं तो डेटा का रिप्रेजेंटेशन क्या होता है भाई, स्मॉलेस्ट यूनिट डेटा क्या होती है, लार्जेस्ट यूनिट क्या होती है, इस पे बेसिक क्वेश्चन आपका बन सकता है। तो देखो सबसे डेटा की सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट होती है बिट। तो बिट क्या होती है, smallest unit of data, data की सबसे छोटी यूनिट होती है। और बिट के कलेक्शन से हमारी क्या बनती है भाई, कलेक्शन ऑफ बिट की बात करें तो हमारे निबल और बाइट बनते हैं। और जो बाइट होता है, देखो ये बाइट होता है, मैं कह सकता हूं करेक्टर्स होता है, वो क्या करता है एक सिंगल, जैसे मैंने क्या किया एक करेक्टर या बाइट की बात करूं तो ये क्या होता है, कलेक्शन ऑफ बिट्स होता है। अब यहाँ पे ए है, देखो जो कैपिटल ए होता है वो रियल में उसका आस्की नंबर क्या होता है 65, और रियल में वो कैसे रिप्रेजेंट किया जाता है, ये रियल रिप्रेजेंटेशन है, क्योंकि कंप्यूटर तो जीरो वन समझता है। तो एक्चुअली क्या होता है, आपका जो डेटा होता है वो कलेक्शन ऑफ बिट्स से बनता है, ठीक है। अच्छा यहाँ पे 97 हो गया, जैसे एक स्मॉल ए का 97 हो गया, ठीक है। अब देखो ये तो हो गया आपका बिट्स, और कलेक्शन ऑफ बिट्स से क्या बन गया आपकी, कलेक्शन ऑफ बिट्स से आपका क्या बन गया यहाँ पे दूसरा कलेक्शन ऑफ बिट्स से हमने क्या बना दिया, करेक्टर्स या बाइट बना दिया। अब देखो उसके बाद जो दूसरी यूनिट आती है वो फील्ड आती है। अगर मैं फील्ड की बात करूं तो कलेक्शन ऑफ करेक्टर्स, आपके करेक्टर्स के कलेक्शन से मिलकर क्या बन जाएगी, फील्ड बन जाएगी। तो यहाँ पे अगर हम फील्ड की बात करूं तो मैंने जैसे मेरा खुद का नाम लिख दिया सुनील, आपकी एक फील्ड हो जाएगी, ठीक है। 27 जयपुर, ये सारी सारी क्या है, ये सारी फील्ड है, क्योंकि यहाँ पे क्या है, यहाँ पे कलेक्शन ऑफ करेक्टर्स है, तो हमने करेक्टर्स के कलेक्शन से क्या बना दिया, फील्ड बना दी। अब देखो नेक्स्ट समझो, देखो देखो नेक्स्ट आ रहा है रिकॉर्ड। अगर मैं रिकॉर्ड की बात करूं तो कलेक्शन ऑफ फील्ड्स, फील्ड्स के कलेक्शन क्या बन जाएगा भाई, रिकॉर्ड बन जाएगा, ठीक है। अच्छा अब जैसे मैं यहाँ पे मैंने एक छोटा सा एग्जांपल लिया, जैसे रोल नंबर, नेम और एज, और यहाँ पे मैंने क्या किया है, एक आपको रिकॉर्ड को दर्शाया, जैसे 101 रोल नंबर है, सुनील नाम है और 27 एज है, तो ये क्या हो गया, पर्टिकुलर रिकॉर्ड हो गया, ये क्या हो गया, पर्टिकुलर रिकॉर्ड हो गया। और उसके बाद अगर मैं फाइल या टेबल्स की बात करूं तो आपके कलेक्शन ऑफ रिकॉर्ड्स, आपके रिकॉर्ड्स के कलेक्शन से आपकी फाइल और टेबल बनती है। अगर database की बात करूं तो स्पेशल क्या रिलेशनल database की बात करूं तो क्या होता है, आपकी टेबल्स होती है।
यहाँ पे क्या होता है, मैंने बहुत सारे रिकॉर्ड्स का कलेक्शन कर लिया, तो बहुत सारे रिकॉर्ड्स का जो कलेक्शन होता है यही आपकी क्या बना देती है, टेबल बना देती है। और उसके बाद में अगर लास्ट बात करूं, आपके database की बात करूं, तो आपका होता है collection of collection of files या टेबल्स। टेबल्स और फाइल्स के कनेक्शन में क्या बनता है आपका database बनता है, ठीक है। तो ये एक्चुअली आपका रिप्रेजेंटेशन ऑफ डेटा होता है। तो देखो सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट आपकी बिट, फिर करेक्टर या बाइट, फिर फील्ड, फिर रिकॉर्ड, फिर फाइल या टेबल, फिर आपकी database. तो आपको पता होना चाहिए आपके फाइल का रिप्रेजेंटेशन नॉर्मल आपसे पूछा जा सकता है। देखो बेसिक क्वेश्चन बन गया तो इस टाइप से आपका रिप्रेजेंटेशन पूछा जा सकता है। अच्छा नेक्स्ट देखो यहाँ पे, देखो नेक्स्ट आ रहा है आपका डेटा, इंफॉर्मेशन और नॉलेज। देखो पिछले लास्ट I am इस पे क्वेश्चन भी पूछा गया था, तो आपको देखो ध्यान रखना है डेटा क्या होता है, इंफॉर्मेशन क्या होती है, नॉलेज क्या होती है। तो अगर मैं डेटा की बात करूं तो डेटा का आपका रो फैक्ट्स एंड फिगर्स होता है, जो कि एक टाइप से एक मैं ये कह सकता हूं कि जो अनमैनेज जो आपका फाइल्स होती है, वो अनमैनेज जो इंफॉर्मेशन होती है वही डेटा होता है, ठीक है। जैसे आपका अभी कहते हैं सुनील बहरोड 27, ये क्या है, ये सारा डेटा है। क्यों? क्योंकि मैंने इसको मैनेज नहीं कर रखा। तो देखो डेटा का मतलब है कि हम इससे कोई निष्कर्ष नहीं निकाल पाएंगे, ठीक है, हमारा कोई निष्कर्ष नहीं निकल पाएगा, ये आपका डेटा रहेगा। अगर मैं बात करूं इंफॉर्मेशन की, तो देखो इंफॉर्मेशन क्या होती है, आपका प्रोसेस डेटा, या फिर मैं कह सकता हूं आपकी ऑर्गेनाइज डेटा, कि मैंने डेटा को प्रोसेस कर दिया या मैंने डेटा को ऑर्गेनाइज कर दिया। ऑर्गेनाइज मतलब किसी पर्टिकुलर वे में मैनेज कर दिया उसको, तो वो क्या बन जाएगा, वो हमारी बन जाएगी इंफॉर्मेशन। लास्ट एग्जाम में पूछा गया था इंफॉर्मेशन के बारे में, तो देखो ध्यान रखना इंफॉर्मेशन क्या होती है, आपका प्रोसेस डेटा, या मैं कहता हूं ऑर्गेनाइज डेटा, आपका क्या होता है, इंफॉर्मेशन होती है। इसका मतलब यह है कि ये एक मीनिंगफुल है। अब यहाँ पे क्या होगा, ये मीनिंगफुल बन जाएगा। जैसे यहाँ पे क्या है कि नेम, सिटी और एज। अब देखो नेम सुनील है, सिटी बहरोड है, एज 27, ये एक मीनिंगफुल क्या बन गया, इंफॉर्मेशन है। इसका मतलब डेटा को मीनिंगफुल बनाना क्या हो जाता है, इंफॉर्मेशन। नेक्स्ट एक कीवर्ड आता है नॉलेज। अब नॉलेज क्या होती है, तो देखो सिंपल समझो कि नॉलेज क्या होती है। नॉलेज का मतलब होता है कि हम इंफॉर्मेशन को प्रोसेस करके नॉलेज प्राप्त करते हैं। जैसे कि सपोज करो कि भाई राजस्थान, अब जैसे आपका टीचर का एग्जाम है, अब टीचर में फर्स्ट रैंक जिस बच्चे की आएगी तो फर्स्ट रैंक के बच्चे का नाम आपकी क्या हो जाएगी, एक नॉलेज हो जाएगी। तो हमने क्या किया भाई, आपके पास इंफॉर्मेशन थी, सभी बच्चों का रिजल्ट था, उसमें से हमने क्या किया, सबसे हाईएस्ट नंबर के बच्चों को सेलेक्ट कर लिया, तो उसका क्या हो जाएगी, वो क्या बन जाएगी, नॉलेज बन जाएगी। तो उसे क्या कहेंगे, नॉलेज कहेंगे। नॉलेज का मतलब तो आपके प्रोसेस्ड इंफॉर्मेशन आपके क्या होते हैं, आफ्टर प्रोसेस इंफॉर्मेशन क्या होती है, आपको नॉलेज प्राप्त होती है। ओके, अब देखो नेक्स्ट आता है आपका थ्री लेवल एब्स्ट्रैक्शन, यहाँ पे कह सकता हूं थ्री स्कीमा आर्किटेक्चर, या मैं कह सकता हूं database थ्री लेवल आपका एब्स्ट्रैक्शन आर्किटेक्चर या थ्री स्कीमा आर्किटेक्चर। ध्यान रखना एक क्वेश्चन यहां से डेफिनेटली आपके एग्जाम में मिलेगा क्योंकि बहुत अच्छा पॉइंट है आपके database का। तो समझो देखो actually three level abstraction architecture या स्कीमा क्या होती है। देखो यहां पे कीवर्ड यूज हो रहा है three level abstraction sorry architecture, फिर हो रहा है थ्री स्कीमा आर्किटेक्चर, फिर हम कह रहे हैं database थ्री लेवल एब्स्ट्रैक्शन। तो देखो सबसे पहले कीवर्ड यूज हो रहा है स्कीमा क्या होती है।
देखो स्कीमा क्या होती है, तो यहाँ पे कीवर्ड यूज है स्कीमा क्या होती है, तो स्कीमा क्या होती है, the overall design of database is called database schema. Database की जो ओवरऑल डिजाइन है, database की जो ओवरऑल डिजाइन होती है वो सारी की सारी क्या कहलाती है आपकी, स्कीमा कहलाती है, ठीक है। जैसे रिलेशनल database की बात करो तो ओवरऑल जो लॉजिकल आपकी डिजाइन होती है वो आपकी क्या कहलाती है, स्कीमा कहलाती है। अच्छा, उसके बाद एक कीवर्ड होता है इंस्टेंस। तो देखो एक्चुअली होता क्या है कि database में तो भाई डेटा, डेटा चेंज होता रहता है, भाई ऐसा थोड़ी है database में डेटा हमेशा सेम रहता है, नहीं, database में डेटा हमेशा चेंज होता रहता है टाइम के साथ, ठीक है। अब इंस्टेंस क्या होता है, the collection of information stored in database at particular moment of time is is called instance. इसका मतलब मैं कह सकता हूं कि database का स्नैपशॉट किसी पर्टिकुलर मोमेंट पे या किसी पर्टिकुलर टाइम पे database का लिया गया स्नैपशॉट क्या कहलाता है, इंस्टेंस कहलाता है। मतलब किसी पर्टिकुलर टाइम पे database में क्या डेटा स्टोर है वो क्या कहलाएगा, database का इंस्टेंस कहलाएगा, ठीक है। तो आपको स्कीमा और इंस्टेंस के बारे में पता होना चाहिए, एग्जाम में डायरेक्टली क्वेश्चन पूछ लिया जाता है स्कीमा और इंस्टेंस क्या होती है। स्कीमा होती है database का ओवरऑल रिप्रेजेंटेशन आपका क्या होता है, स्कीमा होती है, ठीक है। और database का स्नैपशॉट या किसी पर्टिकुलर टाइम ऑफ मोमेंट पे database में क्या डेटा स्टोर है वो आपकी क्या कहलाती है, इंस्टेंस कहलाती है। इस पॉइंट को आप ध्यान रखेंगे। देखो नेक्स्ट समझो, देखो देखो यहाँ पे थ्री स्कीमा आर्किटेक्चर होती है क्या आपके, देखो आपके database की जो आपकी थ्री स्कीमा आर्किटेक्चर होती है, इसका मतलब है कि database हम जब जैसे सपोज करो हम यूजर हैं, हम फेसबुक को यूज करते हैं, अब फेसबुक को यूज करते टाइम हमने देखा होगा कि हमें नहीं पता कि हमारा डेटा कहां पे स्टोर है और हमारा डेटा कैसे प्रोसेस होकर हमारे तक आता है, हमें इसकी इंफॉर्मेशन नहीं होती है, और फेसबुक कभी भी एंड यूजर को इसकी इंफॉर्मेशन देती भी नहीं है, ठीक है। अब उसके लिए database में किस टाइप से हिडन किया जाता है चीजों को, किस टाइप से यूजर से चीजों को हाइड किया जाता है, उसको हम बोलते हैं थ्री स्कीमा आर्किटेक्चर, या फिर हम कहते हैं थ्री लेवल एब्स्ट्रैक्शन। अच्छा, एब्स्ट्रैक्ट मतलब होता है हाइड करना, छुपाना, ठीक है, हाइड करना। तो यहाँ पे यूजर को देखो, आप, आप फेसबुक के यूजर हो तो आपको आपके डेटा से मतलब है, ठीक है, आपको आपका डेटा मिल रहा है, आपको इस चीज से कोई मतलब नहीं है फेसबुक ने कैसे स्टोर कर रखा है, कहां स्टोर कर रखा है। तो वो जो database का आर्किटेक्चर होता है वो कैसे होता है वो समझो। देखो देखो database में तीन लेवल पे आपके एब्स्ट्रैक्शन होते हैं। मैं कह सकता हूं external schema, conceptual schema, physical schema, और उसके बाद आपका रियल का रियल में database होता है, ठीक है। तो देखो जो एक्सटर्नल स्कीमा होती है, एक्सटर्नल स्कीमा का ही दूसरा नाम होता है व्यू लेवल। क्यों? क्योंकि यूजर का व्यू होता है, यहां से यूजर को डेटा दिखाई देता है। तो एक्सटर्नल स्कीमा का दूसरा नाम क्या होता है, व्यू लेवल। ये भी आप ध्यान रखेंगे, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। एक्सटर्नल स्कीमा को दूसरा नाम क्या कहते हैं, व्यू लेवल कहते हैं। कंसेप्चुअल स्कीमा का दूसरा नाम होता है लॉजिकल लेवल। क्या होता है, लॉजिकल लेवल। और जो फिजिकल स्कीमा होती है उसका दूसरा नाम होता है इंटरनल लेवल या फिजिकल लेवल, ठीक है। तो फिजिकल जो स्कीमा होती है उसी को हम कहते हैं इंटरनल लेवल। अब देखो, अब यहां पे समझो, देखो जो आपकी एक्सटर्नल स्कीमा है, एक्सटर्नल स्कीमा से तो यूजर कनेक्ट होते हैं, ठीक है। एक्सटर्नल स्कीमा से क्या होते हैं, यूजर कनेक्ट होते हैं। अब देखो आपके डिफरेंट डिफरेंट यूजर के लिए डिफरेंट डिफरेंट एक्सटर्नल स्कीमा हो सकती है। जैसे अगर मैं एक कॉलेज की बात करूं, नॉर्मल एक कॉलेज की बात करूं, तो देखो समझो, एक छोटा सा एग्जांपल समझो। देखो कॉलेज में जो स्टूडेंट होता है, कॉलेज में जो स्टूडेंट होता है उसका व्यू अलग होता है, कॉलेज की जो फैकल्टी होती है, कॉलेज की जो फैकल्टी होती है उसका व्यू अलग होता है, और कॉलेज में जो कॉलेज के अंदर जो एचओडी होता है या फिर मैं या कह सकता हूँ कॉलेज के जो डीन होते हैं उनका व्यू अलग होता है। भाई आपका कॉलेज का जो आप कॉलेज के स्टूडेंट हो तो आपका व्यू अलग होता है, कॉलेज में जो फैकल्टी होती है उसका व्यू अलग होता है। कैसे अलग होता है भाई? स्टूडेंट एक जनरल अपनी खुद की इंफॉर्मेशन देख सकता है, स्टूडेंट भी अपनी इंफॉर्मेशन देख सकता है, मार्क्स देख सकता है, अटेंडेंस देख सकता है, ठीक है। फैकल्टी क्या करती है, खुद की सैलरी चेक कर सकती है, आपके मार्क्स अपलोड कर सकती है, और एचओडी वगैरह क्या करते हैं, सारी फैकल्टी स्टूडेंट को मैनेज करते हैं। तो इन सबका अलग व्यू होता है। तो ध्यान रखना आपके एग्जाम में पूछा जाता है कि एम्प्लॉय की सैलरी, या फिर आपसे पूछा जाता है मैनेजर की सैलरी एम्प्लॉय से हाइड रहती है, तो ये कौन से लेवल का आपका एब्स्ट्रैक्शन है? तो ध्यान रखना इसको कहते हैं व्यू लेवल या एक्सटर्नल लेवल का एब्स्ट्रैक्शन। क्यों? क्योंकि सभी के लिए यहाँ पे अलग अलग लेवल बना हुआ है, ठीक है। जो आपके सभी देखो स्टूडेंट हो गया, फैकल्टी हो गया, डीन हो गया, इन सबके लिए आपका एक्सटर्नल स्कीमा अलग अलग है, तो इसका मतलब सबका व्यू अलग अलग है। तो आपके सबके व्यू को अलग अलग कौन बताता है? एक्सटर्नल स्कीम बताती है, ठीक है। आपका व्यू लेवल है वो आपको सबके जो व्यू है वो सबको अलग अलग दिखाई देता है। इसका मतलब है यहां पे आपके डायरेक्टली यूजर कनेक्टेड होते हैं। एग्जाम में पूछा जाता है यूजर कौन सी स्कीमा से कनेक्टेड होते हैं, किससे? एक्सटर्नल स्कीमा से या फिर व्यू लेवल से। अच्छा, दूसरा देखो आता है कंसेप्चुअल स्कीमा। अब देखो नाम से पता लग रहा है कंसेप्चुअल स्कीमा, इसका मतलब है अगर मैं रिलेशनल database की बात करूं तो यहां पे क्या होता है, आपकी टेबल्स और टेबल्स के बीच का रिलेशनशिप मैनेज किया जाता है, किसमें? कंसेप्चुअल स्कीमा में, ठीक है। दूसरा नाम क्या है इसका? लॉजिकल लेवल। अच्छा, इसमें क्या होता है, व्हाट डेटा स्टोर, क्या डेटा स्टोर करना है वो बताया जाता है कंसेप्चुअल स्कीमा में, ठीक है। अब तीसरा आता है आपका फिजिकल स्कीमा। अब फिजिकल स्कीमा देखो, फिजिकल स्कीमा बोलते हैं इंटरनल लेवल, या फिर मैं देखो फिजिकल स्कीमा मतलब इंटरनल लेवल, इसका मतलब है ये बताती है how data are actually store. देखो एग्जाम में डायरेक्टली क्वेश्चन आता है how data are actually stored, कौन सी स्कीमा के द्वारा बताया जाता है, ध्यान रखना फिजिकल स्कीमा या इंटरनल लेवल। एग्जाम में डायरेक्ट इस मैं कह रहा हूं इस मॉडल के ये जो आपका थ्री स्कीमा आर्किटेक्चर डेफिनेटली इस पे क्वेश्चन मिलेगा आपका एग्जाम में, क्योंकि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ध्यान रखना आपका जो फिजिकल स्कीमा होती है उस वो डायरेक्टली किससे कनेक्टेड होती है, आपके database से कनेक्टेड होती है। इसका मतलब है कि फिजिकल स्कीमा, नाम से पता लगा फिजिकल स्कीमा आपके रियल में database को मैनेज करती है। इसका मतलब जो डीबी फाइल होती है उनको मैनेज कौन करती है, फिजिकल स्कीमा मैनेज करती है, ठीक है। तो ये इस टाइप से आपका क्या होता है, जो यूजर होता है, यूजर यहां बैठे रहते हैं। देखो यूजर को नहीं पता कि उसका database कौन सी टेबल में स्टोर है, टेबल के बीच में क्या रिलेशनशिप, क्यों? क्योंकि हाइड कर रखा है। यूजर को नहीं पता कि उसका database कौन सी डीबी फाइल में स्टोर है और डीबी फाइल के बीच में क्या रिलेशन है, क्यों? क्योंकि हाइड कर रखा है। यूजर को उसका डेटा चाहिए, उसका डेटा उसको मिल रहा है। तो इस टाइप से जो आपका database होता है उसको तीन लेवल पे क्या किया जाता है, हिडन किया जाता है, हाइड किया जाता है तीन लेवल पे, ठीक है। तो एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए जल्दी से। हम्म ओके। अब देखो नेक्स्ट आता है डेटा इंडिपेंडेंस। अब देखो डेटा इंडिपेंडेंस समझो कि एक्चुअल में हमारा डेटा इंडिपेंडेंस क्या होता है। देखो आपने अधीनस्थ बोर्ड का एग्जाम फॉर्म फिल किया होगा, तो अधीनस्थ बोर्ड का जब एग्जाम फॉर्म फिल किया होगा तो वहां पे क्या है कि आपने जब एग्जाम फॉर्म फिल किया है तो उसके बाद आपका रियल में क्या होता है, आपका जो डेटा जो स्टोर होता है वो जाके आपकी डीबी फाइल में स्टोर होता है, लेकिन उससे पहले टेबल वगैरह मैनेज होती है। तो देखो इंडिपेंडेंस कैसे होता है, देखो समझो कि आपका जो एप्लीकेशन प्रोग्राम है वो नीचे के दोनों जो आपके लेवल्स होते हैं उनसे आपके इंडिपेंडेंट काम करता है। इसका मतलब एप्लीकेशन प्रोग्राम आप किसी में भी डेवलप कर सकते हो। तो आपके देखो डेटा इंडिपेंडेंस आपके दो टाइप से डिफाइन किए जाते हैं। देखो यहाँ पर मैं कह रहा हूँ view level, logical level, physical level. अब देखो एक तो होता है लॉजिकल डेटा इंडिपेंडेंस। तो लॉजिकल डेटा इंडिपेंडेंस मतलब है कि यहां पे अगर टेबल्स में, देखो ध्यान रखना, टेबल्स के अंदर अगर टेबल के रिलेशनशिप में कोई चेंज किया जाता है तो उसको चेंज करने के बाद ऐसा नहीं होगा कि हमने जो एप्लीकेशन प्रोग्राम बना रखा है उसको चेंज करना पड़ेगा, नहीं। अगर आप टेबल के रिलेशनशिप में चेंज करते हो तो एप्लीकेशन प्रोग्राम में बार बार चेंज करने की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। और इसी कहते हैं लॉजिकल डेटा इंडिपेंडेंस। क्यों? क्योंकि देखो यूजर तो यहां पे बैठा है, देखो यूजर यहां पे बैठा है, और जो यूजर यहां पे बैठा है, यूजर के पास क्या है, यूजर के पास एप्लीकेशन प्रोग्राम है। भाई यूजर के पास क्या है, आपका एप्लीकेशन प्रोग्राम होता है। अच्छा मुझे एक चीज बताओ, क्या यूजर बार बार एप्लीकेशन प्रोग्राम को चेंज करता रहेगा कि जब हम रिलेशनशिप चेंज करेंगे तो? ऐसा नहीं होता है। और इसी कंसेप्ट को हम कहते हैं क्या, इसी कंसेप्ट को कहते हैं लॉजिकल डेटा इंडिपेंडेंस। अच्छा सेकंड आता है आपका फिजिकल डेटा इंडिपेंडेंस। अच्छा ये बताओ कि यहां पे आपका जो फिजिकल डेटा इंडिपेंडेंस का मतलब है कि यहां पे अगर आपकी डीबी फाइल है, डीबी फाइल के बीच में अगर मैंने कोई इंडेक्स को चेंज कर दिया, या मैं कह सकता हूं डीबी फाइल की लोकेशन चेंज कर दी, या मैं कह सकता हूं नई हार्ड डिस्क ऐड कर दी, तो क्या इसके चेंज करने पर क्या हमारी टेबल्स के बीच का रिलेशनशिप चेंज हो जाएगा, या फिर मैं मैं कह सकता हूं एप्लीकेशन प्रोग्राम चेंज हो जाएगा? नहीं होगा। और इसे कंसेप्ट कहते हैं फिजिकल डेटा इंडिपेंडेंस। इसका मतलब है कि अगर इंटरनल लेवल पे कोई भी काम करोगे तो उसका इफेक्ट ऊपर वाले लेवल पे नहीं आएगा। और इसी कारणवश आज के दिन आपके फेसबुक वगैरह जैसे database है, बड़े database है, उसमें आपके अपडेशन चलता रहता है। देखो ध्यान रखना, फेसबुक वगैरह में पर डे अपडेशन चलता रहता है, नए database सर्वर स्थापित करते रहते हैं फेसबुक वाले, लेकिन कभी भी एंड यूजर पे उस पर इफेक्ट नहीं आता है। और इसी वजह से आपका फेसबुक ट्वेंटी फोर इंटू सेवन और आपको सर्विस देता है। क्यों? क्योंकि आपके क्या है, इंडिपेंडेंट काम हो रहा है, आपके ऊपर एप्लीकेशन प्रोग्राम इंडिपेंडेंट है, नीचे आपके इंटरनल इंडिपेंडेंट है। और इसी कारणवश आपके आज के दिन जितने भी आपके प्लेटफॉर्म है सारे के सारे प्लेटफॉर्म इस पे काम करते हैं, और इसी वजह से आपको twenty four into seven hour service provide की जाती है। ओके, अब देखो नेक्स्ट समझो, देखो यहाँ पे, देखो नेक्स्ट समझो यहाँ पे, देखो नेक्स्ट आ रहा है डेटा मॉडल्स। देखो डेटा मॉडल्स का मतलब है कि एक्चुअल में हमारा जो database है उसको हम कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ठीक है। अगर मैं डेटा मॉडल्स की यहाँ पे बात करूं तो देखो यहाँ पे डेटा मॉडल्स में हम पढ़ेंगे कि हमारा जो database है वो पहले database कैसा था और आज के दिन database कैसा है। तो डेटा मॉडल में सबसे पहले आता है हिरार्किकल डेटा मॉडल, फिर आता है देखो हिरार्किकल और नेटवर्क डेटा मॉडल है, दोनों ही आपके ओल्ड डेटा मॉडल। देखो दोनों आपके पुराने डेटा मॉडल है, ये दोनों आपके क्या है, ओल्ड डेटा मॉडल है, ओल्ड डेटा मॉडल है, पहले के समय में यूज होने वाला डेटा मॉडल है, लेकिन हमें पढ़ना है क्योंकि इसके ऊपर नॉर्मल आपके क्वेश्चन बन जाते हैं।
अब देखो आपका हिरार्किकल database की बात करूं मैं तो देखो हिरार्किकल database क्या होता है कि देखो इस टाइप से आपकी हिरार्किक बनती है, जैसे आपका कॉलेज हो गया, फिर कॉलेज में एडमिन हो गया, फाइनेंस हो गया, एग्जाम हो गया, उसी में एडमिन क्या हो गया, हेड हो गया, स्टाफ हो गया, फाइनेंस क्या हो गया, एलडीसी हो गया, यूडीसी हो गया, एग्जाम में क्या हो गया, एग्जाम का हेड हो गया। तो ये एक हिरार्किक बन रही है। देखो समझो, देखो हिरार्किक बन रही है, इसका मतलब लेवल बन रहा है। अगर बात करूं तो देखो लेवल जीरो हो गया, ये क्या हो गया, लेवल वन हो गया, ये क्या हो गया, आपके लेवल टू हो गया। तो आपके क्या लेवल बन रहा है, हिरार्किक बन रही है, ठीक है। अब यहाँ पे बात करें अगर हिरार्किक database की बात करें तो डेवलप किसने किया था, आईबीएम डेवलप किया था, ठीक है। और इसका जो database का नाम है उसका, इसका एक database का नाम है आईएमएस, इंफॉर्मेशन मैनेजमेंट सिस्टम, इसका database का नाम है। इससे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि इसमें डेटा को रिप्रेजेंट कैसे किया जाता है। तो इसमें कैसे रिप्रेजेंट किया जाए, ट्री, ट्री स्ट्रक्चर में। देखो ध्यान रखना सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसका बनता है कि हिरार्किक database मॉडल में डेटा को रिप्रेजेंट कैसे किया जाता है, ट्री स्ट्रक्चर में, ठीक है। अच्छा अब यहाँ पे क्या है, देखो दूसरा आता है आपका नेटवर्क database मॉडल। तो देखो नेटवर्क database मॉडल क्या है, अगर मैं नेटवर्क database मॉडल की बात करूं तो एक कोडासिल नाम का एक ग्रुप था, ग्रुप ने इसको डेवलप किया था। तो आपके ग्रुप किसने डेवलप किया था, कोडासिल नाम का एक ग्रुप था, उसने उसे डेवलप किया था, एक प्रोजेक्ट ग्रुप था। तो यहाँ पे डिफरेंट क्या है, देखो समझो यहाँ पे डिफरेंट क्या है। देखो जो आपका हिरार्किक डेटा मॉडल है उसमें क्या है कि आपके जैसे ये पेरेंट्स हैं, देखो अब जैसे चाइल्ड है तो चाइल्ड के सिंगल ही पेरेंट्स मिलेगा आपको। तो यहाँ पे क्या है, जैसे हेड है तो हेड का एडमिन है, एक ही पेरेंट्स है। इस टाइप से एलडीसी इसका एक ही पेरेंट है, फाइनेंस है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे जो नेटवर्क डेटा मॉडल है उसमें एक चाइल्ड के एक से ज्यादा पेरेंट्स मिल सकते हैं। सिर्फ इतना सा अंतर है कि यहाँ पे चाइल्ड के एक ज्यादा पेरेंट हो सकते हैं। जैसे मैंने क्या किया, कोर्स को लिया, कोर्स को मैंने डिवाइड किया भाई कंप्यूटर नेटवर्क, सैड, DBMS और ओएस। अब उसको मैंने कहा कि भाई जो सुनील है वो सीएन भी पढ़ रहा है और वो सैड भी पढ़ रहा है। जो अनिल है वो क्या पढ़ रहा है, सीएन पढ़ रहा है, सैड पढ़ रहा है और DBMS पढ़ रहा है। जैसे राहुल है वो क्या पढ़ रहे हैं, वो यहाँ पे सैड पढ़ रहे हैं, DBMS पढ़ रहे हैं, ओएस पढ़ रहे हैं। इसी टाइप से राम है वो क्या पढ़ रहे हैं, DBMS पढ़ रहे हैं, ओएस पढ़ रहे हैं। और जो सीता है वो मतलब नहीं पढ़ रही, कुछ भी नहीं पढ़ रही है ना। तो यहाँ पे क्या है कि आपके बिना पेरेंट्स भी चाइल्ड मिल सकते हैं। अच्छा यहाँ पे देखो इसका जो रिप्रेजेंटेशन, इसको समझो, देखो इसका देखो रिप्रेजेंटेशन होता है many parent many child model भी कहते हैं इसे। देखो ध्यान रखना इसको many parent many child model भी कहते हैं। तो आपसे अगर डिफरेंट पूछ ले कि भाई हायरार्किक में और आपके नेटवर्क में डिफरेंट क्या है, तो डिफरेंट ये है कि many child many parent model होता है आपका कौन सा, नेटवर्क। अच्छा यहाँ पे रिप्रेजेंटेशन कैसे होता है, देखो ध्यान रखना ग्राफ, देखो ध्यान रखना ग्राफ रिप्रेजेंटेशन बहुत इंपॉर्टेंट टास्क है आपका। रिप्रेजेंट कैसे होता है, ग्राफ रिप्रेजेंटेशन होता है, यही इसका इंपॉर्टेंट टास्क है। तो देख लीजिए एक बार इसका, ये इंपॉर्टेंट टास्क है यहाँ पे देखो। देखो नेक्स्ट देखो यहाँ पे रिलेशनल डेटा database मॉडल। देखो रिलेशनल database मॉडल का मतलब है कि ये हमें स्टडी करना है, ये database मॉडल हमें सब, ये हमें पूरा पूरा स्टडी करना है क्योंकि इस पे हमारा पूरा सिलेबस है। अगर रिलेशनल database मॉडल की बात करूं तो आपका डॉक्टर ई एफ कोड ने डेवलप किया था। देखो बहुत महान साइंटिस्ट थे डॉक्टर ई एफ कोड, जो जिनको कि ट्यूरिंग अवार्ड से नवाजा गया था, ठीक है, जो कि डॉक्टर एलन ट्यूरिंग के नाम से जो अवार्ड पड़ा हुआ ना, ट्यूरिंग अवार्ड, ट्यूरिंग अवार्ड से नवाजा गया था डॉक्टर ई एफ कोड को। 1970 में रिलेशनल database को डेवलप किया था। तो रिलेशनल database में 19 इसने डेवलप किया था, तो इसने कहा था कि आपके डेटा को टेबल्स में किसी पर्टिकुलर स्ट्रक्चर में स्टोर करो। देखो इसने कंसेप्ट दिया था कि डेटा को किसी पर्टिकुलर स्ट्रक्चर में स्टोर करो और उस स्ट्रक्चर का नाम था आपका रिलेशन या टेबल।
क्या नाम था उसका? रिलेशन या टेबल। तो डॉक्टर एफ कोड ने कहा था कि डेटा को टेबल में स्टोर करो। अब देखो यहाँ पे समझो डेटा को टेबल में कैसे स्टोर करते हैं। तो देखो ये टेबल है, देखो इसको हम कहते हैं टेबल। अच्छा ध्यान रखना इस टेबल को हम क्या कहते हैं, टेबल का दूसरा नाम क्या होता है? रिलेशन होता है। ध्यान रखना एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, टेबल का दूसरा नाम क्या होता है? रिलेशन होता है। अब देखो टेबल में क्या होगा, जैसे यहाँ पे टेबल कॉलम है रोल नंबर, नेम, एज और सिटी। तो देखो टेबल के जो कॉलम होते हैं, देखो टेबल के जो कॉलम होते हैं, कॉलम का दूसरा नाम होता है एट्रीब्यूट, एट्रीब्यूट का दूसरा नाम होता है फील्ड। तो देखो ध्यान रखना इस पे भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है कि टेबल के कॉलम का कॉलम होते हैं, कॉलम का दूसरा नाम क्या होता है? तो कॉलम को हम क्या कहते हैं? एट्रीब्यूट भी कहते हैं और क्या कहते हैं? फील्ड भी कहते हैं। इसी टाइप से जो टेबल का जो रिकॉर्ड होता है, टेबल का जो रिकॉर्ड होता है उस रिकॉर्ड क्या कहते हैं? देखो रिकॉर्ड को रिकॉर्ड, रो या टपल। तो देखो ध्यान रखना रिकॉर्ड, रो या टपल, तो रिकॉर्ड को हम रिकॉर्ड कह सकते हैं, रो कह सकते हैं, टपल कह सकते हैं। अच्छा अब यहाँ पे क्या है, यहाँ पे टेबल्स हैं, टेबल किसके कलेक्शन? आपके रो और कॉलम के कलेक्शन मिलकर टेबल बनती है। अच्छा उसमें क्या होता है, जो आपका कॉलम होता है वो आपका एट्रीब्यूट या फील्ड कहलाता है, जो आपकी रो होती है वो आपकी रो, रिकॉर्ड या टपल कहलाती है। अच्छा उसके बाद सेकंड यहाँ कंसेप्ट आता है कार्डिनलिटी का। अगर मैं कार्डिनलिटी की बात करूं तो कार्डिनलिटी मतलब होता है number of records, number of records, number of rows, number of tuple आपकी क्या कहलाती है? कार्डिनलिटी। एग्जाम में बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया था व्हाट इज कार्डिनलिटी। तो आपके टोटल नंबर ऑफ जो रिकॉर्ड होते हैं, टोटल नंबर ऑफ जो रिकॉर्ड होते हैं, या मैं total number of record, row या टपल आपकी क्या कहलाती है? कार्डिनलिटी। एक दूसरा क्या होता है एरिटी। देखो दूसरी क्या होता है एरिटी। तो आपके नंबर ऑफ एट्रीब्यूट, फील्ड या कॉलम आपके क्या कहलाते हैं? एरिटी कहलाते हैं। कि आपके टोटल नंबर ऑफ फील्ड कितनी है, एट्रीब्यूट कितनी है, कॉलम कितनी है, एक ही बात है, तीनों क्या कहलाते हैं? एरिटी कहलाते हैं। तो ये दोनों कंसेप्ट आप ध्यान रखेंगे। अच्छा अब देखो, अब नेक्स्ट देखो यहाँ पे आपका एक आता है ईआर मॉडल। तो देखो ईआर मॉडल कौन है? एंटिटी रिलेशनशिप मॉडल। अब देखो ये क्या है, देखो ये आपके एक हाई लेवल डेटा मॉडल है। देखो ध्यान रखना ईआर मॉडल एक हाई लेवल डेटा मॉडल होता है। एग्जाम में पूछा जाता है ईआर मॉडल क्या होता है, हाई लेवल डेटा मॉडल होता है, ठीक है। अच्छा वो करता क्या है, ये करता है आपके database का ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन करता है। क्या करता है? database का ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन करता है। जो कैसे करता है, जो यहाँ पे देखो अगर मैं ईआर मॉडल की बात करूं तो ईआर मॉडल के तीन इंपॉर्टेंट कंसेप्ट होते हैं जिसको हम कहते हैं एंटिटी, एट्रीब्यूट और रिलेशनशिप। देखो ध्यान रखना ईआर मॉडल को डेवलप करने के लिए आपको तीनों चीज की रिक्वायरमेंट होती है। देखो कई बार एग्जाम पूछा जाता है ईआर मॉडल को डेवलप करने के लिए तीन आपके इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक या प्रॉपर्टी कौन सी होती है। तो देखो आपके ईआर मॉडल को डेवलप करने के लिए आपके एंटिटी, एट्रीब्यूट और रिलेशनशिप। अच्छा अब सबसे पहले आती है एंटिटी। एंटिटी क्या होती है भाई? Any object that have physical existence. ऐसा कोई भी ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट जिसका फिजिकल एग्जिस्टेंस होता है एंटिटी कहलाता है। आपके database की जो टेबल का नाम होता है ना वही आपकी एंटिटी होती है, ठीक है। database के टेबल का नाम क्या होता है? एंटिटी होती है। तो नॉर्मली मैंने यहाँ पे क्या लिया, एक यहाँ पे मैंने स्कीमा को रिप्रेजेंट किया है, जैसे स्टूडेंट, स्टूडेंट के यहाँ पे रोल नंबर हो गया, नेम हो गया, एज हो गया। तो यहाँ पे देखो स्टूडेंट है ये तो एंटिटी हो गया। और अगर मैं कंप्लीट की बात करूं, अगर मैं कंप्लीट की बात करूं तो ये आपका एंटिटी सेट हो गया, ठीक है। और अगर मैं बात करूं रोल नंबर, नेम और एज की बात करूं तो ये क्या हो गया, इसके एट्रीब्यूट हो गए। अच्छा दूसरा कंसेप्ट आता है एट्रीब्यूट।
एट्रीब्यूट क्या होते हैं? करेक्टरिस्टिक्स या प्रॉपर्टी ऑफ एंटिटी। तो एंटिटी की प्रॉपर्टी और करेक्टरिस्टिक क्या कहलाती है आपकी? एट्रीब्यूट कहलाता है। अच्छा, तीसरा आता है रिलेशनशिप। रिलेशनशिप मतलब होता है एसोसिएशन बिटवीन एंटिटी। एंटिटी के बीच क्या एसोसिएशन है, ये क्या कहलाती है आपकी? रिलेशनशिप कहलाती है। तो ध्यान रखना, रिलेशनशिप मतलब होता है एसोसिएशन। एंड देखो जैसे आपकी स्टूडेंट एंटिटी है, कोर्स एंटिटी है, इनके बीच का एसोसिएशन क्या है यहाँ पे, इनके बीच का एसोसिएशन क्या है? स्टडी है। तो यहाँ पे ये जो आपकी स्टडी जो एसोसिएशन है ये आपकी क्या कहलाती है? ये कहलाती है रिलेशनशिप, ठीक है। ये कहलाती है क्या? रिलेशनशिप कहलाती है। तो आपको ध्यान रखना, एग्जाम में बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है ईआर मॉडल को रिप्रेजेंट करने के लिए किन चीज की रिक्वायरमेंट होती है? एंटिटी, रिलेशनशिप और एट्रीब्यूट की, तीनों की रिक्वायरमेंट होती है, ठीक है। तीनों की, आपको ध्यान रखना, तीनों की रिक्वायरमेंट होती है। ओके, अब हमें पढ़ना क्या है, देखो यहाँ पे समझो। नेक्स्ट कंसेप्ट ये है कि भाई इसके इंपॉर्टेंट सिंबल कौन कौन से होते हैं, क्योंकि डायरेक्टली हमसे डायरेक्टली सिंबल पे क्वेश्चन आता है पक्का से, ठीक है। तो इसके इंपॉर्टेंट सिंबल हमें पढ़ना है। देखो एमसीक्यू एग्जाम पॉइंट, देखो एमसीक्यू के बेस्ड पे एग्जाम हमारा, तो हमसे ईआर मॉडल तो बनवाएगा नहीं, वो तो हम कॉलेज में ऑलरेडी बना चुके हैं। अब हमसे क्या करेगा, हमसे सिंबल्स के बारे में पूछ सकता है। तो देखो पहला जो, अगर मैं सिंबल्स की बात करूं तो पहला आता है रेक्टेंगल। देखो रेक्टेंगल जो होता है, रेक्टेंगल की शेप जो होती है उसको किसके लिए, एंटिटी के लिए। देखो एंटिटी के लिए आपका रेक्टेंगल रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। इसका मतलब रेक्टेंगल किसको रिप्रेजेंट करता है, एंटिटी को। देखो दूसरा आता है इलिप्स। इलिप्स का मतलब अंडे के आकार की, जो आपका अंडा होता है उसके आकार का जो आपकी शेप होती है वो क्या होती है, एट्रीब्यूट होती है, ठीक है। अब देखो तीसरा होता है डायमंड। डायमंड किसके लिए होता है, रिलेशनशिप के लिए होता है। चौथा होता है लाइन एंड लाइन के साथ एरो। तो देखो लाइन और लाइन के साथ एरो, यहाँ पे यहाँ पे जो डिफरेंस होता है वो आपके जो one to many, one many to many और आपके जो पढ़ेंगे मैपिंग पढ़ेंगे उससे पता लगेगा इसको। तो देखो ये रिप्रेजेंट क्या करती है, एंटिटी टू रिलेशनशिप और एंटिटी टू एट्रीब्यूट। तो इन दोनों के बीच के लिए क्या होता है, लाइन बनाई जाती है, अभी देखेंगे इसको। फिर होता है देखो डबल इलिप्स होते हैं। तो डबल इलिप्स किसको रिप्रेजेंट करते हैं, मल्टी वैल्यू एट्रीब्यूट। तो मल्टी वैल्यू एट्रीब्यूट क्या होता है, डबल इलिप्स होता है। अच्छा, अब फिर होता है आपके डैश्ड इलिप्स। अगर डैश्ड इलिप्स की बात करो तो क्या होता है आपके ड्राइव्ड एट्रीब्यूट, ठीक है। तो ड्राइव्ड एट्रीब्यूट रिप्रेजेंट करने के लिए डैश्ड इलिप्स होता है। फिर होता है आपके डबल रेक्टेंगल। डबल रेक्टेंगल किसको रिप्रेजेंट करता है, वीक एंटिटी को। किसको रिप्रेजेंट करता है, वीक एंटिटी को। तो देखो ध्यान रखना ये आपके सिंबल है, एक बार आप दोबारा से देख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, एग्जाम में डायरेक्टली क्वेश्चन आता है इन पे। पहला है रेक्टेंगल, एंटिटी को रिप्रेजेंट करता है। दूसरा है इलिप्स, एट्रीब्यूट को रिप्रेजेंट करता है। तीसरा है डायमंड, रिलेशनशिप को रिप्रेजेंट करता है। चौथा है लाइन, लाइन किसके बीच होती है, एंटिटी से रिलेशनशिप के बीच और एंटिटी से एट्रीब्यूट के बीच। पांचवा आपका डबल इलिप्स, मल्टी वैल्यू को रिप्रेजेंट करता है। छठा आपका dashed ellipse, derived attribute represent करता है। सातवां आपका डबल रेक्टेंगल, वीक एंटिटी को रिप्रेजेंट करता है। नेक्स्ट देखो यहाँ पे, देखो नेक्स्ट आना डबल लाइन। देखो ये ये वाला डबल लाइन, ये डबल लाइन की बात कर रहा है, ये वाला डबल लाइन। देखो ये जो डबल लाइन होती है इसका मतलब होता है टोटल पार्टिसिपेशन। क्या होता है, टोटल पार्टिसिपेशन। तो यहाँ पे क्या है, टोटल पार्टिसिपेशन रिप्रेजेंट करने के लिए क्या होती है, डबल लाइन होती है। अच्छा दूसरा होता है इलिप्स विद लाइन। देखो ये इलिप्स है, इसके नीचे यहाँ पे अंडरलाइन की हुई है। तो इलिप्स विद लाइन क्या होता है, की एट्रीब्यूट। किसके लिए होता है, की एट्रीब्यूट के लिए होता है। अगला होता है इलिप्स विद डैश लाइन। देखो इलिप्स और उसके अंदर क्या है, डैश लाइन है। तो देखो यहाँ पे पार्शियल की के लिए होती है।
पार्शियल की के लिए होती है। और ध्यान रखना, जब भी आपके किसी एंटिटी में पार्शियल की बनती है तो वो एंटिटी हमेशा वीक एंटिटी बनती है। ये भी कंसेप्ट आपको ध्यान रखना है। अगर किसी एंटिटी में कोई की मौजूद नहीं है और हम पार्शियल की बना रहे हैं तो वो एंटिटी डेफिनेटली वीक एंटिटी बनेगी। अच्छा, दूसरा होता है ellipse connected with ellipse, ellipse connected with other ellipse, मतलब एक इलिप्स है और दूसरे इलिप्स से कनेक्टेड है, तो इसको क्या कहते हैं? कंपोजिट एट्रीब्यूट। क्या कहते हैं इसको? Composite attribute. तो देखो ये आपके जो कंसेप्ट है, देखो समझो यहाँ पे ये आपके जो कंसेप्ट है, ये आपके कंसेप्ट ये कि आपको डायरेक्टली यहाँ पे सिंबल के थ्रू पता लगाना है कि कौन सा सिंबल किसको रिप्रेजेंट करता है। डायरेक्ट एग्जाम में इस पे क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। तो एक बार इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। देखो नेक्स्ट यहाँ पे देखो, नेक्स्ट हम क्या कर रहे हैं, एक छोटा सा ईआर मॉडल से हम समझते हैं कि एक्चुअली कैसे यहाँ पे रिप्रेजेंट होता है, कैसे बनता है। तो देखो यहाँ पे मैंने ईआर मॉडल लिया है, एक स्टूडेंट है, तो देखो स्टूडेंट को क्या है, मैंने रेक्टेंगल लिया है, तो इसका मतलब क्या है, ये एंटिटी है। दूसरा मैंने क्या लिया है, कोर्स लिया है, तो कोर्स क्या है, रेक्टेंगल है, इसका मतलब ये क्या है, आपकी एंटिटी है। अब देखो स्टूडेंट के लिए मैंने क्या लिया है, देखो स्टूडेंट के साथ, देखो स्टूडेंट एंटिटी के मैंने करेक्टरिस्टिक क्या लिया, एक रोल नंबर ले लिया और उसके नीचे मैंने अंडरलाइन कर दिया, इसका मतलब कैसे हो जाएगी, की एट्रीब्यूट हो जाएगा। दूसरा क्या है, नेम है। अब नेम को मैंने क्या डिफाइन कर दिया, first name, middle name, last name, इसका मतलब क्या हो जाएगा, कंपोजिट एट्रीब्यूट हो जाएगा। तीसरा क्या है, डीओबी है, नॉर्मल एट्रीब्यूट है। चौथा क्या आपका, मैंने क्या लिया, डैश डैश इलिप्स लिया है, तो क्या हो जाएगा, एज है, यहाँ पे क्या हो जाएगा, ड्राइव्ड एट्रीब्यूट हो जाएगा। तो देखो इस टाइप से क्या होता है, ये आपका रिप्रेजेंट करने का तरीका है, ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन, आपके database का ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है, ठीक है। अच्छा देखो स्टूडेंट और कोर्स के बीच में रिलेशनशिप क्या है, स्टडी का है। स्टूडेंट क्या कर रहा है, स्टडी कर रहा है किसको, कोर्स को, ठीक है। अच्छा अब यहाँ पे कोर्स है, देखो कोर्स के अंदर क्या लिया मैंने, कोर्स की आईडी ली है, जिसको मैंने क्या बना दिया, की बना दिया। कोर्स की मैंने क्या लिया, नेम लिया है, ठीक है। कोर्स का स्टार्ट डेट लिया है, कोर्स का एंड डेट लिया है। अब कोर्स का ड्यूरेशन मैंने ड्राइव्ड एट्रीब्यूट बना दिया, क्यों बना दिया, क्योंकि मुझे पता है जब कोर्स का मुझे नाम, स्टार्ट डेट पता है और एंड डेट पता है तो कोर्स की ड्यूरेशन निकाल सकता हूं। तो देखो ये देखो ध्यान रखना, आपसे डायरेक्टली एग्जाम में ईआर मॉडल बनवा तो नहीं सकता है, लेकिन आपसे पूछ सकता है कि कौन सा आपका सिंबल किसके लिए रिप्रेजेंट किया जाता है, इसका मतलब कौन सा डायग्राम किसके लिए बना हुआ है, ठीक है। ये आपको स्पेशली ध्यान रखना है, ठीक है। ये आपका जो ईआर मॉडल होता है ये database का ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन करता है, ठीक है। ध्यान रखना, अगर मैं database की बात करूं तो database को डिजाइन करने से पहले, उसको रियल में उसको कोडिंग करने से पहले उसको कॉपी पेन पे बनाया जाता है। जैसे आपने देखा हो ना, आपके आपका जैसे आप अपना खुद का अगर घर बनवाओगे तो घर बनवाओगे तो क्या करोगे आप भाई, सबसे पहले आर्किटेक्चर से उसका नक्शा बनवाओगे ना, तो नक्शा जो होता है, जो नक्शा आप कॉपी पेन पे बनवाते हो वो आपका क्या होता है, वो ब्लूप्रिंट होता है आपके घर का। इसका मतलब आपके घर का ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है कहां पे, कॉपी पेन पे, उसके बेस पे आपका घर तैयार होता है। इसी, इसी टाइप से क्या होता है, जब database को डिजाइन किया जाता है तो उससे पहले उसका ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन किया जाता है, जिसको, जिसको किसकी हेल्प से करते हैं, ईआर मॉडल की हेल्प से करते हैं। अब देखो, अब यहां पे देखो, अगर नेक्स्ट मैं कंसेप्ट की बात करूं तो देखो समझो, यहाँ पे नेक्स्ट कंसेप्ट हम देखो, देखो नेक्स्ट कंसेप्ट आता है की। देखो बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, डेफिनेटली एग्जाम में क्वेश्चन आएगा की के ऊपर, ठीक है। हम सारी की सारी की को बहुत इजी कंसेप्ट से पढ़ने वाले हैं। देखो की का कंसेप्ट रियल में बहुत इजी कंसेप्ट है, बहुत अच्छा लॉजिक है। अब की का मतलब क्या होता है, देखो एट्रीब्यूट या सेट ऑफ एट्रीब्यूट। मैं कह सकता हूं एक एट्रीब्यूट हो सकता है, एक से ज्यादा एट्रीब्यूट हो सकता है। Use to differentiate table record uniquely. देखो क्या होता है, एक एट्रीब्यूट या एक से ज्यादा एट्रीब्यूट का सेट होता है जो कि टेबल के रिकॉर्ड को यूनिकली आपका क्या करता है, आइडेंटिफाई करता है। अब देखो, अब समझो, एक नॉर्मल समझो, देखो देखो सारी की सारी की की सा, देखो समझो अगर मैं की की बात करूं तो कौन कौन सी की पढ़ने वाला, देखो कैंडिडेट की आपकी, प्राइमरी की, सेकेंडरी की, अल्टरनेट की, सुपर की, फॉरेन की, इन की के बारे में हम पढ़ने वाले हैं, ठीक है। अब देखो ये सारी की सारी की मैं आपको एक सिंगल टेबल की सहायता से निकालूंगा। तो देखो आपकी सारी की सारी की का यहाँ पे जो डिफरेंस होता है, जो बिल्कुल आपका जो लॉजिक होता है उन चीजों को समझेंगे। डायरेक्टली एग्जाम में क्वेश्चन आता है इन चीजों के ऊपर। तो देखो इनका लॉजिक समझना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये DBMS है ना, ये कंसेप्चुअल सब्जेक्ट है। मुझे पता है कि डेटा जो DBMS है सभी को ऑफलाइन मैंने पढ़ा है, तो मैं यहाँ पे कोशिश कर रहा हूं कि मेरा सब्जेक्ट में आपको एक नंबर नहीं कटना चाहिए, सिंगल नंबर नहीं कटना चाहिए, क्योंकि sunil sir आपके लिए इतनी मेहनत करने के लिए तैयार है। आप कहोगे, जैसे मैंने आपको कहा था कि मैं आपको रिकॉल करवाऊंगा, आपके लिए शॉर्ट नोट्स बनाऊंगा, तो मैं वही कर रहा हूं, तो एक नंबर नहीं कटना चाहिए आपका DBMS में, ठीक है। अब देखो यहाँ पे जो की का कंसेप्ट है उसमें समझो, देखो देखो सबसे सबसे पहले यहाँ पे समझते हैं। देखो यहाँ पे मैंने एक टेबल बनाई हुई है। देखो अब क्या, अब जो टेबल है इसके थ्रू मैं सारी की सारी की निकालने वाला हूं, ठीक है। तो मुझे सबसे पहले उन एट्रीब्यूट का नाम बताओ जिन एट्रीब्यूट की सहायता से हम इस टेबल के रिकॉर्ड को यूनिकली आइडेंटिफाई कर सकते हैं। इसका मतलब है कि भाई उस कॉलम में वो एट्रीब्यूट दोबारा से रिपीट नहीं होना चाहिए। बस आपको इतना ध्यान रखना है कि आपको उस कॉलम का नाम बताना है जिसके अंदर उसमें वैल्यू रिपीट नहीं हो रही। शुद्ध देसी भाषा में यह है कि उस कॉलम का नाम बताना है जिसमें आपके वैल्यू रिपीट नहीं हो रही। अब मुझे जल्दी से बता दीजिए आपके वैल्यू रिपीट कहां पे नहीं हो रही, बताओ भाई। हम्म अच्छा, पहला पहला कॉलम का नाम बताओ, पहला कॉलम कौन सा होगा जहां पे वैल्यू रिपीट नहीं हो रही? तो देखो पहला कॉलम यहाँ पे आप कहोगे कि सर जो एम्प्लॉय आईडी है, देखो समझो यहाँ पे कि जो आप देखो यहाँ पे पहला कॉलम जो आपके एम्प्लॉय आईडी है उसके अंदर वैल्यू रिपीट नहीं हो रही। बिल्कुल सही बात है, आपके एम्प्लॉय आईडी के अंदर वैल्यू रिपीट नहीं हो रही। तो मैं इसको क्या मान लेता हूँ, आपका जो एम्प्लॉय आईडी है इसको मैं मान लेता हूँ भाई ठीक है, ये आपकी की बनने के लिए तैयार है, एम्प्लॉय आईडी के अंदर वैल्यू रिपीट नहीं हो रही। अच्छा अब देखो सेकंड कॉलम देखो भाई, सेकंड कॉलम देखो नाम वाला, नाम में देखो सुनील सुनील रिपीट हो गया, नाम मैं ले नहीं सकता। थर्ड कॉलम देखो सिटी जयपुर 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 रिपीट हो गई, नहीं ले सकता। फोर्थ कॉलम देखो आधार नंबर, आधार नंबर देखो आधार नंबर 1011, 1012, 1013, 1014। देखो आधार नंबर रिपीट नहीं हो रहा लेकिन साथ में नल है, तो ले सकता हूं नहीं ले सकता भाई बताओ, ले सकता हूं नहीं ले सकता यहाँ पे इस कॉलम को? तो यहाँ पे इस कॉलम को कंसिडर करूंगा नहीं करूंगा, तो मैं आधार नंबर कंसिडर करूंगा। देखो ध्यान रखना बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, बहुत इंपॉर्टेंट लॉजिक है, आधार नंबर को मैं कंसिडर करूंगा। अच्छा अगला देखो पासपोर्ट नंबर, पीपीओ नंबर है।
देखो पासपोर्ट में पी वन टू थ्री, फिर पी टू थ्री वन, फिर पी थ्री वन टू, फिर पी थ्री थ्री टू वन, फिर पी फाइव वन टू। क्या यहाँ पे रिपीट हो रहा है? क्या रिपीट नहीं हो रहा, लेकिन नल है साथ में, तो ले सकता हूं, नहीं ले सकता? ले सकते हैं। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, अगला क्या हो जाएगा, देखो पीपीओ नंबर, देखो समझो बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, बहुत अच्छा लॉजिक है database का। अगला देखो यहाँ पे बैंक ले रहा हूं तो देखो बैंक पीएनबी पीएनबी रिपीट हो रहे हैं। अकाउंट ले रहा हूं तो देखो मैंने जानबूझ के रिपीट किया, देखो ध्यान रखना जानबूझ रिपीट किया। अकाउंट में 101, देखो ये 101 अकाउंट और ये 101 अकाउंट में रिपीट किया, लेकिन ध्यान रखना बैंक अलग अलग इनका, तो बैंक अलग अलग है। तो अब मैंने एक कॉलम तो लेके देख लिया, अब मुझे ऐसे कॉलम देखने हैं कि एक से ज्यादा कॉलम देखने हैं, कौन से, मतलब एक से ज्यादा कॉलम से भी क्या कोई यूनिक फील्ड बन रही है क्या? तो देखो मैं यहाँ पे आपको कह रहा हूं कि बैंक, देखो मैं यहाँ पे कह रहा हूं आपके बैंक प्लस अकाउंट, अगर मैं बैंक प्लस अकाउंट दोनों को कंबाइंड कर दूंगा तो यूनिक नहीं बन जाएंगे भाई। बैंक पीएनबी है, अकाउंट नंबर 101 है, बैंक एसबीआई अकाउंट नंबर 101 है, तो कोई दिक्कत नहीं है भाई, बैंक नाम अलग अलग हो गए दोनों का, तो ये भी क्या हो जाएगा, यूनिक हो जाएगा। अब आप यहाँ पे कंसेप्ट आता है कि नल, भाई नल यहाँ पे जो अगर एक से ज्यादा नल है तो ये दोनों नल तो सेम हो गए, ये यूनिक कैसे होते हैं? तो अब यहाँ पे कंसेप्ट आता है database का नल का। तो समझो database के नल के कंसेप्ट को, देखो बहुत शानदार कंसेप्ट database का नल क्या होता है। तो देखो नल, database में नल क्या होता है, ठीक है। देखो database का नल क्या होता है, आप सभी को पता है database का नल क्या होता है। नल क्या होता है, नॉट ए जीरो, देखो not a zero, not a zero, ठीक है, और not a, not a blank space, not a blank space. देखो न तो जीरो होता है न ब्लैंक स्पेस होता है, तो फिर क्या होता है, तो बताओ क्या होता है। तो यहां पे होता है, हमें पता है कि नल क्या होता है, null is a special value, null is a special value. क्या होती है आपकी special value, special value assign, देखो special value assign by DBMS, assign by DBMS. देखो ध्यान रखना नल आपकी स्पेशल वैल्यू होती है, DBMS खुद असाइन करता है। और ध्यान रखना हमेशा देखो always two null, always two null on same table, same table are unique. Are क्या होते हैं, यूनिक। आपका बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, आपको ध्यान रखना है कि database में कभी भी टेबल में अगर दो नल है तो दोनों दोनों नल क्या होंगे, यूनिक होंगे, दोनों दोनों नल क्या होंगे, अलग अलग होंगे। तो नल क्या होता है, नल ना तो जीरो होता है, देखो ध्यान रखना एग्जाम में डायरेक्टली क्वेश्चन आता है व्हाट इज नल. नल न तो जीरो होता है, नल न ब्लैंक स्पेस होता है। नल क्या होता है, स्पेशल वैल्यू होती है, कौन असाइन करता है, DBMS खुद असाइन करता है। और आपके database के अंदर जो आपकी टेबल्स होती है, टेबल में हमेशा दो नल वैल्यू क्या होती है, यूनिक होती है, मतलब अलग अलग होती है दो नल वैल्यू। तो अब यहाँ पे हमें समझ में आ गया कि यहाँ पे हमने इसको इंक्लूड क्यों किया है, आधार को इंक्लूड किया क्या, क्योंकि ये नल और ये नल आपका क्या है, अलग अलग है, और यहाँ पे जो नल होते हैं वो सारे अक्षर क्या होते हैं, यूनिक होते हैं, इसलिए मैंने क्या किया है, नल आपका इंक्लूड किया है। अब देखो ये जो सारी की सारी जो मैंने आपके यहाँ पे जो आपकी की फाइंड आउट की है, देखो इन सभी की को देखो अब समझो, देखो ये सारी की सारी जो की है, इन सभी की को मैं क्या कह रहा हूं, मैं सभी की कह रहा हूं कैंडिडेट की। क्या कह रहा हूं मैं, कैंडिडेट की। अब समझो, देखो अब कैंडिडेट की की डेफिनेशन समझो। देखो कैंडिडेट की डेफिनेशन क्या होती है, देखो कैंडिडेट की क्या होती है, मिनिमम एट्रीब्यूट के सेट से मिलकर बनती है। इसका मतलब आपको मिनिमम एट्रीब्यूट का सेट लेना है जो कि क्या करता है, टेबल के रिकॉर्ड को यूनिकली आइडेंटिफाई करता है। अब देखो भाई ये सारे के सारे मिनिमम है और टेबल के रिकॉर्ड को यूनिकली आइडेंटिफाई कर रहे हैं। आप देख पाते हो कि सारे के सारे मिनिमम है और सारे के सारे क्या कर रहे हैं, टेबल के रिकॉर्ड को यूनिकली आइडेंटिफाई कर रहे हैं। तो ये सारी बन क्या बन जाएंगी, कैंडिडेट की बन जाएंगी। अब देखो अब मुझे क्या करना है, मुझे इनमें से एक ऐसी कैंडिडेट की को चूज करना है जिसकी फील्ड वैल्यू नल ना हो। मुझे इनमें से एक ऐसी कैंडिडेट की को चूज करना है जिसकी फील्ड वैल्यू नल ना हो। तो क्या एम्प्लॉय आईडी को चूज कर लूं, क्या एम्प्लॉय आईडी को सिलेक्ट कर लूं? बिल्कुल एम्प्लॉय आईडी को सिलेक्ट कर लेता हूं और इसको मैं क्या बना देता हूं, इसको मैं बना देता हूं प्राइमरी की। इसको मैं क्या बना देता हूं, प्राइमरी की। अब देखो प्राइमरी की की कहानी समझो। देखो प्राइमरी की क्या होती है, पहली बात तो प्राइमरी की एक कैंडिडेट की होती है। क्यों? क्योंकि मैंने कैंडिडेट की में से सेलेक्ट की है। ध्यान रखना, प्राइमरी की एक कैंडिडेट की होती है क्योंकि मैंने इसमें कैंडिडेट की में सेलेक्ट की है। अच्छा, कैसी ऐसी कैंडिडेट की होती है जिसकी फील्ड वैल्यू कभी भी नल ना हो। देखो ध्यान रखना, प्राइमरी की का स्पेशल कंसेप्ट होता है, प्राइमरी की की फील्ड वैल्यू कभी भी नल नहीं होनी चाहिए। और एक टेबल में ज्यादा से ज्यादा एक ही प्राइमरी की हो सकती है। कितनी? एक ही प्राइमरी की हो सकती है। अच्छा अब देखो, अब प्राइमरी की को छोड़ के बाकी तीन की बच गई। अब इनको क्या कहेंगे? प्राइमरी की को छोड़ के बाकी तीन की, की बच गई, इनको क्या, क्या कहेंगे बताओ भाई जल्दी से, क्या कहेंगे? अल्टरनेटिव की कहेंगे। और अल्टरनेटिव की का ही दूसरा नाम क्या होता है? क्या होता है? सेकेंडरी की होता है। तो देखो ध्यान रखना, तीन की हमारे सामने निकल के आ गई, कौन सी? कैंडिडेट की आ गई, प्राइमरी की आ गई और अल्टरनेट की आ गई। ठीक है। अच्छा कैंडिडेट की तो क्या होती है भाई, मिनिमम एट्रीब्यूट को चूज करना है जो क्या करे, जो टेबल के रिकॉर्ड को यूनिकली आइडेंटिफाई करे। आपकी क्या बन जाएगी? कैंडिडेट की बन जाएगी। तो यहां पे देखो मैंने क्या किया, मैंने सबसे पहले एम्प्लॉय आईडी लिया क्योंकि मिनिमम है। मिनिमम मतलब होता है कम से कम एट्रीब्यूट लेना है, मतलब कम से कम कॉलम आपको रखना है। तो सबसे पहले मैंने एम्प्लॉय आईडी लिया जो सिंगल कॉलम है, तो सिंगल कॉलम में तो कोई दिक्कत नहीं है, सिंगल कॉलम मिनिमम होता है। फिर मैंने लिया यहाँ पे आधार नंबर, सिंगल कॉलम है। फिर मैंने लिया पासपोर्ट नंबर, सिंगल कॉलम है। फिर मैंने देखा कि बैंक अकेला कैंडिडेट की नहीं बना रहा, अकाउंट नंबर अकेला कैंडिडेट की नहीं बना रहा, तो मैंने बैंक और अकाउंट दोनों क्या कर लिया, कंबाइंड कर लिया और उससे क्या बना दी मैंने, कैंडिडेट की बना दी। अब देखो ये सारी की सारी क्या होगी मेरी, कैंडिडेट की होगी। अच्छा इन कैंडिडेट की मैं क्या किया, मैंने एक ऐसी कैंडिडेट की चूज की जिसकी फील्ड वैल्यू नल नहीं है और उसको मैंने क्या बना दिया, प्राइमरी की बना दिया। तो देखो ध्यान रखना, प्राइमरी की भी एक कैंडिडेट की होती है। प्राइमरी की क्या होती है, कैंडिडेट की होती है जिसकी फील्ड वैल्यू कभी भी नल नहीं होती है। अच्छा अब देखो जनरली क्या होता है, प्राइमरी की हमेशा यूजर को असाइन की जाती है। जैसे आपने देखो बैंक में जब आप अकाउंट ओपन करवाते हो तो आपको अकाउंट नंबर मिलता है, आपने आधार कार्ड का आपको आधार नंबर मिला है, ठीक है। जैसे आपने किसी भी कोचिंग से जहां पे कोचिंग किया वहां पे आपको यूनिक नंबर दिया होगा, रोल नंबर वगैरह का या रजिस्टर नंबर, तो वो आपको असाइन किया गया है, वो हमेशा क्या है, वो प्राइमरी की है। वो कैसे कंसेप्ट है, प्राइमरी की। अब प्राइमरी की को छोड़कर बाकी सारी कैंडिडेट की क्या कहलाती है, अल्टरनेट की कहलाती है। अब इनकी डेफिनेशन देख लेते हैं एक बार, बहुत इजी कंसेप्ट हो गया। देखो एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो, बहुत अच्छा कंसेप्ट है, स्क्रीनशॉट ले सकते हो।
देखो अब समझो, देखो यहाँ पे नेक्स्ट समझो, देखो नल का हो गया था। देखो अब समझो कैंडिडेट की की डेफिनेशन समझो। देखो कैंडिडेट की क्या होती है, देखो ध्यान रखना, minimum set of attribute use to differentiate table record uniquely. देखो ध्यान रखना, स्पेशली मैं कह रहा हूं मिनिमम। देखो मिनिमम के ऊपर आप तीन चार बार अंडरलाइन कर लेना, क्योंकि जब तक क्वेश्चन में मिनिमम ना दे आप कैंडिडेट की नहीं कहोगे। कैंडिडेट की, की स्पेशल यहां पे डेफिनेशन है minimum set of attribute differentiate use to table record uniquely. सबसे पहले आपको मिनिमम एट्रीब्यूट का सेट होना चाहिए, तभी आप क्या कहोगे, कैंडिडेट की कहोगे। अच्छा दूसरी देखो, candidate key can contain null value. देखो ध्यान रखना कैंडिडेट की के अंदर नल वैल्यू हो सकती है, आपको ध्यान रखना कैंडिडेट की के अंदर नल वैल्यू हो सकती है। More than one candidate key allow on single table, एक टेबल में एक ज्यादा कैंडिडेट की हो सकती है। ये आपकी क्या हो गई, ये कैंडिडेट की बन गई, ठीक है। तो कैंडिडेट की क्या होती है, मिनिमम एट्रीब्यूट का सेट होती है जो टेबल के रिकॉर्ड को यूनिकली आइडेंटिफाई करती है। और क्या होती है आपकी कैंडिडेट की, कैंडिडेट की के अंदर नल वैल्यू हो सकती है और एक टेबल में एक ज्यादा कैंडिडेट की हो सकती है। रट लेना चीजों को, क्योंकि sunil sir के द्वारा ही पढ़ाया गया ऑफलाइन में, ठीक है। अच्छा नेक्स्ट देखो यहाँ पे, देखो नेक्स्ट आ रहा है प्राइमरी की। प्राइमरी की क्या होती है, देखो समझो, अगर मैं बात करूं तो यूनिक और नॉट नल, यूनिक और नॉट नल। तो देखो अगर पहला कंसेप्ट देखो, one of the candidate key, एक कैंडिडेट की होती है, ध्यान रखना प्राइमरी की एक कैंडिडेट की ही होती है, आपको स्पेशल याद रखना प्राइमरी की एक कैंडिडेट की होती है। उसके बाद कह रहा है primary key field value always not null. देखो प्राइमरी की की फील्ड वैल्यू हमेशा क्या होती है, नॉट नल होती है। ध्यान रखना बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है। देखो कैंडिडेट की में तो नल भी हो सकती है, लेकिन प्राइमरी की में नल नहीं हो सकती है। और इस कंसेप्ट क्या कहते हैं, इस कंसेप्ट कहते हैं एंटिटी इंटीग्रिटी कंस्टेंट। क्या कहते हैं इसको, एंटिटी इंटीग्रिटी कंस्टेंट। तो एंटिटी इंटीग्रिटी कंस्टेंट हमें यह बताता है कि प्राइमरी की की फील्ड वैल्यू कभी भी नल नहीं हो सकती। अच्छा दूसरा तीसरा ध्यान रखना है एटमोस्ट। एटमोस्ट मतलब ज्यादा से ज्यादा one primary key on single table. आपको ध्यान रखना है ज्यादा से ज्यादा एक प्राइमरी की हो सकती है एक टेबल में। कितनी हो सकती है, एक ही प्राइमरी हो सकती है एक टेबल में। तो ये आपका क्या कंसेप्ट हो गया, प्राइमरी की कंसेप्ट हो गया। नेक्स्ट देखो यहाँ पे, देखो नेक्स्ट आता है सेकेंडरी की। सेकेंडरी की अल्टरनेट की, ठीक है, सेकेंडरी की या अल्टरनेटिव की। अब देखो समझो, देखो अगर मैं सेकेंडरी की की बात करूं, देखो सेकेंडरी की बात करूं तो एक्सेप्ट प्राइमरी की, प्राइमरी की को छोड़कर all candidate key are secondary key और अल्टरनेट की। प्राइमरी की को छोड़कर बाकी सभी कैंडिडेट की क्या कहलाती है, सेकेंडरी की कहलाती है या अल्टरनेट की कहलाती है। ध्यान रखना प्राइमरी की को छोड़कर बाकी सभी कैंडिडेट की सेकेंडरी की अल्टरनेट की कहलाती है। अच्छा सेकेंडरी की field value can be null, secondary key की फील्ड वैल्यू नल हो सकती है। ध्यान रखना सेकेंडरी की की फील्ड वैल्यू नल हो सकती है। More than one secondary key possible on single relation, एक टेबल में एक ज्यादा सेकेंडरी की पॉसिबल है, ठीक है। ध्यान रखना एक टेबल में एक ज्यादा सिंगल की पॉसिबल है, तो आपको ध्यान रखना एक टेबल में एक ज्यादा सेकेंडरी की हो सकती है।
अब देखो नेक्स्ट आता है कि हम एक छोटा सा एग्जांपल लेके चलते हैं। देखो अभी तक हमने क्या समझा है कि एक टेबल की सहायता समझा है। अब एक छोटा सा एग्जांपल लेते हैं कि यहाँ पे आपका जो रिलेशन को रिप्रेजेंट करने का जो तरीका है वो थोड़ा सा अलग है। अब देखो यहाँ पे कैसे रिप्रेजेंट किया है, यहाँ पे मैंने जो रिलेशन को रिप्रेजेंट किया है तो यहाँ पे आर तो टेबल का नाम है भाई, यहाँ तो क्या है आर तो टेबल का नाम है, और ये सारे के सारे टेबल क्या है, सारे के सारे ये क्या है टेबल के कॉलम है, ये क्या है टेबल के कॉलम। आपको ध्यान होना चाहिए, ये इस टाइप से हम रिलेशन को रिप्रेजेंट कर सकते हैं। अब ये कह रहे हैं, देखो ये कह रहे हैं कि यहाँ पे कैंडिडेट की आपको ऑलरेडी दे रहे हैं। कैंडिडेट की क्या कह रहे हैं कि एक तो ए कैंडिडेट की है, एक बी सी मिलके कैंडिडेट की है और एक ई कैंडिडेट की है। ये तीन कैंडिडेट की आपको बता रहे हैं कि इस रिलेशन में तीन कैंडिडेट की है। अब ये कह रहे हैं कि प्राइम एट्रीब्यूट क्या होता है। देखो ध्यान रखना, एग्जाम में पूछ सकता है क्वेश्चन, बहुत इजी कंसेप्ट है, प्राइम एट्रीब्यूट क्या होता है। तो देखो अगला आता है प्राइम एट्रीब्यूट। प्राइम एट्रीब्यूट बात करो तो की एट्रीब्यूट। देखो प्राइम एट्रीब्यूट का दूसरा नाम क्या होता है, की एट्रीब्यूट होता है। होता क्या है, देखो attribute, attribute those belong to candidate key, ऐसा एट्रीब्यूट जो कि कैंडिडेट की से बिलोंग करता है क्या कहलाता है आपका, प्राइम एट्रीब्यूट कहलाता है। क्या कहलाता है, प्राइम एट्रीब्यूट। ऐसा एट्रीब्यूट जो कि कैंडिडेट की से बिलोंग करता है क्या कहलाता है आपका, प्राइम एट्रीब्यूट कहलाता है। अब देखो समझो यहाँ पे, देखो ए प्राइम एट्रीब्यूट हो गया, बी प्राइम एट्रीब्यूट हो गया, सी प्राइम एट्रीब्यूट हो गया, ई प्राइम एट्रीब्यूट। क्यों? क्योंकि सारे के सारे कैंडिडेट की से बिलोंग कर रहे हैं। उन सभी एट्रीब्यूट को रखना है जो कि कैंडिडेट की से बिलोंग करते हैं, वो क्या कहलाते हैं, प्राइम एट्रीब्यूट कहलाते हैं। बहुत इजी कंसेप्ट है भाई, आप तो सीधा सीधा ये कर देना कि जो कैंडिडेट की का एट्रीब्यूट है वो सारे के सारे क्या कहलाते हैं, प्राइम एट्रीब्यूट। अब आता है नॉन प्राइम एट्रीब्यूट। देखो नॉन प्राइम एट्रीब्यूट को होता है नॉन की एट्रीब्यूट। क्या होती है, नॉन की एट्रीब्यूट। इसका मतलब except candidate key attribute all are non prime. Candidate key को छोड़कर बाकी सभी एट्रीब्यूट क्या कहलाते हैं आपके, नॉन प्राइम एट्रीब्यूट कहलाते हैं। कैंडिडेट की एट्रीब्यूट को छोड़कर बाकी सभी एट्रीब्यूट क्या कहलाते हैं, नॉन प्राइम एट्रीब्यूट कहलाते हैं। कौन सा होता है, इसकी बात करें तो कौन सा होता है, डी होता है। इसकी बात करें तो कौन सा, क्यों, ए भाई हो गया आपका, बी सी हो गया, ई हो गया, कौन सा बच गया, डी बच गया। तो डी क्या है यहाँ पे, नॉन प्राइम है। डी क्या है, नॉन प्राइम है। अब देखो सब समझो, देखो नेक्स्ट आता है सिंपल कैंडिडेट की क्या होती है। देखो सिंपल कैंडिडेट की क्या होती है, सिंपल कैंडिडेट की मतलब कैंडिडेट की विद ओनली वन एट्रीब्यूट, ऐसी कैंडिडेट की जो कि एक एट्रीब्यूट से मिलकर बनती है क्या कहलाती है, सिंपल कैंडिडेट की कहलाती है। बहुत इजी कंसेप्ट है, ऐसी कैंडिडेट की जो कि एक एट्रीब्यूट से मिलकर बनती है सिंपल कैंडिडेट की कहलाती है। नेक्स्ट आता है आपका, अगर मैं इनमें से बात करूं तो आपका ए और ई, ए और ई क्या हो जाएगी यहाँ पे, सिंपल कैंडिडेट की हो जाएगी। नेक्स्ट आती है आपकी कंपाउंड कैंडिडेट की। देखो कंपाउंड या फिर मैं कह सकता हूं कॉम्प्लेक्स कैंडिडेट की। तो कंपाउंड और कॉम्प्लेक्स क्या होती है, कैंडिडेट की विद टू और मोर एट्रीब्यूट, ऐसी कैंडिडेट की जो कि दो या दो से ज्यादा एट्रीब्यूट से मिलकर बनती है क्या कहलाती है, कंपाउंड या कॉम्प्लेक्स कैंडिडेट कहलाती है। तो यहां पे कौन सी हो जाएगी, बीसी। यहां पे कौन सी हो जाएगी आपकी, बीसी क्या आपकी कंपाउंड कैंडिडेट की। तो ध्यान रखना इजी सा कंसेप्ट है, लेकिन इस पे भी कई बार एग्जाम में क्वेश्चन आता है। एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए।
ओके गुरुदेव कमेंट्स बॉक्स में बच्चे क्या बना रहे हैं, रिलेशन बना रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं भाई, सभी का एग्जाम में सिलेक्शन होने के बाद रिलेशन वही काम करेंगे आगे ना, सभी का रिश्ता ही करवाएंगे फिर, ठीक है। तो पहले सिलेक्शन लो गुरु, वो सबसे बड़ी गुरु दक्षिणा है मेरे लिए, पहले सिलेक्शन होना चाहिए आप सभी का, उसके बाद वही काम करूंगा फिर बैठ के, ठीक है। तो देखो नेक्स्ट आता है सुपर की। अब देखो समझो यहाँ पे सुपर की कंसेप्ट समझो एक बार। देखो नेक्स्ट आता है सुपर की। अब देखो समझो सुपर की डेफिनेशन समझो। देखो सुपर की क्या कहते हैं, देखो सेट्स ऑफ एट्रीब्यूट, देखो sets of attribute use to differentiate table record uniquely. देखो सेट्स ऑफ एट्रीब्यूट, इसका मतलब है एक या एक से ज्यादा एट्रीब्यूट। देखो समझो यहाँ पे एक या एक ज्यादा, एक से ज्यादा, देखो वन और वन और मोर एट्रीब्यूट, मैं कह सकता हूं वन और मोर एट्रीब्यूट, इसका मतलब एक या एक से ज्यादा एट्रीब्यूट जो कि टेबल के रिकॉर्ड को यूनिकली आइडेंटिफाई करते हैं, क्या कहलाते हैं आपके, सुपर की कहलाते हैं। अब देखो यहां पे सुपर की का मतलब यह है कि यहां पे मिनिमम की कोई गारंटी नहीं है, आपको इतना ध्यान रखना, मिनिमम की कोई गारंटी नहीं है, ठीक है। क्या कहलाती है आपकी, सुपर की कहलाती है। तो आपको सिर्फ इतना समझना है कि सेट्स ऑफ एट्रीब्यूट, इसका मतलब एक या एक से ज्यादा एट्रीब्यूट, ठीक है, एक या एक से ज्यादा एट्रीब्यूट से मिलके जो आपकी की बनती है जिसमें मिनिमम की कोई गारंटी नहीं, आप क्या कहलाती है, सुपर की। ध्यान रखना जब तक आपके क्वेश्चन में मिनिमम ना देना, आप हमेशा क्या बताओगे, सुपर की, क्योंकि कैंडिडेट की के लिए स्पेशल मेंशन करेगा मिनिमम एट्रीब्यूट, और जब तक मिनिमम एट्रीब्यूट का जिक्र ना करे आप क्या कहोगे, सुपर की कहोगे। अब देखो सुपर की क्या होती है, सुपर की हमें क्या करना है, एक या एक ज्यादा कितने भी एट्रीब्यूट ले सकते हैं, हमें टेबल के रिकॉर्ड को यूनिकली आइडेंटिफाई करवाना है, ठीक है। अब देखो, अब यहाँ पे समझो, देखो आपकी टेबल है, जैसे यहाँ पे मैं ले रहा हूं आपकी एक स्टूडेंट टेबल है, देखो समझो यहाँ पे एक स्टूडेंट टेबल है यहाँ पे। अब देखो स्टूडेंट टेबल में क्या ले रहा हूं मैं, स्टूडेंट टेबल में एक रोल नंबर है, नेम है और एज है, आपके तीन कॉलम है, ठीक है। अब मुझे आपको यह बताना है कि आपको देखो कितने भी आप कॉलम ले सकते हो, आपको टेबल के रिकॉर्ड को यूनिकली आइडेंटिफाई करना है, आपकी कोई बाउंडेशन नहीं है, आप कितने भी कॉलम ले सकते हो, कोई मिनिमम की बाउंडेशन नहीं है। अब देखो समझो यहाँ पे, देखो यहाँ पे अगर बात करें सबसे पहले कैंडिडेट की, की बात करूं तो कैंडिडेट की क्या होती है भाई, मिनिमम एट्रीब्यूट होता है, ठीक है। अब मिनिमम एट्रीब्यूट की बात करूं तो आपका रोल नंबर मिनिमम हो गया, जो क्या बन गई, कैंडिडेट की बन गई। अब देखो यहाँ पे रोल नंबर मिनिमम हो गया, जो क्या बन गई, कैंडिडेट की बन गई। अब अगला आता है कि आपकी सुपर की कौन कौन सी बनेगी। अब देखो सुपर की कौन कौन सी बनेगी समझो। तो देखो हमें क्या करना है, यहाँ पे कितने भी एट्रीब्यूट ले सकते हैं, टेबल के रिकॉर्ड को यूनिकली आइडेंटिफाई करना चाहिए। तो मैं कह रहा हूं भाई, पहला मैं कह रहा हूं रोल नंबर एट्रीब्यूट ले रहा हूं। रोल नंबर का टेबल के रिकॉर्ड को यूनिकली आइडेंटिफाई कर रहा है, बिल्कुल कर रहा है।
तो ये क्या बन जाएगी, सुपर की बन जाएगी। दूसरा मैं कह रहा हूं रोल नंबर प्लस नेम, भाई रोल नंबर और नेम मिलके भी टेबल के रिकॉर्ड को यूनिकली आइडेंटिफाई कर रहे हैं, कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं, ये भी कर रहे हैं, तो इसको मैं क्या कहूंगा, ये भी सुपर की है, तो दूसरी क्या हो जाएगी, ये सुपर की हो जाएगी। तीसरा मैं कह रहा हूं रोल नंबर और एज मिलके भी क्या कर रहे हैं, टेबल के रिकॉर्ड को यूनिकली आइडेंटिफाई कर रहे हैं, तो इसका मतलब क्या होती है, ये भी सुपर की हो जाएगी। भाई रोल नंबर और एज को मिला दिया तो ये भी क्या हो जाएगी, सुपर की हो जाएगी। चौथा मैं कह रहा हूं रोल नंबर, नेम और एज, मैंने सभी कॉलम को नोट कर लिया तो क्या हो जाएगी, ये भी सुपर की हो जाएगी। अब देखो ये सारी की सारी सुपर की है, लेकिन यहां पे एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट देखो, सभी सुपर की में आपको एक कॉमन चीज दिख रही होगी और उसका नाम क्या है, रोल नंबर है। उसे क्या करें, रोल नंबर में। तो देखो ध्यान रखना, आपके जितने भी सुपर की बनेगी, आपकी जो भी सुपर की बनेगी उसमें कम से कम देखो मिनिमम एक आपको कैंडिडेट की मिलेगी, एक आप क्या मिलेगी, कैंडिडेट की मिलेगी। अब मैं ये कह सकता हूं कि जब मुझे कैंडिडेट की पता है तो कैंडिडेट की कैंडिडेट की में मैं एट्रीब्यूट ऐड करते चले जाऊंगा, सारे के सारे क्या बन जाएगी मेरी, सुपर की बनती चली जाएंगी। कैंडिडेट की मैं एट्रीब्यूट ऐड कर चले जाओ, सारे के सारे क्या बन जाएगी, सुपर की बन जाएंगे आपकी। ठीक है, आपको ये ध्यान रखना है, कैंडिडेट की में आप एट्रीब्यूट ऐड कर चले जाओ, आपकी सुपर की बन जाएंगे। अच्छा, अब आप एक चीज और समझो, यहाँ पे एक कंसेप्ट और समझो। देखो इन ये जो सारी की सारी सुपर की है, इन सभी सुपर की में से एक रोल नंबर ऐसी की है जो आपकी कैंडिडेट की भी है, जो आपकी क्या है, कैंडिडेट की भी है। देखो सारी की सारी सुपर की है और उनमें से मैं कह रहा हूं रोल नंबर क्या है, कैंडिडेट की है। तो यहां पे कंसेप्ट क्या निकला, तो इसका मतलब है कि आपकी जो सुपर की होती है उसमें से कैंडिडेट की होती है, उसमें से क्या होती है, कैंडिडेट की होती है। तो आपको ध्यान रखना है सुपर की में से क्या निकल के आती है, कैंडिडेट की निकल के आती है। तो मैं कह सकता हूं सुपर की में से जो सबसे मिनिमम मिनिमम की होगी वही क्या कहलाएगी आपकी, कैंडिडेट की कहलाएगी। तो क्या मैं डेफिनेशन ये कह सकता हूं कि मिनिमम सुपर की कैंडिडेट की होती है? बिल्कुल होती है। हमने देखा यहाँ पे कि सारी की सारी एक सुपर की थी, इनमें से मैंने मिनिमम देखा और यही क्या बन गई मेरी, कैंडिडेट की बन गई। अब इनके बीच रिलेशनशिप देख लेते हैं। देखो इनके बीच अगर रिलेशनशिप की बात करें तो देखो समझो इनके बीच रिलेशनशिप क्या होता है। देखो एक बार देखो रिलेशनशिप बात करें तो एक होती है प्राइमरी की। तो देखो रिलेशनशिप बात करें तो आपकी प्राइमरी की होती है। अच्छा उसके बाद देखो सेकंड क्या होती है आपकी, सेकंड आपकी होती है कैंडिडेट की। सेकंड क्या होती है आपकी, कैंडिडेट की होती है। ठीक है, अच्छा नेक्स्ट देखो यहाँ पे देखो सेकंड क्या होती है आप कैंडिडेट की, अगली क्या होती है आपकी सुपर की, नेक्स्ट क्या होती है आपकी सुपर की होती है। अब देखो अब समझो यहाँ पे देखो यहाँ पे समझो, देखो सुपर की तो सबसे सुपर सेट होता है। देखो ध्यान रखो सुपर की तो क्या होता है आपका, सुपर की तो सबसे सुपर सेट होता है। फिर आपकी क्या होती है, फिर आपकी होती है कैंडिडेट की, फिर आप क्या बनती है, कैंडिडेट की होती है। और फिर आपकी क्या होती है, फिर आपकी होती है प्राइमरी की, फिर आपकी होती है प्राइमरी की। बहुत अच्छा कंसेप्ट है, बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, एग्जाम में डायरेक्टली क्वेश्चन आता है। क्या होता है आपकी जो प्राइमरी की होती है वो क्या होती है आपकी कैंडिडेट की भी होती है, वो क्या होती है आपकी सुपर की भी होती है। और जो आपकी कैंडिडेट की होती है वो क्या होती है आपकी सुपर की भी होती है। लेकिन क्या मैं रिवर्स कह सकता हूं क्या कि सारी की सारी सुपर की कैंडिडेट की होती है और सारी की सारी कैंडिडेट की प्राइमरी की होती है? क्या पॉसिबल है?
नहीं पॉसिबल है। क्या पॉसिबल है? नहीं है। तो मैं ये कह सकता हूं जो सुपर की होती है उसमें से हमारी कैंडिडेट की होती है और उसमें से हमारी क्या होती है? प्राइमरी की होती है, ठीक है। तो देखो यहां पे मैं ये कह सकता हूं कि प्राइमरी की एक कैंडिडेट की होती है, प्राइमरी की एक सुपर की होती है, ठीक है। ये कह सकते हो, उसका मतलब सुपर की सबसे सुपर सेट है, फिर आपका कैंडिडेट की सेट आ जाता है, फिर आपका क्या आ जाता है? प्राइमरी की सेट आ जाता है। तो देखो ये ये आपका, देखो ये आपका रिलेशन है, ये आपका रिलेशनशिप है। रिलेशन है किसके बीच में? की के बीच का रिलेशन है, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना की के बीच का रिलेशन है। ओके, अब देखो नेक्स्ट कंसेप्ट देखो, देखो नेक्स्ट कंसेप्ट एक छोटा सा कंसेप्ट आता है कि भाई आपको एक एग्जांपल, देखो ध्यान रखना सुपर की के ऊपर आपका नॉर्मल एक बेसिक एग्जांपल पूछ सकता है। अब एग्जांपल क्या पूछेगा, देखो यहाँ पे समझो, एग्जांपल ये पूछेगा, आपको रिलेशन देगा, ये कह रहा है आर एक रिलेशन जिसमें ए बी सी डी चार कॉलम है, और ये कह रहा है कि यहाँ पे ए कैंडिडेट की है। देखो छोटा सा एग्जाम्पल देगा आपको और कह रहा है ए कैंडिडेट की है, और आपसे पूछेगा total number of super key बताओ, टोटल नंबर ऑफ सुपर की बताओ। अब आपको करना क्या है भाई, आपको इतना सा करना है कि जो ए है ना, एक को छोड़ के जितनी भी एट्रीब्यूट उन सब एट्रीब्यूट को टू की पावर में लगा देना। अगर फॉर्मूले की बात करो तो टू की power n minus one, n total attribute और वन क्या पे है, एक कैंडिडेट के वाला एट्रीब्यूट। आपको सिर्फ इतना से ध्यान रखना है, एक को छोड़ के जितने भी एट्रीब्यूट है ना, सब एट्रीब्यूट को टू की पावर लगा देना, आपका रिजल्ट आ जाएगा। रिजल्ट कैसे आएगा, एक को छोड़ कितने एट्रीब्यूट है, तीन है भाई, कितना रिजल्ट आएगा, आठ। आपकी कितने हो जाएंगी सुपर की, आठ हो जाएंगी। ऑफलाइन मैंने आपको आराम से निकाल के दिखाया था, तो आप इजीली उस कंसेप्ट को समझ गए होंगे। तो यहाँ पे क्या आपके आठ क्या हो जाएंगे, यहाँ पे सुपर की हो जाएंगी, ठीक है। तो आपके एग्जाम में अगर आपके इस पॉइंट पे क्वेश्चन आ जाए, आपके न्यूमेरिकल क्वेश्चन आ जाए, तो आपको वो भी करना है। अच्छा, दूसरा दूसरा ये कह रहे हैं कि भाई आर एक रिलेशन है, एबीसीडी यहाँ पे एट्रीब्यूट है। अब ये कह रहे हैं एक तो कैंडिडेट की है ए और एक कैंडिडेट की है बी। अब पूछ रहे हैं टोटल नंबर ऑफ सुपर की कितनी होंगी, तो आपको भाई ध्यान रखना है एक, एक की सहायता से तो सुपर की कितनी बनेगी, टू की पावर थ्री। ये तो किसकी सहायता से बन रही, एक की सहायता से। फिर बी की सहायता से कितनी बनेगी, टू की पावर थ्री। ये किसकी सहायता से बनेगी, बी की सहायता से। लेकिन भाई आपको एक चीज और ध्यान रखना है, इन दोनों के कंबाइंड के, इन दोनों के कंबाइंड करने पर कुछ कॉमन सुपर की जरूर बनेगी, ठीक है। कॉमन सुपर की कैसे बनेगी, जैसे एक, एक अगर नॉर्मल सुपर की बात करूं तो एक तो सुपर की बनेगी ए बी और एक सुपर की बनेगी बी ए, तो दोनों एक ही भाई, अलग अलग नहीं है, दोनों एक ही है। तो इस टाइप की कुछ कॉमन बनेगी, उसे माइनस करना पड़ेगा। तो कॉमन कितनी बनेगी, तो कॉमन बनेगी कि इन दोनों को छोड़कर जितने एट्रीब्यूट बचते हैं उनको माइनस में टू की पावर लगा दो। तो मैंने क्या कर दिया, माइनस में टू की पावर लगा दिया, माइनस में टू की पावर टू, माइनस में टू की पावर टू लगा दिया, और यहां पे मेरा रिजल्ट आया वो कितना आया, बारह। देखो आठ आठ माइनस चार कितना आया, बारह। तो अगर इस टाइप का कोई बेसिक आपका न्यूमेरिकल क्वेश्चन आए तो वो भी आपको सोल्व करके आना है, क्योंकि मैंने ऑलरेडी आपके बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करना है, वो भी आपको सोल्व करके आना है। देखो नेक्स्ट कंसेप्ट आता है फॉरेन की का। देखो बहुत अच्छी की है, फॉरेन की का कंसेप्ट आता है, ठीक है। अब आपकी रिलेशन वाली की खत्म होगी ना, अब दूसरी की आ गई, तो आप पढ़ाई स्टार्ट करो ना। ओके, अब देखो अब आपकी आती है फॉरेन की। फॉरेन की का मतलब होता है रेफरेंशियल की। देखो यहां पे क्या है, रेफरेंशियल की, समझो। देखो रेफरेंशियल की आती है फॉरेन की। अच्छा अब देखो जो फॉरेन की होती है उस, उसे हम क्या कहते हैं, रेफरेंस की नाम से जानते हैं। अब देखो समझो फॉरेन की क्या होती है। देखो सेट ऑफ एट्रीब्यूट रेफरेंस, देखो set of attribute reference to primary key, ध्यान रखना set of attribute reference to primary key on same relation, इसका मतलब सेम टेबल और सम अदर रिलेशन, इसका मतलब किसी दूसरी टेबल में। तो ध्यान रखना आपकी क्या होती है, एट्रीब्यूट का सेट होती है जो क्या करती है, जो रेफरेंस करती है किसको, प्राइमरी की को। किसमें करेगी, या तो खुद की टेबल में करेगी या फिर दूसरी टेबल में करेगी। ध्यान रखना फॉरेन की स्वयं की टेबल में भी रिलेशनशिप बना सकती है। अच्छा, काम किसकी आती है, काम आती है टेबल के बीच रिलेशनशिप बनाने के लिए, या मैं कह सकता हूं स्वयं की टेबल में भी रिलेशनशिप बनाने के लिए क्या आती है, काम आती है। अच्छा, अब यहाँ पे समझो जो फॉरेन, अच्छा नेक्स्ट कंसेप्ट समझो। देखो नेक्स्ट कंसेप्ट यहाँ पे आता है कि फॉरेन की field value can be null, foreign key की फील्ड वैल्यू नल हो सकती है, आपको अच्छे से ध्यान रखना है, फॉरेन की में नल हो सकता है। Foreign key field value can be repeated, ध्यान रखना फॉरेन की, फॉरेन की के अंदर डुप्लीकेट अलाउ होता है, फॉरेन की में डुप्लीकेट हो सकता है, अलाउ होता है। अच्छा, more than one foreign key on single table, इसका मतलब है एक टेबल में एक ज्यादा फॉरेन की हो सकती है। तो देखो ये आपके इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है फॉरेन की के ऊपर, आपको सभी कंसेप्ट को बहुत अच्छे से ध्यान रखना है। अगर फॉरेन की की बात करें तो फॉरेन की काम किसकी आती है, टेबल्स के बीच रिलेशनशिप बनाने के लिए इसे काम में लिया जाता है। बनाती क्या है, पेरेंट, देखो पेरेंट चाइल्ड रिलेशनशिप बनाती है, ठीक है, टेबल में पेरेंट चाइल्ड रिलेशनशिप बनाने के लिए इसको यूज में लिया जाता है। अच्छा, इसे कह, इसे रेफरेंशियल की के नाम से जानता है। क्या होता है यहाँ पे, यहाँ पे एक आपके एट्रीब्यूट होते हैं जो क्या होते हैं, एक टेबल में क्या बनते हैं, फॉरेन की बनते हैं, जो दूसरे टेबल में रेफर करते हैं किसको, प्राइमरी की को, ठीक है। अच्छा, अब यहाँ पे रियल कंसेप्ट समझो। देखो इसका रियल कंसेप्ट समझो कि एक्चुअली यहाँ पे इस एग्जांपल से आप अच्छे से समझ पाओगे। देखो यहाँ पे मैंने दो टेबल लिए, अगर मैं इन टेबल का नाम देखो यहाँ पे समझो, यहाँ पे एक मैंने टेबल लिया स्टूडेंट, एक मैंने टेबल लिया स्टूडेंट। अब देखो एक स्टूडेंट टेबल है और दूसरी टेबल कौन सी है, कोर्स टेबल है। दूसरी टेबल कौन सी है, कोर्स टेबल है। तो देखो एक तो स्टूडेंट टेबल लिया, एक दूसरी टेबल कौन सी लिया, कोर्स टेबल लिया। अब इन दोनों टेबल के बीच में मैंने रिलेशनशिप स्थापित किया फॉरेन की की सहायता से। अब रिलेशनशिप कैसे स्थापित किया समझो, देखो रिलेशनशिप कैसे बनाया। देखो यहां पे मैंने क्या किया है कि यहां पे आप देखो यहां पे जो रोल नंबर है उसको मैंने क्या बना रखा है, फॉरेन की बना रखा है। अब ये फॉरेन की रेफर कहां पे कर रही है, ये दूसरे रिलेशन में, दूसरी टेबल में रेफर कर रही है, और उस टेबल में यहाँ पे रोल नंबर क्या बना रखा है मैंने, प्राइमरी की बना रखा है। क्या बना रखा है, प्राइमरी की बना रखा है। अब यहाँ पे समझो एक्चुअली होता क्या है। देखो ये स्टूडेंट टेबल, इसका मतलब है कि सबसे पहले हमने स्टूडेंट का आपने क्या एडमिशन कर लिया। अब स्टूडेंट का इस टेबल में तो स्टूडेंट का एडमिशन हो रहा है और इस टेबल में स्टूडेंट को क्या कोर्स असाइन कर रहे हैं। अब मैं कह रहा हूं कि यहां पे कोर्स का नाम है सीआईडी, जिसकी आईडी है, जिसका नाम है DBMS, उसको स्टडी कौन कर रहा है, 101 स्टडी कर रहा है। इसका मतलब रोल नंबर 101 आपका एक कोर्स पढ़ रहा है DBMS, और मैं साथ में कह रहा हूं कि रोल नंबर 101 आपका सीएन कंप्यूटर नेटवर्क पढ़ रहा है। तो भाई एक स्टूडेंट दो कोर्स पढ़ सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। तो ध्यान रखना फॉरेन की के अंदर आपकी वैल्यू रिपीट हो सकती है।
ठीक है, आपका कंसेप्ट यह है कि फॉरेन की के अंदर वैल्यू रिपीट हो सकती है। अच्छा, दूसरा यहाँ पे क्या है कि एक नल है। अब देखो एक कोर्स का नाम, कोर्स की आईडी है सी फोर, जिसका नाम है ओएस, जिसको कोई भी स्टूडेंट नहीं पढ़ रहा। बिल्कुल हो सकता है भाई यूनिवर्सिटी ने कोई नया कोर्स लॉन्च किया जिसमें अभी तक कोई भी स्टूडेंट नहीं, नहीं एनरोल है, तो ध्यान रखना फॉरेन की के अंदर नल हो सकता है। तो यहाँ पे क्या आपकी नल वैल्यू, तो फॉरेन की में नल वैल्यू हो सकती है। अच्छा, उसके बाद फॉरेन की के अंदर यहाँ जो, यहाँ पे जो वैल्यू होगी ना, वो सिर्फ वही वैल्यू होगी जो आपकी प्राइमरी की में मौजूद है। क्या यहाँ पे देखो ध्यान रखना, क्या यहाँ पे फॉरेन की में मैं 108 ले सकता हूं क्या? मैं कह रहा हूं यहाँ पे एक, एक स्टूडेंट है जिसका रोल नंबर है 108, मैं कह रहा हूं एक स्टूडेंट है जिसका रोल नंबर है 108, वो आपके DBMS पढ़ रहे हैं। क्या पॉसिबल है क्या यहाँ पे ये चीज पॉसिबल है क्या? जल्दी से बता दीजिए मुझे कमेंट्स करके, ये चीज पॉसिबल है क्या? पॉसिबल नहीं है। क्यों? क्योंकि ये प्राइमरी की में तो मौजूद नहीं है। भाई स्टूडेंट ने एडमिशन नहीं लिया तो उसको कोर्स कहां से आप पढ़ाओगे? आप ये कह रहे हो स्टूडेंट ने एडमिशन नहीं लिया और यहाँ पे आप कोर्स पढ़वा रहे हो, नहीं, कैसे पढ़वा सकते हो? नहीं पढ़वा सकते। तो ध्यान रखना ये आपका क्या है, इनवैलिड है। ये आपका क्या है, इनवैलिड है, ये आप नहीं कर सकते। तो ध्यान रखना आपके फॉरेन की के अंदर सिर्फ वही वैल्यू हो सकती है जो आपकी प्राइमरी की में मौजूद है। अच्छा, फिर नल जो फॉरेन की है ये किसको रेफर करती है? ये प्राइमरी की के कौन से रिकॉर्ड को रेफर करती है? तो ध्यान रखना नल फॉरेन की प्राइमरी की के किसी भी रिकॉर्ड को रेफर नहीं करती है। तो बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, फॉरेन की के ऊपर एग्जाम में डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जाता है। टेबल के बीच रिलेशनशिप स्थापित करने के लिए जिस की का यूज किया जाता है वो कौन सी की है? फॉरेन की है। ठीक है। अच्छा, फॉरेन की के ऊपर जो बाकी जो कंसेप्ट है सारे के सारे कंसेप्ट आपको पता होना चाहिए। हम्म, देखो नेक्स्ट कंसेप्ट समझो। देखो देखो नेक्स्ट आता है नॉर्मलाइजेशन। देखो नॉर्मलाइजेशन क्या होता है, देखो समझो एक्चुअली नॉर्मलाइजेशन होता क्या है। देखो देखो नॉर्मलाइजेशन मतलब होता है एलिमिनेट, रिड्यूस रिडंडेंसी और डुप्लीकेशन। इसका मतलब है कि टेबल के अंदर जो हमारी रिडंडेंसी होती है, जो हमारी डुप्लीकेशन होती है, उसको एलिमिनेट करते हैं भाई, उसको या तो कम करते हैं या फिर उसको हटाने की कोशिश करते हैं कि हटी जाए। ठीक है, उस कंसेप्ट कहते हैं नॉर्मलाइजेशन। अच्छा, नॉर्मलाइजेशन में होता क्या है? नॉर्मलाइजेशन क्या करता है कि हम क्या करते हैं, डीकम्पोजिशन अप्लाई करते हैं। इसका मतलब क्या करते हैं, नॉर्मलाइजेशन में हम डीकम्पोजिशन प्रोसेस करते हैं। अच्छा, डीकम्पोजिशन मतलब क्या होता है कि यहाँ पे हम टेबल को स्प्लिट करते हैं। क्या करते हैं? स्प्लिट करते हैं टेबल को, टेबल को तोड़ते हैं। ठीक है, टेबल को स्प्लिट करते हैं। तो नॉर्मलाइजेशन क्या होता है, डीकम्पोजिशन करते हैं टेबल को, स्प्लिट करते हैं टेबल को। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे कंसेप्ट क्या है आपका, अगर नॉर्मलाइजेशन बात करूं तो आपका होता क्या है, eliminate, reduce redundancy of relation और टेबल। अच्छा, अब सबसे पहले यह समझते हैं, देखो सबसे पहले ये समझते हैं कि टेबल में जो रिडंडेंसी होती है, देखो टेबल में जो रिडंडेंसी होती है उस रिडंडेंसी के कारण आपके प्रॉब्लम क्या कर होती है। तो देखो problem because of redundancy, redundancy मतलब है आपकी डुप्लीकेशन, भाई आपका रिकॉर्ड डुप्लीकेट हो रहा है तो उसकी वजह से प्रॉब्लम क्या कर होती है। देखो समझो कि टेबल में रिडंडेंसी की वजह से क्या प्रॉब्लम अकर होती है, जो प्रॉब्लम हम समझेंगे उसी को हम तो दूर, उसी प्रॉब्लम को हम, हम क्या करेंगे, सॉर्ट आउट करेंगे। अब देखो प्रॉब्लम समझो, देखो ये एक टेबल है, मैं कह रहा हूं ये एक स्टूडेंट टेबल है। अच्छा, स्टूडेंट टेबल हमने क्या क्या लिख, देखो इसके कॉलम समझो, यहाँ पे मैंने क्या लिखा है, एस I D, student की आईडी, स्टूडेंट का नेम, एज, उसने कौन सी कोर्स पढ़ा है उस कोर्स की आईडी, कोर्स का नेम और फीस उस कोर्स की, ये मैंने एंट्री कर रखी है टेबल में। अब देखो यहाँ पे मैं कह रहा हूँ स्टूडेंट एस वन है जिसका नाम सुनील है, जिसकी एज 28 है, जो सी वन, जिसकी वो सी वन कोर्स आईडी पढ़ रहा है, जिसका नाम DBMS है, जिसकी फीस कितनी है 5000। तो देखो ये मैंने एंट्री कर दी। अब देखो समझो, अब देखो यहाँ पे दूसरा स्टूडेंट है, दूसरा स्टूडेंट है जिसका नाम है एस टू, जिसकी एस I D है, जिसका सोनू नाम है, जिसकी एज 28 है, उसने अभी तक कोई कोर्स नहीं लिया। इसका मतलब उसने कोर्स में किसी टाइप का कोई कोर्स में एनरोलमेंट नहीं करवा रखा। तो अब मैं यहाँ पे कोर्स में क्या वैल्यू डालूं, अब मैं यहाँ पे कोर्स में क्या वैल्यू डालूं, कोर्स आईडी, कोर्स नेम या फी में क्या रखूं, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, नल को इंसर्ट करना पड़ेगा। अच्छा सेकंड कंसेप्ट में कह रहा हूं कि देखो सेकंड ये कह रहा हूं कि कोर्स ऐसा है कि जिस, जिसको नया लॉन्च किया गया, सी थ्री कोर्स आईडी है, ओ एस कोर्स का नाम है, चार हजार जिसकी फीस, उसको नया लॉन्च किया गया। तो अब मुझे स्टूडेंट के रूप में क्या डालना पड़ेगा, नल डालना पड़ेगा। अब देखो ध्यान रखना, टेबल्स के अंदर आप जब एक रिकॉर्ड इंसर्ट कर रहे हो तो उसके लिए आपके दूसरे रिकॉर्ड रूप में आपको नल वैल्यू इंसर्ट करनी पड़ रही है, और इसी प्रॉब्लम को हम कहते हैं इंसर्ट एनामलीज। इसका मतलब है, अब से डायरेक्टली क्वेश्चन आता है कि टेबल्स में नल की संख्या का बढ़ना क्या कहलाता है, कौन सी एनामलीज कहलाता है, इंसर्ट एनामलीज। तो ध्यान रखना टेबल्स के अंदर जब नल की संख्या बढ़ रही है तो कौन सी एनामलीज अकर हो रही है, इंसर्ट एनामलीज यहां पे अकर हो रही है नल की संख्या बढ़ने के कारण। अच्छा पहली एनामलीज, एनामलीज मतलब प्रॉब्लम, देखो एनामलीज मतलब प्रॉब्लम, database की स्पेशल प्रॉब्लम, ठीक है। अब यहाँ पे जो पहले एनामलीज आई वो इंसर्ट एनामलीज आई। अच्छा दूसरी एनामलीज में ये कह रहा हूं, देखो दूसरी एनामलीज समझो, यहाँ पे, यहाँ पे मैं कह रहा हूं कि देखो यहाँ पे एक रिकॉर्ड है, यहाँ पे मैं कह रहा हूं कि एक कोर्स है, देखो यहाँ पे एक स्टूडेंट है एस थ्री जिसका नाम सोनी है, जिसकी एज 30 है। मैं कह रहा हूं कि इसने यहाँ पे क्या कर दिया, एडमिशन अपना कैंसिल करवा लिया। अब जब मैं इस स्टूडेंट का जब रिकॉर्ड को हटाऊंगा, जब स्टूडेंट का रिकॉर्ड को हटाऊंगा तो आपके हो, होने क्या वाला, देखो मैं स्टूडेंट के रिकॉर्ड को हटा रहा हूं तो स्टूडेंट के रिकॉर्ड के साथ में कोर्स का रिकॉर्ड हट गया। भाई मुझे हटाना था सिर्फ स्टूडेंट का रिकॉर्ड और साथ में कोर्स का रिकॉर्ड हट गया, तो इसमें क्या होगा, एक रिकॉर्ड के हटाने से दूसरे रिकॉर्ड, देखो स्टूडेंट का रिकॉर्ड हटाने से कोर्स का डेटा भी हट गया, तो उसी प्रॉब्लम को कहते हैं डिलीट एनामलीज। उसको क्या कहते हैं, डिलीट एनामलीज, कि हमने कुछ एक पर्टिकुलर डिटेल को डिलीट किया है, पर्टिकुलर डेटा को डिलीट करने पर उसके साथ दूसरा डेटा भी डिलीट हो जाना क्या होता है, डिलीट एनामलीज, ठीक है। अच्छा अब यहाँ पे थर्ड प्रॉब्लम समझो, देखो तीसरी प्रॉब्लम यहाँ पे कहती है कि आपके एक कोर्स, देखो आपका एक कोर्स है DBMS, देखो आपका एक सिंगल कोर्स है DBMS जिसकी फीस है 5000। तो देखो एक ही कोर्स है तो मुझे अपडेट भी, फीस को मुझे अपडेट करना है। देखो फीस को मुझे इसके 5000 से बढ़ा कितनी करनी है, 7000 करनी है। अब जब मैं इसकी फीस को अपडेट कर रहा हूं, 5000 से 7000 कर रहा हूं, तो यहां पे कोर्स एक है और एक कोर्स की फीस को एक जगह अपडेट करना चाहिए, लेकिन यहां पे मुझे इसको मल्टीपल लोकेशन पर अपडेट करना पड़ रहा है, मल्टीपल लोकेशन अपडेट करना पड़ रहा है। और मल्टीपल लोकेशन अपडेट करते समय अगर किसी भी लोकेशन अपडेट नहीं हुआ तो डेटा इनकंसिस्टेंट हो जाएगा, और इसे, इसी प्रॉब्लम कहते हैं अपडेट एनामलीज। इसका मतलब है सिंगल कोर्स के लिए, सिंगल कोर्स के लिए हम फीस को क्या कर रहे हैं, मल्टीपल टाइम अपडेट कर रहे हैं। जितने स्टूडेंट यहाँ पे DBMS पढ़ रहे हैं सभी रिकॉर्ड को मेरे को अपडेट करना पड़ेगा, और इस रिकॉर्ड को अपडेट करने के लिए, इस रिकॉर्ड को अपडेट करने के लिए यहाँ पे इस रिकॉर्ड को अपडेट करने के लिए यहाँ पे आपको क्या करना पड़ेगा कि मल्टीपल रिकॉर्ड को आपको अपडेट करना पड़ेगा। इसी प्रॉब्लम कहते हैं अपडेट एनामलीज। तो आपकी तीन टाइप के एनामलीज होते हैं database की, ध्यान रखना एग्जाम में डायरेक्टली पूछ जाता है database की एनामलीज कौन कौन सी होती है, इंसर्ट एनामलीज, डिलीट एनामलीज और अपडेट एनामलीज। ये तीन एनामलीज, एनामलीज मतलब प्रॉब्लम, database की प्रॉब्लम। अच्छा, एनामलीज होती क्यों है? database में रिडंडेंसी के कारण एनामलीज होती है। ध्यान रखना डिटो पॉइंट टू पॉइंट आपको रिवीजन करवा रहा हूं, डायरेक्टली मैं कह रहा हूं कि आपके एग्जाम में जब आप एग्जाम देने जाओगे तो डिटो आपके क्वेश्चन मिलेंगे। और उसके बाद आप मुझे कमेंट्स करके बताना मेरे खुद के वीडियो पे कि सर इस इस सेशन से कितने क्वेश्चन आए हैं, ठीक है। ये सेशन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ये सेशन आपको मैं उस टाइम पे आपको डिलीवर कर रहा हूं जिस टाइम पे आपको सबसे ज्यादा रिक्वायर्ड इस सेशन की, क्योंकि इस टाइम आपको रिवीजन कॉल उन चीजों करना है जो आपके कंसेप्ट आपके माइंड में अगर इमेज आपकी धुंधली हो चुकी है तो उस कंसेप्ट को रिकॉल करवा रहा हूं। बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है। DBMS का अंदर सारा का सारा प्योरली लॉजिक है। अगर आप लॉजिक पे समझते हो और ध्यान रखना एक भी कंसेप्ट के क्वेश्चन गलत नहीं होंगे आपसे, ठीक है। हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आपको सही करके आना DBMS में, एक सिंगल क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए आपका DBMS में, चाहे किसी से रिलेटेड, चाहे कितना टफ क्वेश्चन आ जाए आपसे गलत नहीं होना चाहिए। DBMS का क्वेश्चन आपको सोल्व करना ही है, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट समझो, देखो आपकी एनामलीज यहाँ पे समझ ली हमने। देखो नेक्स्ट आपका कंसेप्ट था फंक्शनल डिपेंडेंसी, बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट database का functional dependency, FD, functional dependency. सबसे पहले बता दीजिए फंक्शनल डिपेंडेंसी होती क्या है। तो देखो समझो, आपकी फंक्शनल डिपेंडेंसी होती है यहाँ पे, देखो functional dependency define relationship between attribute. देखो आपके एट्रीब्यूट के बीच के रिलेशनशिप को डिफाइन करती है क्या, फंक्शनल डिपेंडेंसी। एग्जाम में डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जाता है फंक्शनल डिपेंडेंसी क्या होती है, तो क्या होती है, एट्रीब्यूट के बीच का रिलेशनशिप होती है, ठीक है। एट्रीब्यूट के बीच के रिलेशनशिप क्या कहते हैं, फंक्शनल डिपेंडेंसी कहते हैं। अब देखो समझो, देखो यहाँ पे मैंने एक टेबल लिया, देखो यहाँ पे एक टेबल बनाई, स्टूडेंट टेबल लिया, यहाँ पे समझो। देखो अब मैं कह रहा हूँ स्टूडेंट टेबल में कह रहा हूँ कि मैं इसको हाइड करके बैठा हूँ। देखो रोल नंबर आपसे हाइड कर रहा हूँ, आपसे पूछ रहा हूँ कि मेरे को यहाँ पे बताओ कि ये जो सुनील है, ये जो सुनील है और ये दूसरा जो सुनील है, ये दोनों सुनील क्या सेम है, अलग अलग है। अब देखो सुनील और एज दोनों की सेम है। अब आप कहोगे यार एज तो सेम है, दोनों नाम भी सेम है, तो दोनों क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए। लेकिन हम इसको आइडेंटिफाई कैसे करें, इसको प्रॉपरली आइडेंटिफाई कैसे करें? भाई एक कक्षा में दो सुनील नाम के स्टूडेंट सेम हो सकते हैं जिनकी एज सेम हो, ऐसा भी तो हो सकता है। तो आइडेंटिफाई कैसे करें, तो हम किसके पास जाएंगे आइडेंटिफाई करने के लिए, हम किसके पास जाएंगे, रोल नंबर के पास जाएंगे। किसके पास जाएंगे, रोल नंबर के पास जाएंगे। अब देखो समझो हम यहां पे जाएंगे रोल नंबर पास। अब इसका मतलब है कि आपका नेम है ना, नेम, नेम आपका फंक्शनली डिपेंडेंट किस पे है, रोल नंबर पे। इसका मतलब मैं कह सकता हूं कि रोल नंबर आपका डिटरमाइन किसको कर रहा है, नेम को डिटरमाइन कर रहा है। इसका मतलब आपका नेम क्या है, नेम ध्यान रखना, ध्यान रखना, नेम आपका क्या है, देखो नेम आपका फंक्शनली डिपेंडेंट है। क्या नेम आपका? फंक्शनली डिपेंडेंट है। किस पे? रोल नंबर पे। या मैं कह सकता हूं रोल नंबर आप किसको डिटरमाइन कर रहा है? नेम को डिटरमाइन कर रहा है, ठीक है। तो मैं कह सकता हूं रोल नंबर यहाँ पे डिटर्मिनेंट है, नेम यहाँ पे क्या है? डिटरमाइनर है या फिर क्या है? डिपेंडेंट है, ठीक है। इसको रिवर्स ऐसे कॉल कर सकते हो कि नेम फंक्शनल डिपेंडेंट किस पे है? रोल नंबर है। इसको भी हम ऐसे भी कॉल कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो फंक्शनली देखो, जहाँ पे जो फंक्शनली डिपेंडेंसी का मतलब है कि यहाँ पे रोल नंबर एक एट्रीब्यूट है, नेम एक एट्रीब्यूट है, इन दोनों के बीच का रिलेशनशिप आपका किससे बताया जाता है? आपके एफडी की सहायता से दर्शाया जाता है, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है। ओके, देखो नेक्स्ट देखो यहाँ पे देखो मैंने कुछ यहाँ पे केस लिए हैं, देखो मैंने कुछ यहाँ पे केस लिए और यहाँ पे ना आपको डिफाइन करने की कोशिश की है कि एक्चुअल में एफडी आपको कैसे एग्जिस्ट करनी है, मतलब एफडी आपको फाइंड आउट कैसे करनी है, आपको एफडी का पता कैसे लगाना है भाई कौन सी एफडी एग्जिस्ट कर रही है। इसका मतलब आपको ये कैसे पता लगेगा कि भाई कौन सा एट्रीब्यूट किस पे डिपेंड है, ये आपको पता कैसे लगेगा, ठीक है। अब देखो, अब समझो, देखो यहाँ पे मैंने केस लिया है, यहाँ मैं कह, देखो यहाँ पे मैं कह रहा हूँ, देखो समझो यहाँ पे, यहाँ पे मैं कह रहा हूँ रोल नंबर आपका डिटरमाइन कर किसको कर रहा है, नेम को डिटरमाइन कर रहा है। अब देखो रोल नंबर जब नेम को डिटरमाइन करेगा तो यहाँ पे क्या होगा, आपके रोल नंबर की सेम वैल्यू पे नेम हमेशा सेम होना चाहिए। अब मैं कह रहा हूं देखो पहला केस देखो कि रोल नंबर वन है, रोल नंबर टू है, दोनों का नाम क्या है, सुनील है। भाई कोई दिक्कत नहीं है, दो सेम नाम के स्टूडेंट हो सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, वैलिड केस है, वैलिड केस। अगला देखो रोल नंबर वन है, रोल नंबर वन है, दोनों का नाम भी क्या है, सुनील है, कोई दिक्कत नहीं, दो बार एंट्री हो चुकी है, रोल नंबर वन की सुनील है, रोल नंबर वन की सुनील है, तो दोनों बार सेम है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, वैलिडेट है। तीसरे कह रहा हूं रोल नंबर वन है ना, वो तो सुनील है, और रोल नंबर टू है वो क्या है, सोनू है, तो कोई दिक्कत नहीं है, वैलिड है, ये भी क्या है आपका वैलिड केस है। अगला कह रहा हूं रोल नंबर वन तो है सुनील, और दूसरा कह रहा हूं रोल नंबर वन है सोनू, भाई दोनों के रोल नंबर तो सेम है लेकिन नाम अलग अलग है, तो ऐसा पॉसिबल है क्या? पॉसिबल नहीं है, ऐसा पॉसिबल नहीं है। अब यहां से मुझे एक चीज समझ में आ गई, ये इनवैलिड हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा आपका, इनवैलिड हो जाएगा। अब मुझे यहां से एक चीज समझ में आ गई कि जब तक यहाँ पे रिकनेक्ट हो गया, हो गया रिकनेक्ट, हो गया, हो गया रिकनेक्ट, एक्सीलेंट कनेक्शन, ओके। देखो अब यहाँ पे देखो आपको इतना ध्यान रखना है कि यहाँ पे रोल नंबर के सेम वैल्यू पे नाम क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए, और रोल नंबर के डिफरेंट वैल्यू पे नाम कुछ भी हो सकता है, ठीक है, ये चीज आपको ध्यान रखनी है। अब मुझे बताओ, ये एक टेबल यहाँ पे मैं एक टेबल यहाँ पे एक आपको टेबल दी है, अब आपको बताना है कि यहाँ पे कौन कौन सी एफडी एग्जिस्ट कर रही है। अब देखो आपको इतना ध्यान रखना है कि आपके देखो यहाँ पे जो भी एट्रीब्यूट के बीच रिलेशनशिप है उसमें आपको सिर्फ इतना सा ध्यान रखना है कि अगर मैं कह रहा हूं एक्स वाई को डिटरमाइन कर रहे हैं तो एक्स की सेम वैल्यू पे वाई सेम होना चाहिए, एक्स की डिफरेंट वैल्यू पे वाई कुछ भी हो सकता है। तो देखो यहां पे मैं कह रहा हूं एक्स से डिटरमाइन कर रहा है वाई को, एक्स डिटरमाइन कर रहा है वाई, क्यों कह रहा हूं, क्योंकि एक्स की सारी सारी वैल्यू क्या है, डिफरेंट है। तो देखो एक्स की वैल्यू डिफरेंट है तो हंड्रेड परसेंट ही वाई को डिटरमाइन करेगा, तो डिफरेंट वैल्यू के लिए कोई दिक्कत नहीं है हमारा, मैं कह सकता हूं एक्स वाई को डिटरमाइन करेगा। दूसरा केस मैं कह रहा हूं कि एक्स यहाँ पे डिटरमाइन किस कर रहा है, एक्स डिटरमाइन कर रहा है जेड को, क्योंकि एक्स की सारी वैल्यू क्या है, डिफरेंट है, तो जेड की वैल्यू चेक करने की जरूरत नहीं है। अब देखो नेक्स्ट केस देखो, नेक्स्ट ये कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं कि y, देखो y डिटरमाइन कर रहा है z को। अब देखो मैं कह रहा हूं y डिटरमाइन कर रहा है z को, क्या ये वैलिड है इनवैलिड है, कैसे चेक करेंगे पता रहो। देखो y की वैल्यू है बी वन, y की वैल्यू बी वन, z की वैल्यू चेक करो, z की वैल्यू सी वन, z की वैल्यू सेम, y की सेम वैल्यू पे z की वैल्यू सेम होनी चाहिए। देखो y की सेम वैल्यू पे z की वैल्यू क्या होनी चाहिए, सेम होनी चाहिए। सेम है क्या, बिल्कुल सेम है। Y की डिफरेंट वैल्यू पे हमें कोई फर्क नहीं पड़ता, z की वैल्यू कुछ भी हो। अच्छा नेक्स्ट केस मुझे एक चीज ये बताओ, देखो नेक्स्ट मैं यहाँ पे कह रहा हूं कि z डिटरमाइन कर रहे हैं किसको, y को। क्या कर रहे हैं क्या, चेक करके बताओ मुझे, क्या z डिटरमाइन y को कर रहे हैं क्या? देखो z की same value C one C one C one, क्या y same है क्या, B one B one B two, भाई यहां तक तो ठीक है, बी वन बी वन है, यहाँ पे बी टू हो गया, इसका मतलब ध्यान रखना आपके z y को डिटरमाइन नहीं करेगा, ये क्या हो जाएगा, इनवैलिड केस है। तो अगर एग्जाम में इस, इस टाइप से आपसे पूछ ले कि यहाँ पे कौन सी एफडी एग्जिस्ट करनी है, तो आपको सिर्फ इतना सा कंसेप्ट ध्यान रखना है कि यहाँ पे जो एफडी एग्जिस्ट करेगी उसमें आपको ध्यान रखना है एक्स की सेम वैल्यू पे वाई की सेम वैल्यू रखना है, एक्स की डिफरेंट वैल्यू पे वाई भी कुछ भी हो सकती है। अगर एक्स की सारी डिफरेंट है तो एक्स डेफिनेटली वाई और जेड दोनों को डिटरमाइन करेगा, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये चीज आपको ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट कंसेप्ट यहाँ पे। अच्छा नेक्स्ट कंसेप्ट समझो, देखो यहाँ पे देखो नेक्स्ट कह रहे हैं टाइप्स ऑफ फंक्शन डिपेंडेंसी। अब देखो फंक्शन डिपेंडेंसी कितने टाइप की होती है, देखो समझो यहाँ पे अगर मैं टाइप्स ऑफ फंक्शन डिपेंडेंसी बात करूं तो पहली फंक्शन डिपेंडेंसी होती है ट्रिवियल फंक्शन डिपेंडेंसी। देखो पहली आती है आपकी ट्रिवियल, पहली कौन सी आती है, ट्रिवियल फंक्शन डिपेंडेंसी। देखो दूसरी आती है आपकी नॉन ट्रिवियल, दूसरी आती है नॉन ट्रिवियल फंक्शन डिपेंडेंसी, और तीसरी आती है सेमी ट्रिवियल, या मैं इसको कह सकता हूं semi non trivial function dependency. तो आपकी तीन टाइप की फंक्शन डिपेंडेंसी होती है, trivial, non trivial, semi trivial या सेमी नॉन ट्रिवियल। तो आपकी तीन टाइप क्या होती है, फंक्शन डिपेंडेंसी होती है। अच्छा अब देखो यहाँ पे समझो, देखो ट्रिवियल फंक्शन डिपेंडेंसी, देखो ट्रिवियल फंक्शन डिपेंडेंसी क्या होती है, देखो समझो, डायरेक्टली एग्जाम पूछ जाता है इनमें से कौन सी ट्रिवियल फंक्शन डिपेंडेंसी है। अब क्या होती है ट्रिवियल फंक्शन डिपेंडेंसी, देखो मैं कह रहा हूं एक्स और वाई, मैं कह रहा हूं एक्स और Y are two attribute of relation R. मैं कह रहा हूं किसी रिलेशन आर मतलब किसी टेबल आर में एक्स और वाई दो एट्रीब्यूट हैं, वो ट्रिवियल एफडी होंगे, वो ट्रिवियल एफडी होंगे जब, जब एक्स सुपरसेट होगा किसका, वाई का, जब एक्स सुपरसेट होगा किसका, वाई का। तो आपको सिर्फ इतना से ध्यान रखना है, वाई के अंदर यहाँ पे जो एट्रीब्यूट है ना वो एक्स से बिलोंग करने चाहिए, बस आपको इतना से ध्यान रखना है, नथिंग, कुछ भी कंसेप्ट नहीं है। वाई के अंदर जो एट्रीब्यूट है वो एक्स से होने चाहिए तो आपकी ट्रिवियल होगी, नहीं तो ट्रिवियल नहीं होगी, ठीक है। अब देखो एग्जांपल ले रहा हूं, एस I D determine कर रही है एस I D, क्या वाई का एट्रीब्यूट एक्स से बिलोंग कर रहा है? बिल्कुल बिलोंग कर रहा है भाई, एस I D determine कर रही है एस I D. और ध्यान रखना कोई भी एट्रीब्यूट, कोई भी एट्रीब्यूट स्वयं को हमेशा डिटरमाइन करता है, तो ये तो आपका ऑलवेज वैलिड केस हो गया। कोई भी एट्रीब्यूट स्वयं को हमेशा डिटरमाइन करता है, ऑलवेज वैलिड है, हमेशा के लिए वैलिड है। एस I D determine कर रही है एस I D को, ऑलवेज वैलिड। दूसरा कह रहा है S I D plus S name determine कर रहा है एस नेम को, क्या एस नेम, क्या एस नेम यहां से बिलोंग कर रहे हैं क्या? बिल्कुल बिलोंग कर रहा है एस I D और एस नेम, ये रहा एस नेम। तो ध्यान रखना जो एस नेम है जो यहाँ पे देखो, यहाँ पे जो एट्रीब्यूट है वो हमेशा किससे बिलोंग करना चाहिए, आपके राइट हैंड साइड एट्रीब्यूट से, सॉरी लेफ्ट हैंड साइड एट्रीब्यूट से बिलोंग करना चाहिए, तो आपकी वैलिड आपकी ट्रिवियल एफडी होगी, नहीं तो नहीं होगी। तीसरा मैं कह रहा हूं S I D plus S S name determine कर रहा है एज को, क्या एज यहां से बिलोंग कर रही है क्या? अच्छा एज क्या यहाँ यहाँ पे है, right hand side left hand side में है क्या एज? देखो राइट हैंड साइड का जो एट्रीब्यूट है वो लेफ्ट हैंड साइड में प्रेजेंट होना जरूरी है, क्या है क्या? नहीं है, तो मैं कहूंगा ये आपका वैलिड एफडी, ये आपका वैलिड ट्रिवियल एफडी नहीं है। तो आपको नॉर्मल यहाँ पे क्वेश्चन ये पूछ सकता है कि आपके ट्रिवियल एफडी आपसे निकलवा सकता है, ठीक है, ये क्वेश्चन भी आपसे पूछ सकता है। तो अगर इस टाइप से, इस टाइप का क्वेश्चन आपसे पूछे तो आपको ध्यान रखना है कि जो आपकी ट्रिवियल एफडी होती है वो आपकी क्या होती है कि अगर x और y किसी रिलेशन R के एट्रीब्यूट है तो x हमेशा सुपरसेट होगा y का, इसका मतलब है कि y हमेशा सबसेट होगा x का, इसका मतलब है कि y के अंदर जो एट्रीब्यूट होंगे वो हमेशा x से बिलोंग करने चाहिए, इसके अलावा y के अंदर कोई एट्रीब्यूट नहीं होना चाहिए, सिर्फ और सिर्फ ऐसे एट्रीब्यूट होने चाहिए x के अंदर मौजूद है, इसके अलावा कोई एक्स्ट्रा एट्रीब्यूट नहीं होना चाहिए, तो ही वो, तभी वो क्या होगा, ट्रिवियल होगा। नेक्स्ट कंसेप्ट समझो, देखो देखो नेक्स्ट कंसेप्ट यहां पे समझो, देखो देखो नेक्स्ट कंसेप्ट यार है नॉन ट्रिवियल एफडी। देखो नॉन ट्रिवियल एफडी क्या होती है, देखो समझो, देखो नॉन ट्रिवियल एफडी कहती है एक्स और वाई, एक्स और वाई दो एट्रीब्यूट है किसी रिलेशन आर के, ठीक है, वो नॉन ट्रिवियल होंगे कब होंगे, जब एक्स और वाई के बीच में जब मैं जब मैं इंटरसेक्शन करूंगा तो उसका रिजल्ट फाई आना चाहिए। इसका मतलब है एक्स और वाई के बीच में कोई भी कॉमन एट्रीब्यूट नहीं होना चाहिए, इसका मतलब है एक्स और वाई के बीच का इंटरसेक्शन करने पर फाई रिजल्ट आना चाहिए, तो आपका क्या हो जाएगा, नॉन ट्रिवियल बन जाएगा। अब देखो मैं कह रहा हूं कि एस आई डी डिटरमाइन कर रही है एस नेम का, अब ये एक्स है, ये एक्स है, ये वाई है, एक्स है वाई है, इनके बीच का इंटर इनके बीच का इंटरसेक्शन करके देखो क्या रिजल्ट आएगा, फाई आएगा। तो क्या वैलिड है इनवैलिड है? बिल्कुल वैलिड है भाई। क्या वैलिड है इनवैलिड है? बिल्कुल वैलिड है। दूसरा मैं कह रहा हूं एस आई डी और एस नेम डिटरमाइन किस कर रहे हैं, एज को, ये एक्स है, ये दोनों क्या एक्स है और ये वाई है, इनके बीच का इंटरसेक्शन कर दिया, क्या आ गया, फाई आ गया, क्या आ गया, फाई आ गया। क्या वैलिड है? बिल्कुल वैलिड है। क्या वैलिड है? बिल्कुल। अच्छा तीसरा एग्जांपल देखो, तीसरा यहां पे मैं कह रहा हूं, देखो यहां पे मैं कह रहा हूं S I D plus S name, S I D plus S name determine किसको कर रहा है, एस I D determine कर रहा है। क्या वैलिड होगा क्या? नहीं होगा। क्यों? देखो समझो, क्या वैलिड होगा? नहीं होगा। क्यों? क्योंकि एस I D यहां पे और यहां पे क्या है, कॉमन है, तो क्या हो जाएगा, ये इनवैलिड हो जाएगा। क्या हो जाएगा? इनवैलिड हो जाएगा। तो आपको ध्यान रखना है आपके नॉन ट्रिवियल क्या होती है, एक्स और वाई के बीच में कोई भी कॉमन एट्रीब्यूट नहीं होना चाहिए, ये आपकी क्या कहलाती है, नॉन ट्रिवियल कहलाती है। कंसेप्ट पे फोकस करो, डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट कंसेप्ट से बाहर कोई क्वेश्चन नहीं बनेगा। एमसीक्यू आपके सभी सोल्व हो जाएंगे, एमसीक्यू टेन से मतलब सारी एमसीक्यू सोल्व हो जाएंगी। कंसेप्ट पे फोकस कर लो बस, कंसेप्ट से बाहर कोई क्वेश्चन नहीं बनता है।
अच्छा, तीसरा आता है सेमी ट्रिवियल एफडी। देखो सेमी ट्रिवियल एफडी समझो, देखो तीसरा कह रहा है सेमी ट्रिवियल एफडी। देखो सेमी ट्रिवियल एफडी क्या होती है, आपकी ट्रिवियल और नॉन ट्रिवियल दोनों से मिलकर बनती है। जो आपकी ट्रिवियल एफडी है और नॉन ट्रिवियल एफडी है दोनों से मिलकर बनती है सेमी नॉन ट्रिवियल एफडी। अच्छा अब देखो, अब यहाँ पे देखो नॉर्मल अगर मैं इसके कंसेप्ट बात करूं तो कह रहा है एक्स और वाई दो एट्रीब्यूट है किसी रिलेशन are के, वो सेमी ट्रिवियल तब होंगे जब एक्स सुपरसेट नहीं होगा किसका, वाई का। अब देखो, अब एक नॉर्मल एग्जांपल समझते हैं कि भाई यहाँ पे दोनों कैसे होते हैं। देखो S I D plus S name determine क्या कर रहे हैं, S I D plus age को। देखो S I D plus S name determine किस कर रहे हैं, एस I D plus age को, ठीक है। अब देखो, अब यहाँ पे मैं कह रहा हूं, देखो यहाँ पे इसको स्प्लिट कर रहा हूं, आगे आपको रूल बताऊंगा, इसको रूल होता है स्प्लिट करने का। तो देखो इस साइड के, देखो राइट हैंड साइड के जो आपके एट्रीब्यूट्स होते हैं उसको मैं स्प्लिट कर सकता हूं। अच्छा अब मैंने क्या कर रहा है, एस I D और एस नेम को मैं कह रहा हूं कि S I D S name determine किस कर रहे हैं, एस I D को। तो ये पहला तो बन गया ट्रिवियल, देखो ये तो ट्रिवियल बन गया, आपके सामने ट्रिवियल बन रहा है, ठीक है। अच्छा दूसरा मैं कह रहा हूं एस I D और एस नेम डिटरमाइन किस कर रहे हैं, एज को, ये क्या बन गया, नॉन ट्रिवियल। देखो ये दोनों आपके, आपके ट्रिवियल और नॉन ट्रिवियल के कॉम्बिनेशन से आपकी क्या बनी है, और ये आपका क्या बन गया, ये बन गया आपका सेमी नॉन ट्रिवियल। ये क्या बन गया आपका सेमी ट्रिवियल, है ना, सेमी नॉन ट्रिवियल या सेमी ट्रिवियल। तो ध्यान रखना जो आपकी सेमी ट्रिवियल होगी उसके अंदर आपको ट्रिवियल और नॉन ट्रिवियल दोनों का कंसेप्ट मिलेगा, वो आपकी क्या होती है, सेमी ट्रिवियल। आपको सिर्फ इतना सा एक इसका सबसे इजी कंसेप्ट बताता हूं कि आपको सिर्फ चेक करना है ट्रिवियल और नॉन ट्रिवियल। अगर ट्रिवियल और नॉन ट्रिवियल दोनों नहीं है ना तो आपकी डेफिनेटली सेमी नॉन ट्रिवियल है, बस इसके अलावा कोई कंसेप्ट मत चेक करो। आप दो चीज को याद रखो, ट्रिवियल नॉन ट्रिवियल, पहले ट्रिवियल चेक करो फिर नॉन ट्रिवियल चेक करो। अगर ट्रिवियल है तो ट्रिवियल पे रुक जाओ, नॉन ट्रिवियल है नॉन ट्रिवियल पे रुक जाओ, दोनों नहीं है तो डायरेक्ट टिक मार्क करो सेमी नॉन ट्रिवियल, ठीक है। इसके अलावा इसका कोई कंसेप्ट नहीं है, बहुत ईजी कंसेप्ट, आपको दो ही चीज चेक करनी है, ट्रिवियल नॉन ट्रिवियल। हम्म, देखो नेक्स्ट कंसेप्ट देखो, देखो नेक्स्ट यहां पे समझो, देखो देखो नेक्स्ट यहाँ पे आता है एम स्ट्रॉन्ग्स के आपके रूल्स आते हैं। देखो आपके एम स्ट्रॉन्ग्स के आपके रूल्स आते हैं। तो देखो एम स्ट्रॉन्ग के रूल्स आते हैं, डायरेक्टली आपके रूल्स के ऊपर क्वेश्चन पूछ लिया जाता है एग्जाम में, तो आपको पता होना चाहिए एम स्ट्रॉन्ग के कौन कौन से रूल होते हैं, कौन सा रूल क्या कहते हैं, ठीक है। डायरेक्टली आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं इस पे। तो देखो समझो यहाँ पे, देखो एम स्ट्रॉन्ग का पहला रूल कहता है रिफ्लेक्सिविटी। देखो रिफ्लेक्सिविटी रूल कहता है कि कोई भी एट्रीब्यूट स्वयं को हमेशा डिटरमाइन करता है, कोई भी एट्रीब्यूट स्वयं को हमेशा डिटरमाइन करता है, उसे क्या कहते हैं, रिफ्लेक्सिविटी। इसका मतलब कह रहा है एक्स डिटरमाइन कर रहा है एक्स को, ऑलवेज वैलिड, हमेशा वैलिड मिलेगा। क्यों? क्योंकि कोई भी एट्रीब्यूट स्वयं को हमेशा डिटरमाइन करता ही करता है, ठीक है। अगला कह रहा है ट्रांजिटिव रूल। देखो ट्रांजिटिव रूल का मतलब है कि अगर एक्स वाई को डिटरमाइन कर रहे हैं, देखो समझो अगर एक्स वाई को डिटरमाइन कर रहे हैं और वाई जेड को डिटरमाइन कर रहे हैं, तो मैं कह सकता हूं एक्स जेड को डिटरमाइन करेगा।
तो क्या कह सकता हूं, एक्स जेड को डिटरमाइन करेगा। तो ध्यान रखना अगर एक्स वाई को डिटरमाइन कर रहा है और आपके वाई जेड को डिटरमाइन कर रहा है तो मैं कह सकता हूं एक्स किसको डिटरमाइन करेगा, जेड को। इसी को लिख रखा है एक्स वाई को डिटरमाइन कर रहा है, वाई जेड को डिटरमाइन कर रहा है, तो एक्स किसको डिटरमाइन करेगा, जेड को डिटरमाइन करेगा। तो इस रूल कहते हैं ट्रांजिटिविटी रूल। अगला समझो, देखो नेक्स्ट आता है सेट ऑगमेंटेशन रूल। देखो नेक्स्ट आता है सेट ऑगमेंटेशन रूल। देखो समझो आपका सेट ऑगमेंटेशन रूल क्या होता है। देखो सेट ऑगमेंटेशन रूल कहता है अगर एक्स वाई को डिटरमाइन करता है, देखो समझो अगर एक्स वाई को डिटरमाइन करता है तो दोनों साइड मैंने कॉमन एट्रीब्यूट लगा दिया, भाई दोनों साइड कॉमन एट्रीब्यूट लगा दिया तो कोई फर्क नहीं पड़ता है। इसका मतलब कह सकता हूं एक्स जेड वाई जेड को डिटरमाइन करता है। रिसेंटली क्वेश्चन पूछा गया था DSSSB में कि आपका सेट ऑगमेंटेशन रूल क्या कहलाता है, इनमें से कौन सा सेट ऑगमेंटेशन रूल है। तो आपको ध्यान रखना अगर एक्स वाई को डिटरमाइन कर रहा है तो मैं दोनों साइड कॉमन एट्रीब्यूट लगा दूंगा, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अगला कहला है स्प्लिट रूल। देखो स्प्लिट रूल कहता है कि अगर एक्स वाई जेड को, अगर एक्स वाई जेड को डिटरमाइन कर, ध्यान रखना अगर राइट हैंड साइड में आपके एट्रीब्यूट है दो, तो मैं कह सकता हूं कि एक्स वाई को डिटरमाइन करेगा, मैं कह सकता हूं एक्स वाई को डिटरमाइन करेगा और एक्स किसको डिटरमाइन करेगा, जेड को। किसको करेगा, जेड को करेगा। तो ध्यान रखना स्प्लिट रूल का मतलब अगर एक्स वाई जेड डिटरमाइन करता है तो एक्स वाई को डिटरमाइन करेगा और एक्स किसको करेगा, जेड करेगा। अगला होता है मर्ज रूल। मर्ज रूल कहता है कि अगर एक्स वाई को डिटरमाइन करता है, एक्स वाई को डिटरमाइन करता है, एक्स जेड को डिटरमाइन करता है, तो एक्स किसको करेगा, वाई जेड को डिटरमाइन करेगा। इसका मतलब ये दोनों रूल एक दूसरे से विपरीत है, ठीक है। तो ये दोनों रूल एक दूसरे से विपरीत है। तो ध्यान रखना बहुत इजी कंसेप्ट पे रूल्स है, डायरेक्टली एग्जाम में रूल्स पे क्वेश्चन पुट होते हैं, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना, पता होना चाहिए सभी रूल्स को, डायरेक्टली एग्जाम में क्वेश्चन पे पुट भी होते हैं। हम्म देखो नेक्स्ट यहाँ पे आता है आपके एट्रीब्यूट क्लोजर। देखो बहुत अच्छा कंसेप्ट है, आपके डायरेक्टली एग्जाम में क्वेश्चन पूछ जाता है एट्रीब्यूट क्लोजर क्या होता है। देखो समझो एट्रीब्यूट क्लोजर, देखो एट्रीब्यूट क्लोजर क्या होता है, देखो समझो कंसेप्ट को। अगर एट्रीब्यूट क्लोजर की बात करूं तो इसको रिप्रेजेंट करते हैं प्लस से। देखो आपका जो भी एट्रीब्यूट है उसके ऊपर प्लस का सिंबल लगा देते हैं तो वो क्या होता है आपका एट्रीब्यूट क्लोजर बन जाता है। जिसमें मैंने क्या लगा दिया, जैसे सपोज को आपका रोल नंबर का एट्रीब्यूट क्लोजर निकालना है तो मैंने क्या कर दिया, रोल नंबर के ऊपर प्लस लगा दूंगा, तो ये तो इसका सिंबल होता है एट्रीब्यूट क्लोजर बनाने के लिए। अच्छा अब एट्रीब्यूट क्लोजर होता क्या है, देखो समझो। देखो set of attribute determine by X recovery. देखो इसका मतलब है कि एक्स के साथ हम सारे के सारे जो हमने रूल्स पढ़े हैं उन सारे रूल्स को अप्लाई करके एक्स के द्वारा कितने एट्रीब्यूट को डिटरमाइन किया जा रहा है वो आपके क्या कहलाते हैं, एट्रीब्यूट क्लोजर कहलाते हैं। इसका मतलब आप जितने भी एट्रीब्यूट डिटरमाइन कर सकते हो वो सारे के सारे एट्रीब्यूट आपको डिटरमाइन करने हैं, वो आपका क्या कहलाएगा, एट्रीब्यूट क्लोजर कहलाएगा। अब देखो यहाँ पे मैंने एक एग्जांपल से एग्जांपल थ्रू इसको समझाएं, डायरेक्ट इसको एग्जांपल थ्रू समझो क्योंकि कंसेप्ट आपका क्या है, न्यूमेरिकल कंसेप्ट है। तो देखो एग्जांपल है, आर एक रिलेशन है ए बी सी डी, चार उसके क्या है कॉलम है, तो आर एक रिलेशन है, चार उसके क्या है एट्रीब्यूट है। अब यहाँ पे कह रहा हूं मैं एफ डी आपकी दे रखी है कि ए बी को डिटरमाइन कर रहा है, बी सी को डिटरमाइन कर रहा है, सी डी को डिटरमाइन कर रहा है। अब आपसे पूछ रहा हूं कि एक का एट्रीब्यूट क्लोजर क्या होगा, तो भाई सबसे पहले यहाँ पे रूल लगाएंगे। तो देखो एक का एट्रीब्यूट क्लोजर क्या होगा, पहला रूल आता है आपका कौन सा, रिफ्लेक्सिविटी, कि कोई भी एट्रीब्यूट स्वयं को हमेशा डिटरमाइन करेगा, तो मैं कह सकता हूं ए हमेशा ए को डिटरमाइन करेगा। अब देखो उसके बाद मैं कह रहा हूं ए बी को डिटरमाइन कर रहा है, देखो ए बी को डिटरमाइन कर रहा है तो क्या लिखूंगा, बी लिखूंगा यहाँ पे। फिर मैं यहाँ पे कह रहा हूं, देखो मैं कह रहा हूं ए बी को डिटरमाइन कर रहा है, बी सी को डिटरमाइन कर रहा है, तो आपके ट्रांजिटिव रूल क्या कहता है आपका, देखो ए बी को कर रहा है, बी सी को कर रहा है, तो ए किसको करेगा, सी को करेगा, ठीक है। अब देखो समझो, देखो यहाँ पे ए सी को डिटरमाइन कर रहा है, सी डी को डिटरमाइन कर रहा है, तो ए किसको करेगा, डी को करेगा। तो ए का एट्रीब्यूट क्लोजर क्या हो जाएगा, ए बी सी डी, क्या हो जाएगा, ए बी सी डी, ठीक है। बहुत इजी कंसेप्ट एट्रीब्यूट क्लोजर निकालने का। अच्छा अब देखो मैं कह रहा हूं बी का एट्रीब्यूट क्लोजर, देखो बी का एट्रीब्यूट क्लोजर समझो, देखो बी का एट्रीब्यूट क्लोजर मतलब है कि बी पहले स्वयं को डिटरमाइन करेगा, बी किसको करेगा, स्वयं करेगा। बी सी को डिटरमाइन कर रहा है, बी किस कर रहा है, सी को। देखो बी सी को डिटरमाइन कर रहा है, सी डी को डिटरमाइन कर रहा है, तो बी किस करेगा, डी को डिटरमाइन करेगा। तो देखो आपका जो एट्रीब्यूट क्लोजर निकालने का कंसेप्ट है बहुत इजी कंसेप्ट है, ठीक है, बहुत इजी सा कंसेप्ट है, बहुत इजी कंसेप्ट आपका एट्रीब्यूट क्लोजर निकालने का। तो देखो यहाँ पे एक का एट्रीब्यूट क्लोजर क्या हो जाएगा ए बी सी डी, और बी का क्या हो जाएगा बी सी डी। बहुत इजी सा कंसेप्ट, आपको सिर्फ इतना चेक करना है, रूल अप्लाई करने हैं और आपको चेक करना है कौन सा एट्रीब्यूट क्लोजर, मतलब कितने एट्रीब्यूट उसके द्वारा डिटरमाइन हो रहे हैं, ठीक है। देखो नेक्स्ट समझो, देखो यहाँ पे देखो नेक्स्ट आ रहा है कैंडिडेट की। देखो कैंडिडेट की हमने पहले पढ़ लिया, लेकिन अब यहाँ पे पढ़ेंगे कि एट्रीब्यूट क्लोजर की सहायता से कैंडिडेट की कैसे निकालते हैं। तो देखो कैंडिडेट की होती क्या आपकी, आपकी minimum super key is a candidate key. ध्यान रखना आपकी मिनिमम सुपर की क्या, क्या कहलाती है, आपकी कैंडिडेट की कहलाती है, ठीक है। इसका मतलब है कि मैं कह रहा हूं एक्स, देखो यहाँ पे समझो, यहाँ पे डेफिनेशन समझो, देखो बहुत इंपॉर्टेंट डेफिनेशन। मैं कह रहा हूं एक्स, इसका मतलब कोई एट्रीब्यूट एक्स है वो आपकी क्या है, कैंडिडेट की है। इसका मतलब मैं कह रहा हूं कोई देखो रिलेशन का मतलब यहाँ पे होता है टेबल, टेबल रिलेशन एक ही बात होती है ना आपका, ठीक है। मैं कह रहा हूं किसी टेबल आर के अंदर आपका एक, आपका एक एट्रीब्यूट है एक्स, वो कैंडिडेट की है। वो कब कैंडिडेट की बनेगा उसकी डेफिनेशन समझो। वो तब बनेगा जब एक्स सबसे पहले तो क्या होगा, सुपर की होगा। एक्स सबसे पहले तो क्या होगा, सुपर की होगा। भाई सुपर की में से तो कैंडिडेट की निकालेंगे हम, तो एक्स सबसे पहले क्या होगा, सुपर की होगा, और उसके बाद क्या होगा, no proper subset of X is super key. देखो डायरेक्टली एग्जाम में क्वेश्चन पूछ जाता है कि कोई भी को, कोई कैंडिडेट की किस कंडीशन में कैंडिडेट की बनती है, तो ध्यान रखना उसका प्रॉपर सबसेट, उसका प्रॉपर सबसेट अलग से सुपर की नहीं होना चाहिए, तो क्या बन जाएगी वो, कैंडिडेट की बन जाएगी। क्या बन जाएगी, कैंडिडेट की बन जाएगी। ओके, हम्म, यहां पे क्या बन जाएगी, कैंडिडेट की बन जाएगी। ओके, देखो नेक्स्ट कंसेप्ट समझो। देखो नेक्स्ट कंसेप्ट यहाँ पे देखते हैं कि एक्चुअली आपके एग्जाम में क्वेश्चन कैसे आते हैं। देखो एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं कि आपको एक रिलेशन मिलेगा, जैसे आपको एक रिलेशन देगा, भाई आपको कह रहे हैं यहाँ पे आर एक, आर यहाँ पे एक टेबल का नाम है और ए बी सी डी आपके क्या यहाँ पे कैंडिडेट की है, ठीक है। अब आपसे पूछ, आपको कह रहे हैं कि देखो यहाँ पे A B C D attribute है, सॉरी ए बी सी डी क्या एट्रीब्यूट है, और आपको कह रहे हैं यहाँ पे देखो आपको कह रहे हैं कि एफ डी, आपको एफ डी गिवन है, ए डिटरमाइन बी को कर रहा है, बी डिटरमाइन डी को कर रहे हैं, और आपसे यहाँ पे पूछ रहे हैं कि इसकी कैंडिडेट की क्या होगी, इसकी कैंडिडेट की क्या होगी आपसे पूछ रहे हैं, ठीक है। तो जल्दी से इसकी कैंडिडेट की निकाल लीजिए, इसकी कैंडिडेट की क्या होगी। हम्म, देखो इसकी कैंडिडेट की निकालने आपको कैंडिडेट की क्या होगी, तो देखो बहुत इजी सी ट्रिक है कैंडिडेट की निकालने की कि सबसे पहले जो आपके राइट हैंड साइड के एट्रीब्यूट है उसको चेक करो। तो राइट हैंड साइड में क्या है, बी है, बी को टिक मार्क कर लो एक बार, बी को टिक मार्क कर लो। दूसरा क्या है, डी है, डी को टिक मार्क कर लो। जो राइट हैंड साइड के एट्रीब्यूट है उसको टिक मार्क कर लो। उसके बाद जो एट्रीब्यूट बच गए ना, उसके बाद जो एट्रीब्यूट बच गए, कौन सा बच गया, ए बी बच गया। क्या चेक करो ए बी आपके ऑप्शन में है क्या भाई, आपके चार ऑप्शन मिलेंगे आपसे, क्या चेक करो ए बी की, ए बी आपके ऑप्शन में है क्या। अगर आपको ऑप्शन मिलता है ए बी तो डायरेक्टली उस पर टिक मार्क कर देना, वो क्या बन जाएगी, कैंडिडेट की बन जाएगी। तो ए बी मिल गया तो ए बी चेक करो, ए बी से सारे एट्रीब्यूट डिटरमाइन हो रहे हैं क्या, तो ए बी से ध्यान रखना ए बी स्वयं तो डिटरमाइन हो गया। ए बी से क्या डिटरमाइन हो रहा है, देखो ए बी से देखो, अच्छा ए, ए बी नहीं ए सी, ए बी नहीं ए सी है ना। तो देखो यहाँ पे क्या है भाई, आपके बी और डी तो टिक मार्क हो गया, तो आपका क्या बच गया, ए सी बच गया। अब देखो एसी कैंडिडेट की बन रहा है नहीं बन रहा चेक करो। देखो एसी कैंडिडेट की बन रहा है नहीं बन रहा चेक करने के लिए क्या करेंगे, सबसे पहले चेक एसी खुद को डिटरमाइन करेगा, करेगा खुद को डिटरमाइन। उसके बाद ए डिटरमाइन किस कर रहे हैं, बी को कर रहे हैं, और यहाँ पे बी डिटरमाइन किस कर रहे हैं, डी को कर रहे हैं, बी डिटरमाइन किस कर रहे हैं, डी को। क्या सभी एट्रीब्यूट डिटरमाइन हो गए? बिल्कुल हो गए। तो क्या कैंडिडेट की बन गई? बिल्कुल बन गई। ठीक है, तो आपको सिर्फ इतना सा चेक करना है कि यहाँ पे एसी के द्वारा सारे एट्रीब्यूट डिटरमाइन होने चाहिए, और अगर यहाँ पे इस ट्रिक के द्वारा सोल्व करने से अगर डायरेक्टली आपके ऑप्शन में एसी मिलता है तो एसी आप ऑप्शन वहां पे टिक मार्क करोगे। दूसरा क्वेश्चन देखो यहाँ पे, देखो अगला क्वेश्चन आता है A B C D E F, ये आपके क्या है, ये आपके यहाँ पे क्या दे रखे हैं, एट्रीब्यूट दे रखे हैं, आर रिलेशन है। अब ये कह रहे हैं कि आपके ए डिटरमाइन कर रहे हैं सी को, ई डिटरमाइन कर रहा है बी को, एफ डिटरमाइन कर रहा है ए को। आपको कैंडिडेट की निकालनी, क्या निकालनी है आपको, कैंडिडेट की। सबसे पहले ट्रिक से आप, ट्रिक से क्या है, left hand sorry right hand side के एट्रीब्यूट को क्या करो, टिक मार्क करो, सी को टिक मार्क कर दो भाई एक बार, बी को टिक मार्क करो, बी को टिक मार्क करो, ई को टिक मार्क करो, ई को टिक मार्क करो। क्या बच गया, बच क्या गया यहाँ पे, ए सी एफ। क्या ए सी एफ कैंडिडेट की बन रही है क्या, चेक करो भाई, ए सी एफ से चेक करो कैंडिडेट की बन रही है क्या। ए सी एफ स्वयं को डिटरमाइन करेगी, ए सी एफ खुद को डिटरमाइन करेगी। ए किसको कर रहा है, सी को, ऑलरेडी हो चुका। क्या देखो ए सी नहीं यहाँ पे, देखो ए सी नहीं होगा, सी तो ऑलरेडी टिक मार्क ए डी एफ क्या होगा यहाँ पे, ए सी नहीं होगा, ए डी एफ होगा। क्या होगा, ए डी और एफ होगा। सी तो टिक मार्क हो चुका है, ए डी एफ होगा। क्या ए डी एफ कैंडिडेट की बनने के चेक करो यहाँ पे, देखो ए डी एफ कैंडिडेट की बनने के लिए क्या करोगे आपके, सबसे पहले देखो चेक करो ए डी एफ स्वयं को डिटरमाइन करेगा भाई, ए डी एफ स्वयं को डिटरमाइन करेगा। उसके बाद देखो ए, ए डिटरमाइन किस कर रहे हैं, सी को कर रहे हैं, ठीक है। अच्छा उसको देखो एफ डिटरमाइन किस कर रहे हैं, ई को कर रहे हैं, एफ डिटरमाइन किस कर रहे हैं, ई कर रहे हैं, और ई डिटरमाइन किस कर रहे हैं, बी को कर रहे हैं। क्या सारे एट्रीब्यूट डिटरमाइन हो गए? बिल्कुल हो गए। क्या कैंडिडेट की बन जाएगी? बिल्कुल बन जाएगी। बहुत इजी सा कंसेप्ट है भाई कैंडिडेट की का, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन को स्किप नहीं करना है, ध्यान रखना, ऐसे क्वेश्चन देख के आपको स्किप नहीं करना है। बहुत इजी इजी क्वेश्चन होते हैं, आपकी कैंडिडेट की फाइंड आउट होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो यहाँ पे, देखो नेक्स्ट आता है नॉर्मल फॉर्म। नेक्स्ट आता है नॉर्मल फॉर्म। नॉर्मल फॉर्म का मतलब है कि अब हम क्या करेंगे, हमारे टेबल्स के अंदर, हमारे रिलेशन के अंदर जो हमारे रिडंडेंसी होती है उसको रिमूव करने का काम करता है नॉर्मल फॉर्म। अच्छा, अब देखो, अब यहाँ पे क्या होता है कि जब हम देखो ईआर मॉडल की सहायता से जब हम टेबल्स को ड्रॉ करते हैं तो उसके अंदर हमारी रिडंडेंसी मौजूद हो सकती है, जिसको हम नॉर्मल फॉर्म की सहायता से रिमूव करते हैं। अब आपके नॉर्मल फॉर्म को स्टडी कौन कौन से करने हैं, देखो समझो। एक तो first normal form, first normal form देखो आरडीबीएमएस की गाइडलाइन ये कहती है कि आपकी जो टेबल है, आपका जो रिलेशन है, रिलेशन मतलब आपकी जो टेबल है, देखो रिलेशन मतलब आपकी जो टेबल है, तो आरडीबीएमएस गाइडलाइन कहती है आपकी टेबल है जो must be present in first normal form. इसका मतलब है कि आपकी जो टेबल है वो कम से कम पहले नॉर्मल फॉर्म में तो प्रेजेंट होनी चाहिए। database की सभी टेबल हमेशा फर्स्ट नॉर्मल फॉर्म में तो प्रेजेंट होती है, बाय डिफॉल्ट नॉर्मल फॉर्म है, ठीक है। ध्यान रखना डिफॉल्ट नॉर्मल फॉर्म भी होता है। ये कैसा होता है आपका, डिफॉल्ट नॉर्मल फॉर्म भी होता है, डिफॉल्ट नॉर्मल फॉर्म भी होता है, ठीक है। अच्छा, दूसरा आता है सेकंड नॉर्मल फॉर्म। देखो सेकंड नॉर्मल फॉर्म ये कहता है कि देखो second normal form, third normal form और आपका बीसीएनएफ। बीसीएनएफ होता है बायस कोड नॉर्मल फॉर्म। ये तीनों के तीनों नॉर्मल फॉर्म कहेंगे आपके रिड्यूस करेंगे, रिड्यूस करेंगे, एलिमिनेट करेंगे किसको, रिडंडेंसी को। तो आपकी जो रिडंडेंसी मौजूद होती है उसको रिड्यूस या एलिमिनेट करने का काम कौन से नॉर्मल फॉर्म करते हैं, बाकी के तीन, सेकंड, थर्ड और बीसीएनएफ आपके ये काम करते हैं, रिडंडेंसी को रिमूव करने का या फिर एलिमिनेट करने का काम करते हैं। अच्छा, अब देखो, अब देखो नेक्स्ट कंसेप्ट देखो, आपका पहला आता है फर्स्ट नॉर्मल फॉर्म। देखो फर्स्ट नॉर्मल फॉर्म क्या होता है, देखो समझो, आपको सभी नॉर्मल फॉर्म की नॉर्मल डेफिनेशन पता होना चाहिए, डायरेक्टली एग्जाम बेस्ड क्वेश्चन आता है आपके। तो देखो होता क्या है फर्स्ट नॉर्मल फॉर्म, देखो समझो। देखो फर्स्ट नॉर्मल फॉर्म ये कहता है every attribute of table must be in single value. देखो आपके टेबल्स के सभी एट्रीब्यूट, आपकी टेबल के सभी एट्रीब्यूट, आपकी टेबल के सभी एट्रीब्यूट क्या होने चाहिए, सिंगल वैल्यू होने चाहिए। ये आपका कौन कहता है, ये आपका कहता है first normal form. First normal कहता है every attribute of table must be in single value, ठीक है। अच्छा, इसका मतलब है कि आपके टेबल्स के सारे के सारे एट्रीब्यूट आपके क्या होने चाहिए, एटॉमिक होने चाहिए। सिंगल वैल्यू का मतलब क्या होता है, एटॉमिक होता है, ठीक है। तो आपकी टेबल में सभी एट्रीब्यूट क्या होने चाहिए, एटॉमिक होने चाहिए। अच्छा, अब यहाँ पे समझो, देखो ये, ये आपकी एक टेबल है, देखो यहाँ पे एक टेबल है स्टूडेंट, देखो मैं यहाँ पे टेबल का नाम ले रहा हूँ स्टूडेंट। देखो समझो यहाँ पे स्टूडेंट टेबल ले रहा हूं, तो देखो ये जो पहली वाली टेबल है, इस टेबल के अंदर यहाँ पे देखो कि यहाँ पे एक कॉलम का नाम है सीआईडी, और ये सीआईडी कॉलम है जिसके अंदर वैल्यू है, देखो देखो इस कॉलम जैसे C, C plus plus, C plus plus Java, तो इसका मतलब यहाँ पे जो वैल्यू है इसे हम कहते हैं मल्टी वैल्यू। इसे क्या कहते हैं, मल्टी वैल्यू। तो कॉलम कैसा है, मल्टी वैल्यू एट्रीब्यूट है। तो यहाँ पे ये जो फर्स्ट जो टेबल है ये आपकी फर्स्ट नॉर्मल फॉर्म में प्रेजेंट नहीं है। अब हमें क्या करना है, इसको सिंगल वैल्यू में लेके आना है। अब मैंने क्या किया, ये जो सेकंड जो टेबल है आपकी फर्स्ट नॉर्मल फॉर्म में प्रेजेंट है, क्यों, क्योंकि यहाँ पे सारे के सारे सिंगल वैल्यू। मैंने क्या किया कि यहाँ के रिकॉर्ड को स्प्लिट कर दिया। रिकॉर्ड का मतलब क्या है कि जैसे 101 जो 101 रोल नंबर है जिसका सुनील नाम है, वो कौन सा कोर्स पढ़ रहा है, वो सी भी पढ़ रहा है और सी प्लस प्लस पढ़ रहा है। तो मैंने क्या किया भाई 101 सुनील सी पढ़ रहा है, 101 सुनील सी प्लस प्लस पढ़ रहा है, इसका मतलब रिकॉर्ड को स्प्लिट कर दिया। दूसरा मैं कह रहा हूँ 102 सोनू आपका सी प्लस प्लस पढ़ रहा है और कौन क्या पढ़ रहा है, जावा पढ़ रहा है। मैंने क्या किया 102।
सोनू आपका सी प्लस पढ़ रहा है और जावा पढ़ रहा है। मैं कह रहा हूँ 103 राहुल आपका क्या पढ़ रहा है, जावा पढ़ रहा है। इसका मतलब मैंने 103 राहुल क्या पढ़ रहा है, जावा। तो जो आपकी सेकंड टेबल है, जो आपकी ये वाली टेबल है, ये आपकी फर्स्ट नॉर्मल फॉर्म में प्रेजेंट है। तो देखो ये टेबल कितने हैं, फर्स्ट नॉर्मल फॉर्म में ये क्या है, प्रेजेंट है। जो ऊपर वाला टेबल है वो फर्स्ट नॉर्मल फॉर्म प्रेजेंट नहीं है, उसको मैंने किसमें कन्वर्ट कर दिया, फर्स्ट नॉर्मल फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया। तो देखो ये जो टेबल थी फर्स्ट नॉर्मल फॉर्म में नहीं थी, इसको मैंने कन्वर्ट किया फर्स्ट नॉर्मल फॉर्म में। तो फर्स्ट नॉर्मल फॉर्म ये कहते हैं कि टेबल्स के सभी एट्रीब्यूट आपके एटॉमिक होने चाहिए। तो यहाँ पे मैंने क्या बना दिया, एटॉमिक बना दिया आपके सारे के सारे एट्रीब्यूट, ठीक है। यहाँ पे एटॉमिक नहीं थे, यहाँ पे मल्टी वैल्यू थे, इसको मैंने यहाँ पे क्या बना दिया, एटॉमिक बना दिए। तो आपका फर्स्ट नॉर्मल फॉर्म कहता है टेबल के सभी एट्रीब्यूट क्या होना चाहिए, एटॉमिक होने चाहिए। अब देखो अब आपका नेक्स्ट आता है सेकंड नॉर्मल फॉर्म। देखो समझो यहाँ पे नेक्स्ट क्या आता है आपका, सेकंड नॉर्मल फॉर्म आता है। अब देखो सेकंड नॉर्मल फॉर्म ये कहता है कि टेबल और रिलेशन, देखो सेकंड नॉर्मल फॉर्म के लिए सबसे पहले टेबल और रिलेशन आपका किसमें प्रेजेंट होना चाहिए, फर्स्ट नॉर्मल फॉर्म में प्रेजेंट होना चाहिए। तो देखो ध्यान रखना आपको सेकंड नॉर्मल फॉर्म से पहले आपका सबसे पहले तो फर्स्ट नॉर्मल फॉर्म में प्रेजेंट होना चाहिए। अच्छा उसके बाद ये कह रहा है कि नो पार्शियल डिपेंडेंसी, इसका मतलब है कि टेबल और रिलेशन के अंदर किसी टाइप की पार्शियल डिपेंडेंसी नहीं होनी चाहिए। तो आपका सेकंड नॉर्मल फॉर्म किस पर बेस्ड होता है, डायरेक्टली एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, सेकंड नॉर्मल फॉर्म किस पर बेस्ड होता है, किस पर बेस्ड होता है, पार्शियल डिपेंडेंसी पर बेस्ड होता है। तो आपका सेकंड नॉर्मल फॉर्म ये कहता है कि आपकी टेबल और रिलेशन के अंदर किसी टाइप की पार्शियल डिपेंडेंसी मौजूद नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो आपका यहाँ पे ये है कि आपका एक तो फर्स्ट, सबसे पहले तो सेकंड नॉर्मल फॉर्म में क्या होना चाहिए, फर्स्ट नॉर्मल फॉर्म में प्रेजेंट होना चाहिए और आपकी पार्शियल डिपेंडेंसी प्रेजेंट नहीं होनी चाहिए। अब एक छोटा सा कंसेप्ट ये समझते हैं कि पार्शियल डिपेंडेंसी होती क्या है, इस कंसेप्ट को समझते हैं। देखो देखो यहाँ पे कंसेप्ट ये कह रहे हैं कि यहाँ पे एक टेबल है, देखो यहाँ पे एक टेबल गिवन है, ठीक है। इसका मतलब आपकी टेबल है जिसके अंदर मैं ये कह रहा हूँ यहाँ पे एक स्टूडेंट टेबल है, ठीक है। अब स्टूडेंट टेबल में आप एंट्री देख के मुझे चेक जल्दी से बताइए इसका कैंडिडेट की क्या होगी, इस टेबल की कैंडिडेट की क्या होगी। देखो इस टेबल की कैंडिडेट की रोल नंबर नहीं हो सकती, क्यों? क्योंकि यहाँ पे देखो टू और टू रिपीट हो गया, थ्री और थ्री रिपीट हो गया, तो रोल नंबर तो हो नहीं सकती। अच्छा नाम भी नहीं हो सकती, नाम भी यहाँ पे रिपीट हो रहे हैं, ठीक है। अच्छा कोर्स नेम भी नहीं हो सकती, कोर्स नेम भी क्या हो रहे हैं, रिपीट हो रहे हैं। इसका मतलब है कि सिंगल एट्रीब्यूट तो मेरी कैंडिडेट की बन नहीं रही। अब मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे एक से ज्यादा एट्रीब्यूट को कंबाइन करना पड़ेगा। तो मैंने क्या किया, रोल नंबर और कोर्स रोल नंबर और कोर्स नेम को दोनों को मिला के मैंने क्या बना दी, कैंडिडेट की बना दी। भाई रोल नंबर 101 DBMS पढ़ रहा है, रोल नंबर वन जीरो, रोल नंबर 1 DBMS पढ़ रहा है, रोल नंबर 2 डीएसए पढ़ रहा है, रोल नंबर 2 आपका DBMS पढ़ रहा है। तो मैंने क्या कर दिया, दोनों देखो रोल नंबर और मैंने क्या कर दिया नेम, दोनों से मिलकर मैंने क्या बना दिया, मैंने रोल नंबर और कोर्स नेम दोनों से मिलकर बना दिया, कैंडिडेट की बना दी। अब देखो अब मुझे जल्दी से बता दीजिए इसके कैंडिडेट की मैं प्राइम एट्रीब्यूट कौन कौन से। देखो थोड़ा सा लॉजिक आपको समझना है कि आपके पार्शियल डिपेंडेंसी क्या होती है, उसको उसका लॉजिक समझना है। तो यहाँ पे देखो रोल नंबर और सी नेम आपका क्या है, कैंडिडेट की है। तो आपके प्राइम एट्रीब्यूट कौन से होंगे भाई, एक तो रोल नंबर हो जाएगा, एक क्या हो जाएगा, सी नेम हो जाएगा।
और अगर मैं इस रिलेशन में एफडी की बात करूं तो यहाँ पे आपका रोल नंबर डिटरमाइन किस कर रहा है, नेम को कर रहा है। अगर मैं एफडी की बात करूं तो आपके रोल नंबर, ध्यान रखना, रोल नंबर डिटरमाइन किस कर रहा है, नेम को कर रहा है। और रोल नंबर यहाँ पे रियल में है क्या, आपका प्रॉपर सबसेट है किसका, कैंडिडेट की का। क्यों? क्योंकि कैंडिडेट की आपका रोल नंबर और सी नेम है, और इसी का प्रॉपर सबसेट क्या है, रोल नंबर है। और जब किसी भी कैंडिडेट की का प्रॉपर सबसेट जब किसी नॉन प्राइम एट्रीब्यूट को डिटरमाइन करता है तो उसे हम क्या कहते हैं, पार्शियल डिपेंडेंसी कहते हैं। उसे क्या कहते हैं, पार्शियल डिपेंडेंसी। तो देखो आपकी पार्शियल डिपेंडेंसी होती है कि जब किसी कैंडिडेट की का प्रॉपर सबसेट किसी नॉन प्राइम को डिटरमाइन करता है तो वो क्या कहलाता है आपका, पार्शियल डिपेंडेंसी कहलाता है। तो टेबल या रिलेशन के अंदर पार्शियल डिपेंडेंसी नहीं होनी चाहिए, ये आपको पता लगाना है, ठीक है। अच्छा, अब नेक्स्ट आपका क्वेश्चन कैसे, देखो पार्शियल डिपेंडेंसी का एक छोटा सा मैंने एग्जांपल यहाँ पे समझा है कि आपका एक ए बी क्या है, देखो ए बी तो यहाँ पे क्या है, कैंडिडेट की है, ए बी मैं कह रहा हूँ यहाँ पे कैंडिडेट की है, और ए मैं कह रहा हूँ आपके कैंडिडेट की का प्रॉपर सबसेट है किसका, कैंडिडेट की का, और मैं कह रहा हूँ सी यहाँ पे क्या है, नॉन प्राइम एट्रीब्यूट है। तो यहाँ पे ये जो कंसेप्ट है, यही कंसेप्ट आप क्या कहलाता है, पार्शियल डिपेंडेंसी कहलाता है। अच्छा नेक्स्ट देखो यहाँ पे, देखो नेक्स्ट आपका एग्जाम्पल आता है, देखो डायरेक्टली एग्जाम में क्वेश्चन आता है, आपसे पूछ जाता है कि यहाँ पे ये जो आपका रिलेशन है ये कौन से नॉन फॉर्म में प्रेजेंट है। आपको सबसे पहले यहाँ पे देखो आपके एग्जाम में डायरेक्टली क्वेश्चन आता है, आपसे पूछ जाता है ये रिलेशन आपके कौन से नॉन फॉर्म में प्रेजेंट, आपसे पूछा जाता है। तो जल्दी से बता दीजिए मुझे कौन से नॉन फॉर्म में प्रेजेंट है। देखो आपका रिलेशन दे रखा है R A B C D E, आपके क्या दे रखे हैं, एट्रीब्यूट दे रखे हैं, इसका मतलब क्या है, कॉलम है। अब देखो ये कह रहा है ए बी डिटरमाइन कर रहा है किसको, सी को, और डी डिटरमाइन किस कर रहा है, ई को। मुझे जल्दी से इसकी कैंडिडेट की बता दीजिए, कैंडिडेट की क्या होगी इसकी, फास्ट इसकी कैंडिडेट की फाइंड आउट करो जल्दी से। हम्म, इसकी कैंडिडेट की फाइंड आउट करनी है आपको जल्दी से, कैंडिडेट की बता दीजिए क्या होगी, व्हाट इज कैंडिडेट की इसकी। तो देखो सबसे पहले तो टिक मार्क करो, सी को टिक मार्क करो, ई को टिक मार्क करो। अच्छा क्या बच गया, ए बी और डी बच गया। ए बी डी और ए बी डी कैंडिडेट की बन जाएगा, चेक कर लो एक बार, बन रही है भाई, ए बी डी बच गया तो आपका ए बी और डी, ठीक है, ए बी सी का डिटरमाइन हो गया, सी डिटरमाइन हो गया, और डी सी का डिटरमाइन हो गया, ई हो गया, तो ए बी डी कैंडिडेट की बन रही है, बिल्कुल सही बात है। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे ए बी क्या है, देखो ए बी डी आप कैंडिडेट की बन रही है, और अगर मैं प्राइम एट्रीब्यूट की बात करूँ यहाँ पे देखो प्राइम यहाँ पे एट्रीब्यूट की बात करूँ, देखो आपको समझना है, प्राइम एट्रीब्यूट की बात करूं तो आपका क्या हो जाएगा, एक तो ए हो जाएगा, एक बी हो जाएगा, एक डी हो जाएगा। अब समझो यहाँ पे ए ए बी क्या है, यहाँ पे ए बी क्या है, प्रॉपर सबसेट है किसका है, देखो प्रॉपर सबसेट किसका है, ये कैंडिडेट की है, और यह सी क्या है, सी आपका नॉन प्राइम है, सी क्या है, नॉन प्राइम है। तो यहाँ पे ये क्या बन जाएगा, ये क्या बन जाएगा, पार्शियल डिपेंडेंसी, ये क्या बन जाएगा, पार्शियल डिपेंडेंसी। इसका मतलब ये relation second null form present नहीं है, तो हमने यहाँ पे क्या निकाल दिया, पार्शियल डिपेंडेंसी चेक कर लिया, ठीक है, ये आपकी पार्शियल डिपेंडेंसी पड़े।
एक नया, एक अच्छा कंसेप्ट है, इसमें नोट में मैंने लिख रखा है साफ साफ। देखो if all non prime attribute, देखो साफ साफ लिख रखा है if all non prime attribute are fully functionally dependent. देखो all non prime attribute are fully functionally dependent on candidate key और primary key, then no partial dependency exist. देखो ध्यान रखना, यहाँ पे कह रहे हैं कि अगर आपके सभी नॉन प्राइम एट्रीब्यूट, आपके सभी के सभी नॉन प्राइम एट्रीब्यूट अगर आपके कैंडिडेट की पे या प्राइमरी की पे डिपेंड है तो आपके कभी भी पार्शियल डिपेंडेंसी एग्जिस्ट नहीं होगी। इसका मतलब है कि डेफिनेटली रिलेशन आपका किसमें होगा, सेकंड नॉन फॉर्म में प्रेजेंट होगा। डायरेक्टली एग्जाम में क्वेश्चन दिया जाता है कि सारे के सारे नॉन की एट्रीब्यूट या नॉन प्राइम एट्रीब्यूट सारे के सारे किस पे डिपेंड है, प्राइमरी की पे डिपेंड है। इसका मतलब सारे के सारे non, non prime attribute functionally primary key पे डिपेंड है, तो आपका रिलेशन किसमें प्रेजेंट होगा, किसमें होगा, सेकंड नॉन फॉर्म में प्रेजेंट होगा। ये भी आपको ध्यान रखना है। देखो नेक्स्ट आता है थर्ड नॉन फॉर्म। देखो समझो यहाँ पे नेक्स्ट आता है आपका थर्ड नॉन फॉर्म। देखो थर्ड नॉन फॉर्म क्या होता है कि सबसे पहले तो टेबल और रिलेशन किसमें प्रेजेंट होना चाहिए, आपका सेकंड नॉन फॉर्म में प्रेजेंट होना चाहिए। टेबल और relation must be present in second null form. दूसरा क्या होना चाहिए, नो ट्रांजिटिव डिपेंडेंसी। ध्यान रखना नो ट्रांजिटिव डिपेंडेंसी। इसका मतलब है कि आपका जो थर्ड नॉन फॉर्म वो किस पर बेस्ड है, वो आपके ट्रांजिटिव डिपेंडेंसी पर बेस्ड है। इसका मतलब है कि थर्ड नॉन फॉर्म के अकॉर्डिंग आपकी ट्रांजिटिव डिपेंडेंसी प्रेजेंट नहीं होनी चाहिए। थर्ड नॉन फॉर्म किस पर बेस्ड है, ट्रांजिटिव डिपेंडेंसी पर बेस्ड है। अब देखो, अब यहाँ पे क्या होता है, एक, एक कंसेप्ट आपको और, और भी ध्यान रखना, generally database design on third null form. देखो जो आपका database होता है वो जनरली थर्ड नॉल फॉर्म पे डिजाइन किया जाता है। आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि database को कौन से नॉल फॉर्म के थ्रू बनाया जाता है, तो कौन से null form, third null form के थ्रू database को बनाया जाता है। डायरेक्टली एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है। अच्छा अब देखो, अब जो थर्ड नॉल फॉर्म बेस्ड किस पे है, वो ट्रांजिटिव डिपेंडेंसी पर बेस्ड है। ध्यान रखना एग्जाम में डायरेक्टली क्वेश्चन आता है थर्ड नॉल फॉर्म किस पर बेस्ड है, ट्रांजिटिव डिपेंडेंसी पर बेस्ड है। अच्छा थर्ड नॉल फॉर्म देखो ट्रांजिटिव डिपेंडेंसी होती क्या है, देखो समझो ट्रांजिटिव डिपेंडेंसी क्या होती है। देखो मैं एक टेबल यहाँ पे ले रहा हूँ, स्टूडेंट टेबल ले रहा हूँ, और इस टेबल में आपसे पूछ रहा हूँ कैंडिडेट की क्या है। तो देखो कैंडिडेट की यहाँ पे क्या बन जाएगी, रोल नंबर है। तो देखो यहाँ पे रोल नंबर क्या है, कैंडिडेट की है, रोल नंबर क्या यहाँ पे कैंडिडेट की है। और साथ में पूछ रहा हूँ एफडी क्या है। तो देखो एफडी एक तो क्या है कि भाई रोल नंबर डिटरमाइन करेगा स्टेट को, रोल नंबर डिटरमाइन करेगा सिटी को। एक देखो स्टेट डिटरमाइन कर रहा है सिटी को, कैसे, देखो राजस्थान जयपुर, राजस्थान जयपुर, राजस्थान जयपुर, हरियाणा रेवाड़ी, हरियाणा रेवाड़ी। तो जब देखो यहाँ पे या देखो सेम सेम वैल्यू पे यहाँ पे वैल्यू सेम आ रही है, इसका मतलब मैं कह सकता हूँ स्टेट किसको डिटरमाइन कर रहा है, सिटी को। तो देखो रोल नंबर डिटरमाइन कर रहा है स्टेट को और स्टेट डिटरमाइन कर रहा है सिटी को।
तो देखो रोल नंबर तो क्या है, कैंडिडेट की है, कैंडिडेट की डिटरमाइन कर रहा है नॉन प्राइम एट्रीब्यूट को, और आगे चल के नॉन प्राइम एट्रीब्यूट डिटरमाइन किसको कर रहा है, नॉन प्राइम को। इसी हम क्या, इसे हम क्या कहते हैं, ट्रांजिटिव डिपेंडेंस कहते हैं। इसका मतलब है कि जब एक नॉन प्राइम एट्रीब्यूट किसी दूसरे नॉन प्राइम एट्रीब्यूट को डिटरमाइन करता है तो क्या कहलाती है हमारी, ट्रांजिटिव डिपेंडेंसी कहलाती है। आपको सिर्फ इतना से ध्यान रखना है, जब एक नॉन प्राइम एट्रीब्यूट किसी दूसरे नॉन प्राइम एट्रीब्यूट डिटरमाइन करता है तो क्या कहलाती है आपकी, ट्रांजिटिव डिपेंडेंसी कहलाती है। और अगर ट्रांजिटिव डिपेंडेंसी प्रेजेंट है तो आपका relation third null form present नहीं होगा। अब देखो समझो, देखो रिलेशन आर है उसके अंदर आपको दे रखा है कि ए बी सी डी यहाँ पे चार एट्रीब्यूट है। अब देखो रिलेशन आर है, ए बी सी डी आपके चार एट्रीब्यूट है। अब यहाँ पे देखो कह रहे हैं कि आपका ए बी डिटरमाइन कर रहा है सी को और सी डिटरमाइन कर रहा है किसको, डी को। तो सबसे पहले मुझे इसकी कैंडिडेट की निकाल के बता दो, कैंडिडेट की कौन सी है। सबसे पहले कैंडिडेट की निकालो, बाकी आगे अपने आप सोल्व हो जाएगा। सबसे पहले फर्स्ट काम है कैंडिडेट की निकालना। What is candidate key? A B C D चार आपके एट्रीब्यूट हैं, ए बी डिटरमाइन कर रहा है सी को, सी डिटरमाइन कर रही को। देखो सबसे पहले सी को टिक मार्क करो, डी को टिक मार्क करो। अच्छा ए बी चेक करो, ए बी कैंडिडेट की बन रही है क्या, चेक करो भाई। ए बी किसको डिटरमाइन कर रही है, ए बी को डिटरमाइन कर रही है। ए बी किसको कर रही है आगे, सी को, सी किसको कर रही है, डी को। बिल्कुल ए बी यहाँ पे क्या बन गई, कैंडिडेट की बन गई। अब चेक करो, अब देखो, अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे कंसेप्ट समझो। देखो यहाँ पे एक ये सी है ना, ये क्या है, नॉन प्राइम है। सी क्या है, डी क्या है यहाँ पे, नॉन प्राइम है। देखो जब नॉन प्राइम एट्रीब्यूट, देखो नॉन प्राइम एट्रीब्यूट किसी नॉन प्राइम एट्रीब्यूट को डिटरमाइन करता है तो उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम कहते हैं ट्रांजिटिव डिपेंडेंसी। क्या कहते हैं, ट्रांजिटिव डिपेंडेंसी कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे एक नॉन प्राइम एट्रीब्यूट किसी दूसरे नॉन प्राइम एट्रीब्यूट डिटरमाइन कर रहा है और यही कंसेप्ट आप क्या रहता है, ट्रांजिटिव डिपेंडेंस कहलाता है। और आपका ये relation third null form present नहीं है, टिक मार्क कर देना, आपके relation third null form present नहीं है। अच्छा अब यहाँ पे नेक्स्ट आता है कंसेप्ट आपका बायस कोड नॉन फॉर्म। देखो बीसीएनएफ क्या कहते हैं, बीसीएनएफ ये कहते हैं कि टेबल और रिलेशन सबसे पहले तो आपके थर्ड नॉन फॉर्म में प्रेजेंट होना चाहिए। तो सबसे पहले तो आपको ये चेक करना है कि जो टेबल और रिलेशन है वो थर्ड नॉन फॉर्म में प्रेजेंट है। उसके बाद ये कह रहे हैं कि लेफ्ट हैंड साइड, देखो left hand side of every FD, प्रत्येक एफडी का लेफ्ट हैंड साइड क्या होना चाहिए, या तो सुपर की होना चाहिए या कैंडिडेट की होना चाहिए। इसका मतलब अगर मैं यहाँ पे एक रिलेशन की बात करूं तो डायरेक्टली इसको एग्जांपल समझते हैं। देखो देखो एग्जांपल समझते हैं, ए डिटरमाइन कर रहा है बी, बी डिटरमाइन कर रहा है सी, सी डिटरमाइन कर रहा है डी, डी डिटरमाइन कर रहा है ए। अब सबसे पहले मुझे इसकी कैंडिडेट की बता दीजिए। तो देखो सबसे पहले अगर मैं टिक मार्क करूंगा तो आपका बी भी टिक मार्क हो जाएगा, सी भी हो जाएगा, डी भी हो जाएगा और आपका ए भी हो जाएगा। जब सारे एक साथ टिक मार्क हो जाए तो आपको एक एक एट्रीब्यूट लेना है और उसको कैंडिडेट की के रूप में चेक करना है या नहीं है। तो मैंने ए कैंडिडेट ए को लिया, अब मैं कह रहा हूँ ए एक को डिटरमाइन कर रहा है, ए बी को कर रहा है, बी सी को कर रहा है, सी डी को कर रहा है। ए हो गया कैंडिडेट की। मैंने बी को लिया, बी भी क्या हो गया, बी को कर रहा है, सी को कर रहा है, डी को कर रहा है, ए को कर रहा है, बी भी हो गया। फिर मैंने सी लिया, सी किस कर रहा है, सी को कर रहा है, डी को कर रहा है, ए को कर रहा है, बी को कर रहा है, सी भी हो गया। फिर मैं कह रहा हूँ डी को ले रहा हूँ, डी किस कर रहा है, देखो डी स्वयं को कर रहा है, फिर डी एक को कर रहा है, ए बी को कर रहा है और बी सी को कर रहा है। अब देखो सारे के सारे एट्रीब्यूट, देखो आपको चेक करना है कि आपके लेफ्ट हैंड साइड के सभी एट्रीब्यूट क्या सुपर की या प्राइमरी की बन रहे हैं। तो देखो ए बी कैंडिडेट की बन गया, बीबी कैंडिडेट की बन गया, सीबी कैंडिडेट की बन गया और डीबी कैंडिडेट की बन गया। ये भी देखो ये भी कैंडिडेट की बन गया, ये भी कैंडिडेट की बन गया, ये भी कैंडिडेट की बन गया, ये भी कैंडिडेट की बन गया। इसका मतलब ये रिलेशन किसमें प्रेजेंट है, बीसीएनएफ में प्रेजेंट है। अब आपको देखो यहाँ पे नेक्स्ट आपका कंसेप्ट आता है कि आपके रिलेशनशिप क्या होती है, आपके रिलेशनशिप क्या होती है। बहुत बार एग्जाम में इस पे क्वेश्चन पूछा जाता है कि आपके जो सारे के सारे जो आपके नॉर्मल फॉर्म है उनके बीच की रिलेशनशिप क्या होती है। ये आपका बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, इनके बीच की रिलेशनशिप क्या होती है। तो देखो ध्यान रखना आपका बीसीएनएफ होता है, देखो जो बीसीएनएफ होता है वो आपका थर्ड नॉर्मल फॉर्म भी होता है, वो आपका सेकंड भी होता है, वो आपका फर्स्ट भी होता है। जो आपका थर्ड नॉर्मल फॉर्म होता है वो आपका सेकंड भी होता है, वो आपका फर्स्ट भी होता है। जो आपका सेकंड होता है वो आपका फर्स्ट भी होता है। तो ये इनके बीच के रिलेशनशिप है। एक बीसीएनएफ होता है वो हमेशा थर्ड नॉर्मल फॉर्म भी होता है, हमेशा सेकंड भी होता है, हमेशा फर्स्ट भी होता है, ठीक है। जो थर्ड नॉर्मल फॉर्म होता है वो आपका सेकंड भी होता है, वो आपका फर्स्ट भी होता है, और जो फर्स्ट सेकंड होता है वो आपका फर्स्ट भी होता है। अच्छा, ये तो इनके बीच का रिलेशनशिप है। सेकंड आपका आता है कॉमन टेबल मैंने बनाई है, अगर आपको वो समझ में नहीं भी आए तो आपको डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट इस टेबल को जरूर समझना है, क्योंकि आपका क्वेश्चन यहां से फंस जाएगा, ठीक है। आपके लेवल के लिए टेबल बहुत इंपॉर्टेंट है। डेफिनेटली अगर नॉर्मल फॉर्म पे आप क्वेश्चन आएगा तो यहां से डेफिनेटली इस टेबल से वो क्वेश्चन फंसेगा, ठीक है। अब देखो, अब यहां पे समझो, देखो टेबल क्या कह रही है। टेबल ये कह रही है अगर फर्स्ट नॉर्मल फॉर्म की बात करें तो फर्स्ट नॉर्मल फॉर्म ये कहते हैं कि प्रत्येक attribute, every attribute of table, देखो टेबल का प्रत्येक एट्रीब्यूट आपका क्या होना चाहिए, एटॉमिक होना चाहिए, इसका मतलब सिंगल वैल्यू होना चाहिए, ठीक है। मैंने सारे के सारे नॉर्मल फॉर्म का समराइज किया है कि टेबल के प्रत्येक एट्रीब्यूट, टेबल के सभी एट्रीब्यूट आपके क्या होने चाहिए, आपके टेबल मौजूद सारे के सारे एट्रीब्यूट सिंगल वैल्यू होने चाहिए। क्या कहलाता है, फर्स्ट नॉर्मल फॉर्म। देखो सेकंड नॉर्मल फॉर्म ही कहता है सबसे पहले तो वो फर्स्ट नॉर्मल फॉर्म में होना चाहिए, सबसे पहले पहली कंडीशन तो फर्स्ट नॉर्मल फॉर्म में होना चाहिए। दूसरी कंडीशन नो पार्शियल डिपेंडेंसी, इसका मतलब पार्शियल डिपेंडेंसी नहीं होनी चाहिए। इसका मतलब सेकंड नॉर्मल फॉर्म किस पर बेस्ड है, पार्शियल डिपेंडेंसी। अब पार्शियल डिपेंडेंसी क्या होती है, जब अल्फा डिटरमाइन कर रहे हैं बीटा को, अल्फा प्राइम है और बीटा नॉन प्राइम है, और अल्फा क्या है, प्रॉपर सबसेट है किसका, प्रॉपर सबसेट किसका, कैंडिडेट की का, तो इसको क्या कहते हैं, पार्शियल डिपेंडेंस कहते हैं। ये नहीं होनी चाहिए। तीसरा नॉर्मल फॉर्म में कहते हैं कि सबसे पहले तो आपके दूसरे नॉर्मल फॉर्म में प्रेजेंट होना चाहिए, उसके बाद आपके किसी टाइप की ट्रांजिटिव डिपेंडेंसी नहीं होनी चाहिए। क्या नहीं होनी चाहिए, ट्रांजिटिव डिपेंडेंसी नहीं होनी चाहिए। इसका मतलब जब अल्फा डिटरमाइन बीटा करेगा तो अल्फा आपका नॉन प्राइम है, बीटा भी आपका क्या है, नॉन प्राइम है। इसे क्या कहते हैं, इसे कहते हैं ट्रांजिटिव डिपेंडेंसी। तो ध्यान रखना थर्ड नॉर्मल फॉर्म आपका किस पर बेस्ड है, ट्रांजिटिव डिपेंडेंसी पर बेस्ड है। अगला आता है बीसीएनएफ। बीसीएनएफ ये कहते हैं कि सबसे पहले तो थर्ड नॉर्मल फॉर्म में होना चाहिए, उसके बाद आपका अल्फा है ना, प्रत्येक लेफ्ट हैंड साइड का एट्रीब्यूट, देखो every left hand side attribute क्या होना चाहिए आपका, सुपर की होना चाहिए या फिर क्या होना चाहिए, कैंडिडेट की होना चाहिए। तो देखो यहां पे आपको ये टेबल आपको डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट आपको अच्छे से करके जाननी है। ओके, एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए, बहुत अच्छी टेबल है, बहुत शानदार कंसेप्ट है।
देखो नेक्स्ट आता है यहाँ पे, देखो यहाँ पे आपके database का कोर कंसेप्ट क्लियर होता है। इसका मतलब हमने database का कोर कंसेप्ट सारा क्लियर कर लिया। तो ध्यान रखना database के अंदर मैंने आपको कोर कंसेप्ट के सारे कंसेप्ट यहाँ पे आपको रिवाइज करवा दिए, ठीक है। अब आप अब देखते हैं नेक्स्ट, अब स्विच करते हैं हम कि यहाँ पे एक एसक्यूएल का कंसेप्ट आता है, लेकिन एसक्यूएल से पहले यहाँ पे हम रिलेशनल अलजेब्रा के बारे में थोड़ा सा पढ़ेंगे कि रिलेशनल अलजेब्रा क्या होती है, उसके बाद आपका एसक्यूएल कंसेप्ट आता है। देखो एसक्यूएल आपका बहुत ईजी कंसेप्ट है, एसक्यूएल में आपके एक भी नंबर नहीं कटने चाहिए, ठीक है। अब देखो रिलेशनल अलजेब्रा की बात करूं तो एसक्यूएल से पहले देखो रिलेशनल अलजेब्रा पढ़ते हैं। तो देखो रिलेशनल अलजेब्रा क्या होता है, देखो समझो रिलेशनल अलजेब्रा को डेवलप किसने किया था, डॉक्टर ई एफ कोड ने डेवलप किया था भाई। 1970 में डॉक्टर ई एफ कोड ने डेवलप किया था। इसका मतलब है कि 1970 में डॉक्टर ई एफ कोड ने कहा था कि भाई हम जो आपका रिलेशनल database है उस रिलेशनल database के साथ बातचीत करने के लिए, कम्युनिकेट करने के लिए हम मैथमेटिकल ऑपरेशन का यूज कर सकते हैं। देखो जो रिलेशनल अलजेब्रा का जो कंसेप्ट है वो बेसिकली जो बेसिक जो कंसेप्ट है कंसेप्ट यही है कि डॉक्टर ई एफ कोड ने यह बताया था सबसे पहले कि जो रिलेशनल database है जिसके अंदर आपकी टेबल्स की फॉर्म में जो डेटा मौजूद होता है उससे कम्युनिकेट करने के लिए हम मैथ के कुछ एक ऑपरेशन का यूज कर सकते हैं और उसी ऑपरेशन के बेस्ड पे यहाँ पे relational algebra concept doctor F Codd ने दिया था। अच्छा ध्यान रखना रिलेशनल अलजेब्रा आपकी एक प्रोसीजर लैंग्वेज होती है। ध्यान रखना एग्जाम में बहुत बार क्वेश्चन पूछ जाता है कि रिलेशनल अलजेब्रा आपकी एक प्रोसीजर लैंग्वेज होती है। कैसी होती है? प्रोसीजर लैंग्वेज होती है। जिस टाइप से आपकी सी होती है ना उसी टाइप से देखो प्रोसीजर लैंग्वेज मतलब है कि हमें क्या करना है। देखो व्हाट टू डू और हाउ टू डू, क्या करना है और कैसे करना है, दोनों चीज को हमें डिफाइन करना होता है। तो रिलेशनल अलजेब्रा क्या आपकी एक प्रोसीजर लैंग्वेज है। अच्छा दूसरा क्या है कि रिलेशनल अलजेब्रा को फॉर्मल क्यूरी लैंग्वेज भी कहते हैं। कैसी लैंग्वेज कहते हैं? फॉर्मल क्यूरी लैंग्वेज भी कहते हैं। अच्छा और ध्यान रखना आपको जितनी भी आपकी एसक्यूएल की कमांड है, जो आपकी एसक्यूएल कमांड है सारी की सारी एसक्यूएल कमांड किस पर बेस्ड है? रिलेशनल अलजेब्रा पर बेस्ड है, ठीक है। तो रिलेशनल अलजेब्रा क्या है? एक आपकी प्रोसीजर लैंग्वेज है, उसको फॉर्मल क्यूरी लैंग्वेज कहते हैं और सभी आपकी एसक्यूएल कमांड रिलेशनल अलजेब्रा पर बेस्ड होती है। अब देखो देखो नेक्स्ट आता है कि आपको रिलेशनल अलजेब्रा के ऑपरेशन कौन कौन से होते हैं। देखो अगर मैं रिलेशनल अलजेब्रा के मैथमेटिकल ऑपरेशन बात करूं तो रिलेशनल अलजेब्रा कौन कौन से ऑपरेशन को फॉलो करती है। तो देखो पहला आता है पाई। देखो पाई का मतलब होता है यहाँ पे जो आपका प्रोजेक्शन होता है, जो पाई होता है उसके द्वारा प्रोजेक्शन किया जाता है। नेक्स्ट आता है आपका सिग्मा सिलेक्शन के लिए, ठीक है। आपका देखो आपका रो नाम सुना है किसके लिए? रीनेम के लिए। फिर आता है देखो क्रॉस प्रोडक्ट के लिए, फिर आता है यूनियन, फिर आता है इंटरसेक्शन, फिर आता है डिवीजन, फिर आता है डिफरेंस। तो ये देखो कुछ ये सिंबल आपके कुछ एक ऑपरेशन है जो आपके कहां पे, जो रिलेशनल अलजेब्रा में आपके database के साथ कम्युनिकेट करने के लिए यूज किए जाते हैं। तो देखो ध्यान रखना रिलेशनल अलजेब्रा जो आपका कंसेप्ट था वो डॉक्टर ई एफ कोड ने दिया था, बाद में एसक्यूएल आपकी रिलेशनल अलजेब्रा के बेस्ड पर ही बनी थी। सिर्फ इतना सा अंतर है कि रिलेशनल अलजेब्रा के अंदर जो आपके कंसेप्ट हैं वो आपके मैथमेटिकल का बेस्ट बताए गए हैं। इन्हीं मैथमेटिकल कंसेप्ट पे, इन्हीं मैथमेटिकल ऑपरेशन को एसक्यूएल ने क्या कर दिया, सिर्फ इंग्लिश लैंग्वेज में कन्वर्ट किया है और नथिंग, कुछ भी नहीं किया एसक्यूएल में, सिर्फ इंग्लिश लैंग्वेज में कन्वर्ट किया है।
अगर मैं रिलेशनल अलजेब्रा की बात करूं तो आपका जो प्रोजेक्शन होता है, प्रोजेक्शन मतलब होता है पर्टिकुलर कॉलम को सिलेक्ट करना। प्रोजेक्शन मतलब क्या होता है? पर्टिकुलर कॉलम को सेलेक्ट करना। तो प्रोजेक्शन क्या करता है? आपके कॉलम को सेलेक्ट करता है। आपका सिलेक्शन होता है पर्टिकुलर रो को सेलेक्ट करना, पर्टिकुलर रो को सेलेक्ट करना। तो रो सेलेक्ट करने क्या होता है? आपका प्रोजेक्शन होता है। और आपका क्रॉस प्रोडक्ट का मतलब होता है कि यहाँ पे आपको क्रॉस प्रोडक्ट करना। देखो एक टेबल आपकी पी है, दूसरी टेबल आपकी क्यू है। अब आपको की पी क्रॉस प्रोडक्ट क्यू करना है, तो जो कैसे करेंगे देखो समझो। देखो यहाँ पे जो अगर मैं क्रॉस प्रोडक्ट टेबल की बात करूं तो देखो यहाँ पे सबसे पहले आपको ध्यान रखना नंबर ऑफ कॉलम। देखो इसमें नंबर ऑफ कॉलम कितने होंगे। अगर मैं नंबर ऑफ कॉलम की बात करूं, आपके जो क्रॉस प्रोडक्ट टेबल बनेगी उसमें कितने होंगे? पी के कॉलम प्लस क्यू के कॉलम। बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछ जाता है, ध्यान रखना नंबर ऑफ कॉलम पे बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछ जाता है। और नंबर ऑफ रिकॉर्ड की बात करूं, देखो नंबर ऑफ रिकॉर्ड्स की बात करूं, रिकॉर्ड्स की बात करूं तो पी के रिकॉर्ड मल्टीप्लाई किससे करना है? क्यू के रिकॉर्ड साथ करना है। तो आपके रिकॉर्ड्स तो मल्टीप्लिकेशन होते हैं जब मैं क्रॉस प्रोडक्ट करता हूं जब, और आपके कॉलम क्या होते हैं? एडिशन होते हैं। किसमें? क्रॉस प्रोडक्ट में। अब देखो समझो, देखो क्रॉस प्रोडक्ट करना है, इसका मतलब जो पहला रिकॉर्ड है इसको मल्टीप्लाई पहले इसके साथ करो फिर इसके साथ करो। तो यहाँ पे क्या करूंगा वन एक्स और किससे करूंगा ए फोर, फिर क्या करूंगा वन एक्स बी फाइव। फिर देखो फिर जो दूसरे रिकॉर्ड, दूसरे रिकॉर्ड इसको मल्टीप्लाई यहां से करो, इसको यहां से करो, तो दूसरे रिकॉर्ड क्या है टू वाई मल्टीप्लाई किससे कर रहा हूं ए फोर से। फिर दूसरे रिकॉर्ड क्या है टू वाई मल्टीप्लाई किससे कर रहा हूं बी फाइव से। तो ये आपका क्या बन जाएगा? क्रॉस प्रोडक्ट टेबल बन जाएगा। बहुत इजी सा कंसेप्ट है, आपको क्रॉस प्रोडक्ट भी आना चाहिए। तो नॉर्मल सा कंसेप्ट आपका रिलेशनल अलजेब्रा का। देखो उसके बाद आपका नेक्स्ट कंसेप्ट आता है एसक्यूएल। देखो ध्यान रखना रिले स्ट्रक्चर क्यूरी लैंग्वेज आपका बहुत इजी कंसेप्ट है। अब यहाँ पे जो एसक्यूएल है वो एक्चुअली है क्या? तो देखो एसक्यूएल आपकी एक कमांड प्रॉम्प्ट, आपकी कमांड प्रॉम्प्ट आपकी एक लैंग्वेज है जिसमें क्या होता है आपकी प्री डिफाइन यहाँ पे ऑलरेडी यहाँ पे प्री डिफाइन कंसेप्ट बनाए गए हैं, उसके कंसेप्ट के बेस्ड पे आप रिलेशनल अलजेब्रा पर रिलेशनल अलजेब्रा सॉरी आपके रिलेशनल database के साथ क्या कर सकते हो, कम्युनिकेट कर सकते हो। तो समझते हैं एसक्यूएल क्या होती है। देखो एसक्यूएल का मतलब होता है स्ट्रक्चर क्यूरी लैंग्वेज। क्या होती है? स्ट्रक्चर क्यूरी लैंग्वेज होती है। अच्छा, डेवलप किसने किया था भाई एसक्यूएल को? एसक्यूएल को डेवलप किया था आईबीएम। ध्यान रखना डेवलप्ड बाय आईबीएम। एसक्यूएल को आईबीएम ने डेवलप किया था। कब किया था? 1970 में डेवलप किया था। एसक्यूएल को आईबीएम ने 1970 में डेवलप किया था। जो आपकी एसक्यूएल होती है देखो वो आपकी देखो स्टार्टिंग में इसका नाम क्या था? सिक्वल था। एसक्यूएल का स्टार्टिंग नाम क्या था? सिक्वल था, जिसे हम क्या कहते हैं? Structure English query language. SQL में स्टार्ट एसक्यूएल का स्टार्टिंग नाम सिक्वल था, जिसका बाद में नाम चेंज करके क्या कर दिया था? एसक्यूएल कर दिया गया था। ठीक है, स्टार्टिंग नाम इसका सिक्वल था, बाद में नाम चेंज करके कर दिया था एसक्यूएल। अच्छा, एसक्यूएल क्या है? एसक्यूएल आपकी एक नॉन प्रोसीजर लैंग्वेज है। कैसी है? नॉन। देखो ध्यान रखना बहुत बार एग्जाम क्वेश्चन पूछा जाता है। एसक्यूएल आपकी क्या है? नॉन प्रोसीजर लैंग्वेज है। या मैं कह सकता हूं कि आपकी जो देखो जो एसक्यूएल है वो आपकी रिलेशनल कैलकुलस पर बेस्ड है। किस पर बेस्ड है? रिलेशनल कैलकुलस पर बेस्ड है ना, तो ध्यान रखना आपकी एसक्यूएल रिलेशनल कैलकुलस पर बेस्ड है, ठीक है। इसका मतलब ये कैसे आपकी, ये आपकी नॉन प्रोसीजर लैंग्वेज होती है। इसका मतलब है व्हाट टू डू, क्या करना है सिर्फ इतना बताना है, कैसे करना है ये हमें नहीं बताना होता है। अगली क्या है, जो एसक्यूएल है आपकी डोमेन स्पेसिफिक लैंग्वेज है। भाई डोमेन स्पेसिफिक का नाम मतलब क्या है यहाँ पे देखो, डोमेन स्पेसिफिक मतलब है कि ये फिक्स डोमेन पे काम करती है, और फिक्स डोमेन कौन सा है, रिलेशनल database. एसक्यूएल सिर्फ और सिर्फ रिलेशनल database के साथ कम्युनिकेशन करने के काम में आती है, इसके अलावा इसे कहीं भी यूज नहीं कर सकते, ठीक है। ध्यान रखना एसक्यूएल स्पेशली स्पेशली डिजाइन की गई है रिलेशनल database के साथ कम्युनिकेट करने के लिए, इसके अलावा इसे कहीं यूज नहीं कर सकते, इसलिए इसे कहते हैं डोमेन स्पेसिफिक लैंग्वेज। और एसक्यूएल क्या आपकी केस इनसेंसिटिव लैंग्वेज है। कैसी लैंग्वेज है, केस इनसेंसिटिव। ध्यान रखना केस इनसेंसिटिव लैंग्वेज है, कौन सी, एसक्यूएल। तो ये एसक्यूएल का आपका बेसिक कंसेप्ट है कि एसक्यूएल आपकी क्या होती है। देखो नेक्स्ट समझो, देखो देखो नेक्स्ट आपका आता है एसक्यूएल की आपकी कमांड्स है उसको किन कैसे कैटेगराइज किया जाता है। डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट आपका एक क्वेश्चन एग्जाम में यहां से आने वाला है, ठीक है। हंड्रेड परसेंट आपका एक क्वेश्चन यहां से आने वाला है एग्जाम में। ये जो टेबल है इससे एक क्वेश्चन आपका डेफिनेटली आने वाला है। अब देखो समझो यहाँ पे क्या होता है। देखो जो एसक्यूएल की कमांड है उसको कैटेगराइज कैसे करते हैं, तो देखो यहाँ पे एसक्यूएल कमांड कैटेगराइज की बात करूं तो देखो एक तो होता है डीडीएल, डीडीएल मतलब डेटा डेफिनेशन लैंग्वेज, एक होता है डीएमएल, डीएमएल होता है डेटा मैनिपुलेशन लैंग्वेज, एक होता है डीसीएल डेटा कंट्रोल लैंग्वेज, एक होता है टीसीएल ट्रांजैक्शन कंट्रोल लैंग्वेज। तो एसक्यूएल की आपकी जितनी भी कमांड होती है उसको आपको इस टाइप से कैटेगराइज करते हैं, ठीक है। अगर मैं कैटेगराइज की बात करूं तो देखो समझो यहाँ पे डीडीएल का मतलब होता है डेटा डेफिनेशन लैंग्वेज। देखो डेटा डेफिनेशन लैंग्वेज, ठीक है। अच्छा डेटा डेफिनेशन लैंग्वेज में क्या होता है, आपकी कमांड की बात करें तो देखो डीडीएल काम किसके आती है, डीडीएल काम आती है आपके स्ट्रक्चर को डिजाइन करने में। किसके काम आती है, स्ट्रक्चर। देखो आपका स्ट्रक्चर बनाने में, स्ट्रक्चर डिजाइन करने के काम आती है। इसका मतलब क्या करेगी, देखो स्ट्रक्चर मतलब आपकी क्या बनेगी, स्कीमा। देखो स्कीमा बनाती है आपकी, क्या बनाती है, इसकी स्ट्रक्चर। अब आपका आरडी रिलेशनल database की बात करूं तो रिलेशनल database का स्ट्रक्चर क्या होता है भाई, टेबल्स। क्या होता है, टेबल। तो देखो ध्यान रखना आपके डायरेक्टली एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है स्ट्रक्चर डिजाइन करने के लिए कौन सी लैंग्वेज का यूज किया जाता है, कौन सी का, डीडीएल का। स्ट्रक्चर या स्कीमा को डिजाइन करने किसका यूज किया जाता है, डीडीएल का यूज किया जाता है, ठीक है। अच्छा अब देखो अब यहाँ पे क्या है, अब आपका क्या है क्रिएट। देखो अब यहाँ पे समझो अगर कमांड की बात करो डीडीएल के अंदर तो एक कमांड आती है, पहली कमांड आती है क्रिएट, फिर आती है अल्टर, फिर आती है ड्रॉप, फिर आती है ट्रंकेट। तो देखो डीडीएल की जो कमांड होती है आपकी क्रिएट, अल्टर, ड्रॉप और ट्रंकेट आती है। अच्छा यहाँ पे जो अल्टर कमांड है उस अल्टर के साथ हम रीनेम को और मॉडिफाई को भी यूज करते हैं, ठीक है। अच्छा ध्यान रखना अल्टर किसके साथ यूज करते हैं, ओके, अल्टर किसके साथ यूज करते हैं? यहाँ पे अल्टर के साथ हम क्या यूज करते हैं? रीनेम और मॉडिफाई को भी यूज करते हैं। तो आपकी जो डीडीएल कमांड होती है कौन सी होती है? क्रिएट होती है, अल्टर होती है, ड्रॉप होती है और कौन सी होती है? ट्रंकेट होती है। आपको ध्यान रखना है क्रिएट, क्रिएट, अल्टर, ड्रॉप और ट्रंकेट आपकी डीडीएल कमांड होती है। देखो नेक्स्ट आती है डीएमएल, डेटा मैनिपुलेशन लैंग्वेज। देखो मैनिपुलेशन मतलब है कि हम डेटा के अंदर कुछ चेंज करने वाले हैं। डेटा में चेंज करने के लिए जिस लैंग्वेज को यूज किया जाता है वो कौन सी आती है आपकी? DML, data manipulation language, manipulate करेंगे। अच्छा अब देखो इससे क्या करते हैं, देखो ध्यान रखना आपकी एप्लीकेशन प्रोग्राम के साथ एग्जाम में डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जाता है, जो डीएमएल होती है उसे एप्लीकेशन प्रोग्राम के साथ भी एम्बेडेड किया जाता है। आपके किसके साथ? एप्लीकेशन प्रोग्राम के साथ भी डीएमएल को एम्बेडेड किया जाता है। ध्यान रखना, स्पेशल ध्यान रखना, डीएमएल को एप्लीकेशन प्रोग्राम के साथ एम्बेडेड किया जाता है। इसका मतलब जब आपने अधीनस्थ बोर्ड का फॉर्म फिल किया होगा तो वहां पे आपका जो डेटा जो एंटर हुआ है, इसका मतलब आपका डेटा किससे एंटर हुआ है? इंसर्ट कमांड से। तो वहां पे इंसर्ट कमांड किसकी है? डीएमएल की है। तो इसका मतलब आपके जो एप्लीकेशन प्रोग्राम था उसके साथ कौन सी कौन सी लैंग्वेज एम्बेडेड होती है? डीएमएल एम्बेडेड होती है। यह भी क्वेश्चन बनता है। कमांड कौन सी आती है? इंसर्ट, अपडेट, डिलीट और सेलेक्ट। कौन कौन सी आती है? इंसर्ट, अपडेट, डिलीट और सेलेक्ट आती है। ठीक है, अगला देखो, अगला आता है डीसीएल। डीसीएल मतलब डेटा कंट्रोल लैंग्वेज। देखो डीसीएल मतलब डेटा कंट्रोल लैंग्वेज। अब देखो डेटा कंट्रोल लैंग्वेज का मतलब है कि यहां पे हम क्या करेंगे, यहां पे हम यूजर को परमिशन देंगे database पे काम करने के लिए, और जरूरत पड़ने पर उससे परमिशन क्या लेंगे, वापस भी लेते हैं। इसका मतलब डेटा को कंट्रोल में करना में कि हमें पता लगाना है कि डेटा पे कौन काम कर सकता है। तो यहां पे आपकी कमांड आती है ग्रांट और रिवोक। कौन सी कमांड आती है? एक तो ग्रांट आती है, कौन सी आती है? रिवोक आती है। अच्छा अगला आता है TCL, transaction control language, TCL. आपकी कमांड कौन सी आती है? कमिट, रोल बैक और सेव पॉइंट। कौन सी कमांड आती है? कमिट, रोल बैक और सेव पॉइंट। ठीक है, अच्छा नेक्स्ट आते हैं कुछ कंस्ट्रेंट। देखो नेक्स्ट आपके कुछ कंस्ट्रेंट होते हैं database के। अगर मैं कंस्ट्रेंट की बात करूं, कंस्ट्रेंट तो रूल्स, database के आपके क्या होते हैं? रूल्स होते हैं, तो हम इनका भी यूज करते हैं। देखो रूल्स में आप क्या होता है, प्राइमरी की हो गया, फॉरेन की हो गया, यूनिक हो गया, नॉट नल हो गया, चेक हो गया, डिफॉल्ट हो गया, ये कुछ एक database के क्या है, रूल्स हैं। ठीक है, तो आपके देखो यहाँ पे ये जो टेबल है आपके बहुत इंपॉर्टेंट, आपको पता होना चाहिए कौन सी कमांड कौन सी लैंग्वेज से बिलोंग करती है, क्योंकि एग्जाम में डायरेक्टली इस टेबल के ऊपर बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है और मैं आपको इतना आश्वासन दिलवाता हूँ इस टेबल के ऊपर डेफिनेटली आपके एग्जाम में भी क्वेश्चन पक्का से आने वाला है। तो ये टेबल तो आपको पता ही होनी चाहिए, क्योंकि यहाँ पे मैंने सारा सारा बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया और सबको मैंने प्रॉपरली मैनेज कर रखा है। तो आपको ये टेबल एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका जल्दी से।
ओके, तो देखो नेक्स्ट हम क्या करते हैं, एक एक कमांड्स को हम देखते हैं यहाँ पे। देखो नेक्स्ट यहाँ पे क्या करते हैं, एक एक कमांड्स को देखते हैं हम। ओके ओके यहाँ पे नेक्स्ट देखो एक एक कमांड देखते हैं। देखो नेक्स्ट हमारा, हम सबसे पहले database के कुछ हमारे जो हमारे एसक्यूएल के कुछ डेटा टाइप्स हैं वो देख, यहाँ पे इंपॉर्टेंट डेटा टाइप्स के बारे में एक बार देख लेते हैं। एग्जाम में पूछ लेता है इनमें से कौन सा एसक्यूएल का डेटा टाइप है कौन सा नहीं है, और जो डेटा टाइप है आपके टेबल क्रिएट करते समय काम भी आने वाले हैं। तो देखो आपका सबसे पहले देखो बिट, मतलब बिट को स्टोर करने के लिए जहाँ पे एन क्या होता है, नंबर ऑफ यूजर के द्वारा नंबर डिक्लेयर किया जाता है, कितने नंबर आप कितने नंबर के बिट्स वैल्यू को स्टोर करना चाहते हो। दूसरा होता है बिट वेरिंग, बिट वेरिंग होता है वेरिएबल साइज का बिट, इसका मतलब इसकी साइज आपकी कम बत्ती होती है। अगला होता है करेक्ट कैर, कैर को स्टोर करना, करेक्टर को स्टोर करने के लिए आपका क्या होता है, कैर होता है यहाँ पे, जिसमें क्या होता है एन, यहाँ पे क्या होता है यूजर डिफाइंड नंबर होता है कि मुझे सपोज करो मैंने कैर ट्वेंटी लिया है, तो आगे बताऊंगा जब टेबल क्रिएट करूंगा बताऊंगा। उसको होता है वेर कैर, वेर कैर। देखो वेर कैर यहाँ पे मतलब होता है, देखो कैर और वेर कैर के बार आपको बेसिक डिफरेंस बता देता हूँ, देखो आप समझ लो, देखो नॉर्मल एक बार देखो अगर मैंने कैर, देखो मैंने कैर एन ले रखा है, अगर कैर के मैंने अंदर मैंने एन ले रखा है और यहाँ पे मैंने क्या कर दिया, देखो एग्जाम्पल इसका क्या ले लिया, मैंने एग्जाम्पल ले लिया कैर ट्वेंटी और उसके अंदर मैंने स्टोर क्या करवा दिया, मैंने स्टोर करवा दिया सिर्फ सुनील। तो देखो यहाँ पे सुनील के अंदर कितने लेटर हैं, देखो सुनील के अंदर कितने लेटर है, one two three four five, only five character हैं। तो आगे के देखो, आगे के जो यहाँ पे देखो यहाँ पे मैंने ट्वेंटी करेक्टर लिए हैं, तो आगे के जो यहाँ पे फाइव करेक्टर बाद आगे के जो फिफ्टीन करेक्टर हैं वो क्या हो जाएंगे, यहाँ पे वेस्टेज हो जाते हैं अगर मैं कैर की बात करूँ तो। दूसरा कंसेप्ट क्या आता है, देखो दूसरा कंसेप्ट यहाँ पे क्या आता है, दूसरा आता है वेर कैर का। देखो दूसरा कंसेप्ट आता है आपका वेर कैर का। अब देखो वेर कैर के अंदर मैंने ले लिया ट्वेंटी, तो वेर कैर के अंदर ट्वेंटी लेके जब यहाँ पे मैं सुनील को स्टोर करता हूँ, देखो समझो यहाँ पे जब मैं सुनील को स्टोर करता हूँ तो सुनील में कितने करेक्टर है, वन टू थ्री फोर फाइव, कितने हैं, ओनली फाइव है। तो यहाँ पे क्या होगा, देखो यहाँ पे समझो, यहाँ पे only five character use, only five char character क्या होंगे, यूज होंगे। तो ये आपका बेसिक डिफरेंस है कैर और वेर कैर का, ठीक है। कैर और वेर कैर का बेसिक डिफरेंस पता होना चाहिए। कैर में क्या होता है, आपके बाकी के स्टेज वेस्टेज हो जाते हैं, वेर कैर में आपके जितने आप यूज करते हो उतने आपके यूज होते हैं, बाकी आपके वेस्टेज नहीं होते। देखो नेक्स्ट आता है डेटा डेफिनेशन लैंग्वेज। पहली कमांड आती है आपकी, देखो पहली आपकी जाती है डेटा डेफिनेशन लैंग्वेज। और डेटा डेफिनेशन लैंग्वेज की बात करूं तो आपके क्या होता है, स्ट्रक्चर को क्रिएट करेगी। स्ट्रक्चर मतलब यहाँ पे आपका क्या करेगी, टेबल को क्रिएट करेगी, टेबल के बीच में रिलेशनशिप बनाएगी, ठीक है। टेबल में कुछ मॉडिफाई करेगी, आपके स्ट्रक्चर को क्रिएट करेगी, स्ट्रक्चर में कुछ मॉडिफाई करेगी, स्ट्रक्चर को हटाएगी। तो वो किसके थ्रू होता है, आपके डीडीएल डेटा डेफिनेशन लैंग्वेज के थ्रू किया जाता है। पहली कमांड आती है क्रिएट, पहली कमांड आती है क्रिएट। तो देखो क्रिएट के थ्रू हम सबसे पहले टेबल क्रिएट करने का सिंटैक्स समझते हैं। तो देखो टेबल क्रिएट करने का सिंटैक्स होता है, पहली कमांड लिखनी होती है क्रिएट। देखो टेबल क्रिएट करने के लिए सबसे पहले क्या लिखना पड़ता है, क्रिएट लिखना पड़ता है। Create table table name, create table table name, table name क्या लिखा, स्टूडेंट। इसका मतलब होगा कि यहाँ पे जो स्टूडेंट है टेबल का नाम बन जाएगा। उसके बाद देखो मैंने यहाँ पे क्या लगा दिया, मैंने यहाँ पे आपका ब्रैकेट से स्टार्ट किया, फिर उसके बाद मैंने पहला कॉलम का नाम लिखा रोल नंबर, उसका डेटा टाइप देखो रोल नंबर कॉलम का नाम है इंट डेटा टाइप पर प्राइमरी की कंस्टेंट लगाया मैंने, प्राइमरी की क्या लगाया कंस्टेंट, उसके बाद क्या लगाऊंगा कॉमा लगाऊंगा। फिर मैंने दूसरे दूसरे कॉलम का नाम लिखा नेम, उसका डेटा टाइप क्या लिया cat one char thirty character thirty, और यहाँ पे मैंने कंस्टेंट क्या लगा दिया नॉट नल, इसका मतलब नेम नल नहीं छोड़ सकते। फिर मैंने तीसरा ले लिया डीओबी, उसका डेटा टाइप क्या ले लिया डेट। फिर मैंने चौथा ले लिया यहाँ पे एड्रेस, उसका डेटा टाइप क्या ले लिया वेर कैर। और यहाँ पे मैंने देखो ध्यान रखना, यहाँ पे मैंने आपका जो स्टेटमेंट टर्मिनेट किया है वो किससे किया है सेमी कॉलन से, किससे किया है सेमी कॉलन से। तो आपको देखो स्पेशल ध्यान रखना है कि आपके जो एसक्यूएल के जो स्टेटमेंट होते हैं किससे टर्मिनेट होते हैं सेमी कॉलन से। देखो इसके करने से, देखो यहाँ पे ये करने से आपकी ये जो टेबल क्रिएट होकर आई है ये आपका रिजल्ट के रूप में प्राप्त होगा। तो टेबल का नाम क्या होगा यहाँ पे स्टूडेंट, ये क्या है ये आपका टेबल नेम है, ये क्या आपका टेबल का नेम है। टेबल का नाम तो क्या हो जाएगा यहाँ पे स्टूडेंट हो जाएगा। अच्छा पहला कॉलम कौन सा बनेगा रोल नंबर, दूसरा नेम, तीसरा डीओबी, चौथा एड्रेस, क्योंकि मैंने सारे के सारे कॉलम बना रखे हैं। और रोल नंबर आपने क्या बना रखा है यहाँ पे प्राइमरी की बना रखा है, क्या बना रखा है प्राइमरी की। तो आपका ये तो देखो ये टेबल क्रिएट करने का स्टेटमेंट है, इससे ये टेबल क्रिएट होगी, ठीक है। तो आपसे जनरली पूछ सकता है, आपका छोटा स्टेटमेंट देख पूछता है इनमें से कौन सा टेबल क्रिएट करने का सही सिंटैक्स है, ठीक है। तो टेबल क्रिएट कर लेंगे, क्रिएट टेबल टेबल नेम, उसके बाद कॉलम, कॉलम का डेटा टाइप, उसके बाद कॉलम पे कंस्ट्रेंट लगा सकते हैं। तो ये आपका राइट स्टेटमेंट है, पता होना चाहिए। अच्छा नेक्स्ट देखो यहाँ पे देखो नेक्स्ट आता है कि आपकी कॉपी टेबल कैसे बनाते हैं। देखो क्रिएट कॉपी टेबल, देखो कॉपी टेबल कैसे बनाते हैं। तो इसका मतलब है कि एक टेबल की सहायता से दूसरी टेबल कैसे बनाते हैं। इसका मतलब मेरे पास ऑलरेडी एक टेबल बनी हुई है, एक कोई टेबल है स्टूडेंट, उसकी मुझे कॉपी टेबल बनानी है। तो स्टेटमेंट होता है यहाँ पे क्रिएट टेबल टेबल नेम, जो आपको कॉपी टेबल बनानी है उसका नेम। तो मैंने यहाँ पे इसका नाम ले लिया स्टूडेंट कॉपी के नाम से ले लिया, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे लगाता हूं मैं एज, क्या लगाता हूं एज एक कीवर्ड होता है, तो हम यहाँ पे लगाता हूं एज एक क्लोज होता है, जिसके बाद मैं सेलेक्ट स्टार फ्रॉम स्टूडेंट। इसका मतलब है कि यहाँ पे स्टूडेंट टेबल से एक नई टेबल कौन सी बन जाएगी कॉपी, स्टूडेंट कॉपी। तो देखो ध्यान रखना एक टेबल ऑलरेडी एग्जिस्ट कर लिया, कौन सी स्टूडेंट, उससे एक नई टेबल कौन सी बन जाएगी, उससे एक नई टेबल कौन सी बन जाएगी स्टूडेंट कॉपी। देखो ध्यान रखना दोनों टेबल का खुद का फिजिकल एग्जिस्टेंस होगा, दोनों टेबल का अलग अलग अस्तित्व होगा, दोनों टेबल का स्वयं अलग अलग यहाँ पे फिजिकल एग्जिस्टेंस होगा, किसका दोनों टेबल का, ठीक है। तो आपकी क्या बन जाएगी कॉपी टेबल बन जाएगी। ये आपका स्टेटमेंट है कॉपी टेबल का। नेक्स्ट आता है व्यू, वर्चुअल टेबल। तो देखो व्यू कैसे क्रिएट करते हैं, database का बहुत अच्छा कंसेप्ट होता है। देखो समझो व्यू क्या होता है। देखो व्यू database में क्या होता है, वर्चुअल टेबल होती है। क्या होती है वर्चुअल टेबल। इसका मतलब है database में व्यू का कभी भी फिजिकल एग्जिस्टेंस नहीं होगा। खुद व्यू देखो व्यू कभी भी अस्तित्व में नहीं होता, फिजिकल एग्जिस्टेंस नहीं होता। database की सिक्योरिटी कायम रखने के लिए व्यू को क्रिएट किया जाता है, लेकिन व्यू का कभी भी फिजिकल एग्जिस्टेंस नहीं होता है। अब देखो यहां पे समझो, देखो देखो नेवर हैव फिजिकल एग्जिस्टेंस, देखो ध्यान रखना कभी भी इसका फिजिकल एग्जिस्टेंस नहीं होता है। अब व्यू क्रिएट कैसे करते हैं, देखो व्यू बनाते कैसे, समझो देखो कैसे क्रिएट करते हैं। क्रिएट view view name, create view view name. उसके बाद एज कीवर्ड लगाते हैं, उसके बाद जिस टेबल से आपको व्यू क्रिएट करना है उस टेबल का पूरा देखो, इससे देखो यहाँ पे क्या करना है, select roll number name from student. इसका मतलब मैंने क्या किया कि ऑलरेडी एक टेबल थी स्टूडेंट, उस टेबल की सहायता से मैंने स्टूडेंट व्यू नाम से क्या बना दिया, एक व्यू बना दिया। तो जो ये स्टूडेंट व्यू नाम से व्यू बनता है इसका कभी फिजिकल एग्जिस्टेंस नहीं होगा, ये हमेशा और हमेशा किसमें अपडेट करेगा, ये हमेशा मास्टर टेबल में जाकर अपडेट करेगा। कहां पे अपडेट करेगा, मास्टर टेबल में। तो देखो ध्यान रखना, व्यू का कभी भी फिजिकल एग्जिस्टेंस नहीं होता, व्यू एक वर्चुअल टेबल होती है और व्यू के द्वारा परफॉर्म किए गए ऑपरेशन हमेशा ओरिजिनल टेबल या मास्टर टेबल में अपडेट होते हैं। ठीक है, आपको ध्यान रखना, स्पेशली व्यू आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके ऊपर भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। ठीक है, अच्छा नेक्स्ट क्वेश्चन देखो यहाँ पे, देखो नेक्स्ट कंसेप्ट देखो यहाँ पे अल्टर कमांड। देखो अल्टर कमांड का आपका आता है, देखो अल्टर कमांड बहुत शानदार कंसेप्ट है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। अब देखो यूज करो, देखो अल्टर कमांड का काम होता है कि आपका जो स्ट्रक्चर है उस स्ट्रक्चर में मॉडिफाई करना अल्टर कमांड काम होता है। इसका मतलब है देखो ये आपका स्ट्रक्चर है, देखो स्ट्रक्चर मतलब आपकी टेबल हो गई और टेबल के अंदर कॉलम हो गए, ये ओनली देखो स्ट्रक्चर की बात कर रहा हूं, तो ध्यान रखना अल्टर हमेशा आपकी टेबल के स्ट्रक्चर पे काम करती है। इसका मतलब आपके स्ट्रक्चर में चेंज करती है। देखो ध्यान रखना स्ट्रक्चर को चेंज करती है, कभी भी डेटा को चेंज नहीं करेगी। किसको चेंज करेगी, स्ट्रक्चर को चेंज करेगी। देखो स्पेशली ध्यान रखना अल्टर कमांड हमेशा और हमेशा आपके स्ट्रक्चर पे काम करती है, कभी भी डेटा पे काम नहीं करती है। अब काम क्या होता है, देखो इस स्ट्रक्चर पे काम क्या कर सकते हैं। सपोज करो कि मुझे यहाँ पे सबसे पहला काम मुझे यहाँ पे क्या करना है, एक नया कॉलम ऐड करना है। क्या करना है, एक नया कॉलम ऐड करना है मोबाइल नंबर का। तो पहला काम अल्टर कमांड के अल्टर कमांड के द्वारा नया कॉलम ऐड कर सकते हैं। दूसरा काम मुझे क्या करना है, किसी पुराने कॉलम को डिलीट करना है। दूसरा काम अल्टर कमांड के द्वारा पुराने कॉलम को हटा सकते हैं। तीसरा काम कि मुझे ये जो रोल नंबर है ना, इसका पहले डेटा टाइप था इंट, अभी मुझे इसका इंट से हटा क्या करना है, इसका करना है वेरकैर। क्या करना है, वेरकैर। तीसरा काम अल्टर कमांड के द्वारा टेबल्स में आपके जो टेबल्स का जो कॉलम है उसका डेटा टाइप चेंज कर सकते हैं। ठीक है, चौथा काम है मुझे इस कॉलम का ही नाम चेंज करना है। पहले रोल नंबर था, अब मेरे को क्या करना है, अब मेरे करना है रजिस्ट्रेशन नंबर। क्या करना है, रजिस्ट्रेशन नंबर करना है। चौथा काम अल्टर कमांड के द्वारा टेबल के कॉलम का नाम चेंज कर सकते हैं। अगला देखो स्टूडेंट, अब मुझे क्या करना है, जो टेबल का नाम है उसे चेंज करना है। तो अल्टर कमांड टेबल का नाम भी चेंज कर देती है। पहले टेबल का नाम स्टूडेंट था, अब मुझे क्या करना है, स्टूडेंट इन्फो करना है, मुझे करना है स्टूडेंट इन्फो करना है। अगला यूज देखो, नेक्स्ट यूज देखो, अल्टर कमांड के द्वारा टेबल के कॉलम पर कंस्ट्रेंट लगा सकते हैं। पहले सपोज करो नेम पर कंस्ट्रेंट नहीं था, अब मैंने कंस्ट्रेंट क्या लगा दिया, नॉट नल लगा दिया। क्या लगा दिया, नॉट नल लगा दिया। और अल्टर कमांड के द्वारा बाद में कंस्ट्रेंट को हटा भी सकते हैं, बाद में कंस्ट्रेंट को हटा भी सकते हैं। तो ये सारे के सारे आपके क्या यूज हो गए, अल्टर के यूज हो गए। अब इन सब यूज को एक एक करके पढ़ते हैं कि एक्चुअली क्या है।
तो पहला यूज आता है ऐड न्यू कॉलम, पहले यूज आता है add new column. Alter command के द्वारा नया कॉलम ऐड कर सकते हैं। कंसेप्ट क्या होता है? अल्टर टेबल, देखो कंसेप्ट होता है alter table table name add. देखो alter table table name add, ध्यान रखना स्पेशली पूछा जाता है नया कॉलम ऐड करने के लिए अल्टर के साथ क्या किसका यूज करते हैं, तो अल्टर के साथ किसका यूज करते हैं? ऐड का। किसका यूज करते हैं? ऐड का। Alter table table name add column, column का नाम, देखो कॉलम मैंने कोर्स ऐड किया है और उसके बाद उसका डेटा टाइप, ठीक है। तो नए कॉलम ऐड करने के लिए अल्टर के साथ किसका यूज करोगे? ऐड का। दूसरा होता है ओल्ड कॉलम, पुराने कॉलम को ड्रॉप करना। अल्टर कमांड क्या करती है? पुराने कॉलम को ड्रॉप करती है। अब ड्रॉप के लिए स्टेटमेंट क्या होता है? अल्टर टेबल स्टूडेंट ड्रॉप। देखो यहाँ पे अल्टर के साथ किसका यूज करते हैं? ड्रॉप। तो ध्यान रखना एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है अल्टर कमांड के द्वारा टेबल से कॉलम कैसे हटाए जाते हैं, तो अल्टर के साथ क्या होता है आपका? ड्रॉप होता है। Alter table student drop column, column का नाम। तीसरा आता है change column data type, column का डेटा टाइप कैसे चेंज करते हैं, ठीक है। तो देखो जब कॉलम का डेटा टाइप चेंज करना होता है तो क्या होता है? अल्टर टेबल स्टूडेंट मॉडिफाई, आपका किसका यूज करते हैं? अल्टर के साथ मॉडिफाई का यूज करते हैं। Alter table student modify roll number, और हमने क्या कर दिया? नया डेटा टाइप जो बनाना है वो बना दिया, ठीक है। तीन यूज। देखो नेक्स्ट यूज देखो अल्टर का, देखो अल्टर का यूज, यूज होता है चेंज कॉलम नेम, आपके कॉलम का नेम चेंज करता है अल्टर। तो अल्टर क्या होता है? देखो alter table table name rename. देखो अल्टर के साथ जब कॉलम का नाम चेंज करना है तो किसका यूज करोगे? रीनेम ऑपरेशन का यूज करोगे अल्टर के साथ। देखो रीनेम, और रीनेम बाद क्या लिया? कॉलम, आपके पुराने कॉलम का नाम और आपके नए कॉलम का नाम, ठीक है। अगला देखो नेक्स्ट देखो यहाँ पे देखो नेक्स्ट है चेंज टेबल नेम, टेबल का नाम चेंज करती है, कैसे करती है? Alter table table name rename, rename to नया जो नाम डालना है उसको नया नाम डालोगे। और नेक्स्ट होता है ऐड कंस्टेंट, कंस्टेंट ऐड करती है तो क्या होता है? Alter table table name add, किसका यूज करते हो? ऐड, आपके प्राइमरी की, ये आपने कंस्टेंट ऐड कर दिया, ठीक है। देखो इस लास्ट आता है, देखो यहाँ पे आपके अल्टर के सभी, देखो यहाँ पे आपके क्या थे समझो, देखो ये आपके क्या थे? अल्टर के सभी यूज थे। तो जनरली आपसे एग्जाम में क्वेश्चन क्या पूछ जाता है? एग्जाम में क्वेश्चन ये पूछता है कि अल्टर कमांड के द्वारा टेबल के कॉलम को हटाने के लिए अल्टर के साथ किसका यूज करते हैं? तो अल्टर के साथ किसका यूज करते हैं? ड्रॉप का यूज करते हैं। अल्टर कमांड के द्वारा टेबल के कॉलम का, कॉलम का डेटा टाइप चेंज करने के लिए अल्टर के साथ किसका यूज करते हैं? किसको यूज करते हैं? मॉडिफाई का यूज करते हैं। तो ये आपके इस टाइप के कंसेप्ट पे अल्टर के ऊपर क्वेश्चन बनते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट कमांड है। अच्छा अब देखो नेक्स्ट कंसेप्ट देखो, देखो देखो नेक्स्ट कंसेप्ट देखो, नेक्स्ट कह रहे हैं ड्रॉप कमांड। देखो ड्रॉप कमांड का काम क्या होता है? देखो अगली कमांड आती है आपकी ड्रॉप कमांड। देखो ड्रॉप का काम क्या होता है? ड्रॉप क्या करती है? आपके रिमूव करती है, किसको? स्ट्रक्चर को। अब देखो आपके स्ट्रक्चर को परमानेंटली हटाने के लिए जिस कमांड का यूज करते हैं वो कौन सी होती है? ड्रॉप कमांड होती है। तो ध्यान रखना स्ट्रक्चर हटाएगी, इसका मतलब आपका डेटा रिलेशनल database स्ट्रक्चर क्या होता है? टेबल, तो आपकी टेबल को उड़ा देगी। और ध्यान रखना परमानेंट के लिए हटा देती है, वापस नहीं ला सकते।
ठीक है, तो अगर ड्रॉप की अगर मैं नॉर्मल बात करूं तो ड्रॉप कमांड के द्वारा टेबल के स्ट्रक्चर को और डेटा को, जब स्ट्रक्चर हट गया तो डेटा कहां से बचेगा भाई, जब स्ट्रक्चर आपका रिमूव होगा डेटा कहां से बचेगा, तो टेबल के स्ट्रक्चर को डेटा को परमानेंट के लिए हटा दिया जाता है। इसका मतलब है स्टेटमेंट क्या होता है, drop table table name, drop table student. इसका मतलब क्या होगा, इसका मतलब ये होगा कि सारा का सारा ये आपका डेटा प्लस स्ट्रक्चर। देखो यहां पे क्या होता है स्ट्रक्चर, यहां पे क्या होता है स्ट्रक्चर प्लस डेटा आपका सारा का सारा रिमूव हो जाता है परमानेंट के लिए। आपका क्या हो जाता है, सारा का सारा रिमूव हो जाता है परमानेंट के लिए। तो आप ध्यान रखना है, आपको जो ड्रॉप कमांड होती है वो टेबल का स्ट्रक्चर और डेटा को परमानेंट के लिए क्या कर देती है, हटा देती है। और यहाँ पे रोल बैक पॉसिबल नहीं होता है, वापस नहीं ला सकते। ठीक है, तो देखो इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, आपको फोकस करना है इस चीज पे क्योंकि एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ जाता है। अगला आता है ट्रंकेट। अब देखो समझो, ट्रंकेट जो होती है वो भी आपकी डीडीएल की कमांड होती है। अगर मैं ट्रंकेट की बात करूं तो देखो क्या करती है, रिमूव करती है रिकॉर्ड को परमानेंटली। इसका मतलब है ट्रंकेट आपके रिकॉर्ड को रिमूव करने वाली है। देखो यहां पे आपके क्या होते हैं, सभी रिकॉर्ड को एक साथ हटा दिए जाते हैं, आपके स्ट्रक्चर सेफ रहते हैं, आपका स्ट्रक्चर नहीं हटता, आपका स्ट्रक्चर क्या होता है, सेफ होता है। अब देखो एक चीज समझो, देखो देखो ये तो आपके, देखो ये तो आपका स्ट्रक्चर हो गया। देखो अगर मैं बात करूं जैसे आपका स्टूडेंट जो टेबल का नाम हो गया, जो कॉलम का नाम हो गया, देखो ये तो आपका क्या हो गया, इसको तो हम कहते हैं स्ट्रक्चर, ये तो आप क्या हो गया, स्ट्रक्चर हो गया। अच्छा उसके अलावा देखो ये आपका जो पार्ट आता है इसको हम कहते हैं एक्चुअल डेटा। ये आपका क्या हो गया, एक्चुअल डेटा, ये आपका क्या हो गया, एक्चुअल डेटा। अच्छा अब यहाँ पे काम क्या करेगी, ट्रंकेट कमांड का काम क्या है समझो भाई। ट्रंकेट कमांड क्या करेगी, आपके डेटा को परमानेंट के लिए हटा देती है। ठीक है, ध्यान रखना सिर्फ डेटा को, सिर्फ डेटा को परमानेंट के लिए हटा देती है। कौन, ट्रंकेट। तो ट्रंकेट कमांड के द्वारा डेटा परमानेंट के लिए हटा दिया जाता है। अच्छा अब समझो, देखो कमांड क्या होती है, truncate table table name. Command क्या होती है, ट्रंकेट टेबल टेबल नेम। मैंने क्या किया, ट्रंकेट टेबल स्टूडेंट। उससे क्या होगा, उससे जो स्टूडेंट टेबल का डेटा था, वो डेटा था, वो एक्चुअल डेटा था, वो एक्चुअल डेटा आपका परमानेंटली हट गया, लेकिन आपका स्ट्रक्चर सेफ रहता है। ध्यान रखना स्ट्रक्चर आपका, देखो ध्यान रखना आपका क्या होता है, स्ट्रक्चर सेफ रहता है, आपका स्ट्रक्चर क्या होता है, सेफ रहता है, और आपका जो डेटा है वो परमानेंट के लिए रिमूव हो जाता है। एक्चुअल डेटा है वो क्या हो जाता है, रिमूव हो जाता है परमानेंट के लिए। ध्यान रखना रोल बैक पॉसिबल नहीं है, रोल बैक पॉसिबल नहीं है, और आपके ट्रंकेट के साथ वेयर का यूज नहीं कर सकते, न तो रोल बैक पॉसिबल है और न यहाँ पे वेयर का यूज कर सकते। तो ना तो वेयर का यूज कर सकते हैं, ना रोल बैक पॉसिबल है। एग्जाम में बहुत बार इनके डिफरेंस पे क्वेश्चन पूछ लेता है, आपके ड्रॉप के, ट्रंकेट के और डिलीट पे डिफरेंस पे क्वेश्चन पूछ लेते हैं। तो ट्रंकेट कमांड के द्वारा आपके जो डेटा होता है, एक्चुअल डेटा होता है, उसको परमानेंट के लिए हटाया जाता है और यहाँ पे स्ट्रक्चर सेफ रहता है, रोल बैक पॉसिबल नहीं होता है। ठीक है, और साथ में वेयर का यूज भी नहीं कर सकते। अच्छा नेक्स्ट देखो यहाँ पे, देखो नेक्स्ट आता है डीएमएल। देखो डेटा मैनिपुलेशन लैंग्वेज, डीएमएल कमांड आती है डेटा मैनिपुलेशन लैंग्वेज। इसका मतलब है कुछ ना कुछ मैनिपुलेट करने वाले। मैनिपुलेट मतलब तो चेंज करना, मैनिपुलेट मतलब क्या होता है, चेंज करने वाले। हम कुछ ना कुछ यहाँ पे अब चेंज करेंगे। अब चेंज कैसे करेंगे, देखो डेटा मैनिपुलेशन लैंग्वेज समझो। देखो डेटा मैनिपुलेशन लैंग्वेज की बात करें तो यहाँ पे क्या करने वाले हैं, हम चेंज करने वाले हैं। और चेंज के लिए यहाँ पे पहली कमांड आती है आपकी इंसर्ट कमांड। पहली कौन सी आती है, इंसर्ट कमांड आती है। अब देखो इंसर्ट कमांड के आपको मैं दो स्टेटमेंट लिख रहा हूं। देखो इंसर्ट कमांड का स्टेटमेंट क्या होता है, देखो समझो। देखो insert into table name values, और वैल्यूज के अंदर मेरे को सारी वैल्यू देनी पड़ेगी क्योंकि टेबल नेम के साथ मैंने कॉलम को सेलेक्ट नहीं किया। तो देखो पहला जो स्टेटमेंट है इससे क्या होगा, आपका वैल्यू आ जाएगी 101 सुनील और 101 सुनील और 27, ये आपकी वैल्यू इंसर्ट हो जाएगी किससे, पहले से। अच्छा दूसरे क्या होगा, देखो इंसर्ट इनटू स्टूडेंट, देखो समझो इंसर्ट इनटू स्टूडेंट, साथ मैंने कॉलम को सेलेक्ट कर लिया। देखो टेबल नेम के साथ मैंने कॉलम को सेलेक्ट कर लिया, इसका मतलब अब है कि मुझे सेलेक्टेड कॉलम में वैल्यू इंसर्ट करनी पड़ेगी। तो अब यहाँ पे क्या होगा कि आपके 102 और सोनू, यहाँ पे मैंने क्या किया सेलेक्टेड कॉलम, इसका मतलब है कि यहाँ पे मैंने 102 और सोनू यहाँ पे सेलेक्टेड कॉलम में वैल्यू डाली है। अब यहाँ पे एज वैल्यू नहीं डाले तो क्या हो जाएगा, बाय डिफॉल्ट, बाय डिफॉल्ट क्या आ जाएगा, नल आ जाएगा। तो देखो आप सेलेक्ट आप दो टाइप से कर सकते हो, सॉरी इंसर्ट आप दो टाइप से कर सकते हो कि या तो आप क्या कर रहे हो, या तो आप टेबल नाम के साथ कॉलम का नाम सेलेक्ट कर रहे हो या फिर नहीं कर रहे। अगर टेबल नेम के साथ कॉलम का नाम सेलेक्ट नहीं करते हैं तो मुझे सारे के सारे कॉलम में वैल्यू इंसर्ट करनी पड़ेगी, और अगर मैं टेबल नाम के साथ कॉलम का नाम सेलेक्ट कर रहा हूं तो मुझे सेलेक्टेड कॉलम में वैल्यू इंसर्ट करनी पड़ेगी। तो ये आपका क्या होता है, इंसर्ट स्टेटमेंट होता है। क्या होता है, इंसर्ट स्टेटमेंट होता है। देखो नेक्स्ट आता है अपडेट। देखो अपडेट कमांड होती है, तो देखो समझो, देखो देखो अपडेट कमांड काम का होता है कि आपकी टेबल्स के अंदर जो डेटा होता है उन्हें अपडेट करना होता है। अब देखो अब यहाँ पे क्या है, मैंने पहला स्टेटमेंट लिखा है update student set age equal to 28 where roll number equal to 101। तो देखो यहाँ पे मैंने क्या किया, update student set age equal to 21 where roll number equal to 101। इसका मतलब है कि जिसका रोल नंबर 101 है उसकी एज 28 हो जाएगी, ठीक है। ये तो पहला स्टेटमेंट है, ये तो फर्स्ट स्टेटमेंट है। अच्छा दूसरा स्टेटमेंट लिखा है अपडेट स्टूडेंट और उसके बाद लिखा है सेट एज इक्वल टू 21। इसका मतलब मैंने यहाँ पे कंडीशन नहीं लिखी वेयर, इससे क्या होगा, यहाँ पे मैंने वेयर कंडीशन का यूज नहीं किया, इससे क्या होगा, ये दूसरा स्टेटमेंट, इससे क्या होगा बताओ। तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे आपके इस स्टेटमेंट क्या होगा, टेबल में आपका जो एज एज जो कॉलम है ना उसमें सभी एज कितनी हो जाएंगी 28, क्योंकि यहाँ पे वेयर कंडीशन मिस है। तो देखो ध्यान रखना अपडेट के साथ वेयर कंडीशन का यूज करना चाहिए। देखो होता तो ऑप्शनल है लेकिन करना चाहिए, क्यों? क्योंकि जिससे सेलेक्टेड आपके कॉलम ही, जिससे सेलेक्टेड रिकॉर्ड ही आपके क्या हो सके, अपडेट हो सके। अगर आप वेयर को यूज नहीं कर सक नहीं करते हो तो आपके टेबल के सारे के सारे कॉलम क्या हो जाएंगे, आपके जो भी आपने कॉलम यहाँ पे अपडेट किया है उसकी सभी वैल्यू अपडेट हो जाएगी, ठीक है। तो अपडेट के साथ वेयर का यूज करना चाहिए, और अगर आप वेयर का यूज नहीं करते हो तो टेबल में मौजूद जो पर्टिकुलर जो कॉलम है उस कॉलम की सारी सारी वैल्यू क्या हो जाएंगी, अपडेट हो जाएंगी। ओके, देखो नेक्स्ट कंसेप्ट समझो, डिलीट कमांड। देखो डिलीट का डिलीट कंसेप्ट समझो, देखो यहाँ पे देखो डिलीट कमांड समझो, देखो देखो डिलीट कमांड क्या होती है समझो। देखो यहाँ पे देखो डिलीट कमांड का मतलब होता है कि टेबल में मौजूद रिकॉर्ड को हटाने के लिए किसका यूज करते हैं, डिलीट कमांड यूज करते हैं। देखो यहाँ पे आता है डिलीट फ्रॉम, देखो पहला statement delete from student where roll number equal to 102। देखो ये तो पहला स्टेटमेंट है। इससे क्या होगा, इससे होगा जिसका रोल नंबर 102, देखो जिसका रोल नंबर 102 है उसका रिकॉर्ड क्या हो जाएगा, डिलीट हो जाएगा। तो देखो यहां तो क्या है कि जिसका रोल नंबर 102 है उसका रिकॉर्ड डिलीट हो जाएगा। दूसरा मैंने लिखा है डिलीट फ्रॉम स्टूडेंट, वेयर को नहीं लिखा, इससे क्या होगा, वेयर को नहीं लिखा मैंने, तो देखो डिलीट के साथ भी वेयर का यूज है तो ऑप्शनल, लेकिन नहीं लिखते हैं तो क्या होता है, नहीं लिखते हैं तो क्या होते हैं कि सभी रिकॉर्ड, यहां पे क्या होता है टेबल के सभी रिकॉर्ड, देखो all table record are remove, all table records, देखो all table records are remove, आपके सभी के सभी के सभी टेबल के रिकॉर्ड क्या हो जाएंगे, रिमूव हो जाएंगे। ठीक है, यहाँ पे आपके सारे रिकॉर्ड क्या हो जाएंगे, रिमूव हो जाएंगे। तो ध्यान रखना डिलीट के द्वारा भी मैं सारे रिकॉर्ड को रिमूव कर सकता हूं, और यहाँ पे करने के लिए क्या करूंगा, वेयर का मैंने यूज नहीं किया तो सारे रिकॉर्ड क्या हो जाएंगे, रिमूव हो जाएंगे। लेकिन यहाँ पे आपके रिमूव आपके टेम्परेरी होते हैं। कैसे रिमूव होते हैं, टेम्परेरी, इनको वापस लाया जा सकता है। देखो ध्यान रखना डिलीट के द्वारा हटाए गए रिकॉर्ड को वापस लाया जा सकता है रोल बैक के द्वारा। तो यहां पे आपने जो रिकॉर्ड हटाए हैं उनको वापस ला सकते हैं किससे, रोल बैक के द्वारा वापस ला सकते हैं। अच्छा नेक्स्ट देखो यहाँ पे, देखो नेक्स्ट आता है आपका transaction control language TCL, transaction control language. देखो समझो यहाँ पे नेक्स्ट आता है आपका ट्रांजैक्शन कंट्रोल लैंग्वेज टीसीएल। अब देखो समझो यहाँ पे कि टीसीएल क्या होती है। देखो अगर मैं कमांड की बात करूं तो पहली कमांड आती है आपकी कमिट। कमिट का काम क्या होता है भाई, कमिट का काम होता है परमानेंटली चेंज। इसका मतलब है कि आपके जो रिकॉर्ड हैं उस रिकॉर्ड को आपके जो आप जो भी आपने ऑपरेशन परफॉर्म किया है, आपने जो भी आपने डीएमएल ऑपरेशन परफॉर्म किया है उसको आपके database में परमानेंटली चेंज कर देती है कौन, कमिट। देखो ध्यान रखना एक्चुअल में आपका जो ऑपरेशन परफॉर्म होता है तो जब भी आपका सीपीयू ऑपरेशन परफॉर्म करता है तो आपका सीपीयू कैसे करता है, आपके रैम के साथ इंटर करता है। किससे, रैम के साथ इंटर करता है, जबकि आपके एक्चुअल जो database होता है उसके अंदर आपका अपडेट बाद में होता है। लेकिन जैसे आपने कमिट किया, जैसे आपने कमिट किया तो कमिट करने के बाद में आपके क्या होगा कि यहां पे आपके एक्चुअल database में आपका अपडेट हो जाएगा। कमिट से क्या होगा, एक्चुअल database में आपका क्या हो जाएगा, अपडेट हो जाएगा। अब समझो देखो कमिट का, देखो मैंने क्या किया, एक पहला देखो यहाँ पे पहला स्टेटमेंट क्या लिखा है मैंने, इंसर्ट इनटू, देखो पहला स्टेटमेंट लिखा है इंसर्ट इनटू स्टूडेंट, वैल्यूज में क्या डाला है मैंने 103 सोनू और 30। इसका मतलब मैंने पहले एक कुछ डीएमएल कमांड लिखी है, दूसरी मैंने डीएमएल कमांड लिखी है डिलीट फ्रॉम, देखो delete from student where roll number equal to 101, ये मैंने डिलीट किया है। और उसके बाद मैंने क्या लगा दिया, कमिट लगा दिया। उसके बाद मैंने क्या लगा दिया, कमिट लगा दिया। अब कमिट क्या करेगा, कमिट आपका क्या करेगा, जो भी आपके डीएमएल ऑपरेशन इसके ऊपर आपने लिखे हैं उसके सारे के सारे, देखो उसके सारे के सारे डीएमएल ऑपरेशन को आपके database में परमानेंट के लिए स्टोर कर देगा कौन, कमिट। तो आपको सिर्फ इतना ध्यान रखना है कि यहां पे database में परमानेंट के लिए स्टोर जिस कमांड से किया जाता है वो कौन सी होती है, कमिट होती है। ठीक है, कमिट कमांड के द्वारा परमानेंट के लिए स्टोर कर जाते हैं।
नेक्स्ट समझो, देखो नेक्स्ट आता है रोल बैक। देखो समझो रोल बैक कमांड क्या होती है। देखो रोल बैक कमांड क्या होती है। रोल बैक का मतलब होता है रिमूव सम चेंज। इसका मतलब है कि कुछ जो चेंज किए हैं उसको वापस से रिवर्ट करना है ना, रिवर्ट करना, रिमूव का मतलब रिवर्ट कर दो यहाँ पे ना, रिवर्ट सम चेंज, रिमूव नहीं रिवर्ट, रिवर्ट सम चेंज। अब देखो करते क्या, देखो समझो, देखो मैंने पहला स्टेटमेंट में लिखा कि मैंने क्या कहा, update student set age equal thirty two where roll number equal to one zero one, ये मैंने पहला स्टेटमेंट लिखा डीएमएल का। उसके बाद मैंने डीएमएल का यहाँ पे दूसरा स्टेटमेंट लिखा डिलीट फ्रॉम स्टूडेंट, और ये जो दूसरा स्टेटमेंट था ना ये मेरे से गलती से लिखा गया, ये मेरे से क्या हो गया, गलती से ऑपरेशन परफॉर्म हो गया। तो अब मेरे पास ऑप्शन क्या है, अब मेरे पास ऑप्शन क्या है, तो ऑप्शन मेरे पास होता है रोल बैक का। तो देखो यहाँ पे डीएमएल के कमांड जो आपकी गलती से परफॉर्म होगी उसको क्या करते हैं, रोल बैक करते हैं। अच्छा रोल बैक क्या करता है, सपोज करो यहाँ इससे ऊपर आपका कमिट हो चुका था, इससे ऊपर आप कमिट हो चुका था, तो रोल बैक क्या करता है, आपके लास्ट कमिट के बाद के आपके सभी के सारे के सारे ऑपरेशन क्या कर देता है, आपके वापस से रिवर्ट कर देता है। इसका मतलब आपके लास्ट कमिट के बाद के सभी ऑपरेशन को निष्क्रिय कर देता है कौन, आपका रोल बैक। तो रोल बैक कमांड आपकी लास्ट कमिट के बाद के सभी ऑपरेशन को निष्क्रिय कर देता है, ठीक है। अच्छा इससे बचने के लिए देखो, इससे बचने के लिए हम क्या क्या करते हैं, सेव पॉइंट क्रिएट करते हैं। इसका मतलब मुझे सिर्फ इस डिलीट को ही करना है, रोल बैक करना है, उससे ऊपर को रोल बैक नहीं करना। अब यहाँ के थ्रू अगर रोल बैक लगाओगे तो आपके डिलीट और अपडेट दोनों रोल बैक हो जाएंगे। मुझे सिर्फ डिलीट को रोल बैक करना है, तो मैं यहाँ पे क्या क्रिएट करूंगा, मैं यहाँ पे क्रिएट करूंगा सेव पॉइंट। क्या क्रिएट करूंगा, सेव पॉइंट, और सेव पॉइंट का नाम जैसे एबीसी। अब मैं जहां पे रोल बैक करूंगा तो रोल बैक कैसे करूंगा, रोल बैक एबीसी। कैसे रोल बैक करूंगा, रोल बैक एबीसी करूंगा, जिससे क्या हो जाएगा, जिससे मेरी सेलेक्टेड ट्रांजैक्शन ही रोल बैक हो सकेंगी। तो यहाँ पे तीसरा आता है सेव पॉइंट। तो सेव पॉइंट काम क्या होता है, आपकी ट्रांजैक्शन को मार्क करने का काम करता है, जिससे कि सेलेक्टेड ट्रांजैक्शन ही रोल बैक हो सके। ओके, नेक्स्ट कंसेप्ट देखो यहाँ पे, देखो नेक्स्ट कंसेप्ट समझो। देखो देखो नेक्स्ट आता है data control language, DCL, data control language. अब देखो डीसीएल समझो, देखो डेटा कंट्रोल लैंग्वेज, देखो डीसीएल का कमांड आपकी कौन कौन सी कमांड आती है, पहली कमांड आती है ग्रांट कमांड। देखो डीसीएल को, डीसीएल की बात को तो ग्रांट, देखो ग्रांट का मतलब होता है परमिशन देना। देखो यहाँ पे क्या होता है, आपकी परमिशन देने के लिए, देखो परमिशन अलॉट के लिए, आपकी परमिशन अलॉट के लिए कमांड यूज किया जाती है, कौन सी, ग्रांट कमांड। अब देखो समझो कि आपकी परमिशन देने के लिए आपकी ग्रांट कमांड कैसे, देखो ग्रांट, उसके बाद प्रिविलेज की लिस्ट, उसके बाद ऑन जिसके ऊपर देनी है, देखो टेब रिलेशन पे देनी है, टेबल पे देनी है उसका नाम, या व्यू पे देनी है उसका नाम, टू जिसको देनी है, यूजर को देनी है, रोल को देनी है, पब्लिक को देनी है। तो ये तो जनरल स्टेटमेंट होता है। अब इसका एक नॉर्मल स्टेटमेंट देखो, देखो मैंने क्या किया है, देखो यहाँ पे समझो मैंने क्या है, ग्रांट सेलेक्ट क्या है, परमिशन है, ऑन किस पे दिया है, स्टूडेंट पे, किसको दिया है, एबीसी, एबीसी क्या है, यूजर है, एबीसी यहाँ पे क्या है, यूजर है। अब इससे क्या होगा, देखो इस, इस स्टेटमेंट समझो, इस स्टेटमेंट क्या होगा, यहाँ पे क्या होगा, एबीसी नाम के यूजर को, देखो यहाँ पे समझो, एबीसी नाम के यूजर को स्टूडेंट टेबल का डेटा डिस्प्ले करने की परमिशन दी गई है। एबीसी नाम के यूजर को स्टूडेंट टेबल का डेटा डिस्प्ले करने की परमिशन दी गई है। तो यहाँ पे राइट ये क्या है, एबीसी यूजर है, स्टूडेंट टेबल है, सेलेक्ट यहाँ पे क्या है, परमिशन है। तो यहाँ पे क्या होता है, सेलेक्ट ग्रांट के द्वारा क्या करते हो आप, परमिशन ग्रांट करते हो, ये इसका स्टेटमेंट है। देखो नेक्स्ट आता है आपका रिवोक। रिवोक कमांड आती है। देखो रिवोक कमांड का काम क्या होता है, रिवोक आपकी परमिशन को वापस लेने का काम आती है, ठीक है। तो आपकी काम क्या करती है, आपकी परमिशन को क्या करती है, परमिशन को रिवर्ट करने का काम आती है। परमिशन को रिवर्ट करती है कौन, आपकी रिवोक कमांड। अब देखो स्टेटमेंट क्या होता है, देखो देखो रिवोक, उसके बाद आपकी प्रिविलेज की लिस्ट, सेम सेम स्टेटमेंट होता है ऑन रिलेशन या टेबल पे, वहां पे टू था, यहाँ पे फ्रॉम होता है, बस इतना सा अंतर है, वहां पे टू था, यहाँ पे क्या होता है फ्रॉम। देखो टू का मतलब होता है देना, टू का मतलब होता है परमिशन देना, और फ्रॉम का मतलब होता है वापस लेना, तो इसलिए वहां पे टू यूज किया था, यहाँ पे फ्रॉम यूज किया है। टू का मतलब परमिशन देना, फ्रॉम का वापस लेना। देखो स्टेटमेंट क्या है, revoke select on student from ABC. तो यहाँ पे एबीसी क्या है, एबीसी क्या है यहाँ पे यूजर है। तो देखो एबीसी यूजर को स्टूडेंट टेबल का डेटा डिस्प्ले करने की परमिशन वापस ली जाती है, तो ये आपका क्या है, रिवोक। तो देखो ग्रांट से परमिशन देते हैं और रिवोक से परमिशन वापस लेते हैं, तो आपको ध्यान रखना ग्रांट से परमिशन दी जाती है, रिवोक से परमिशन वापस ली जाती है। ओके, अब देखो नेक्स्ट यहाँ पे कुछ आपके एसक्यूएल के कुछ ऑपरेटर्स हैं, तो मैं आपको नॉर्मल एक बार बता देता हूँ। आपके ऑपरेटर बात करूँ तो आपका अर्थमेटिक ऑपरेटर में आपके जैसे प्लस माइनस गुना भाग हो गया, फिर भी कंपैरिजन ऑपरेटर में आपके इक्वल टू होता है, नॉट इक्वल टू होता है, फिर less than, greater than, less than equal to greater than, फिर आपके इंपॉर्टेंट देखो तो इन इंपॉर्टेंट है, लाइक इंपॉर्टेंट है, इजनल इंपॉर्टेंट है, इजनल नॉट नल इंपॉर्टेंट है, ये आपके इंपॉर्टेंट है। देखो उसके बाद लॉजिकल में बात करो तो एंड, और और नॉट होता है। सेट में बात करो तो आप कौन कौन सा होता है, यूनियन, यूनियन ऑल होता है, इंटरसेक्ट होता है, माइनस होता है। और एग्रीगेट आपका इंपॉर्टेंट है, एग्रीगेट आपका इंपॉर्टेंट है, जिसमें आपका होता है मिन होता है, मैक्सिमम होता है, एवरेज होता है, सम होता है और काउंट होता है। तो आपका एग्रीगेट ऑपरेटर आपसे बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछ जाता है, इनमें से कौन सा एग्रीगेट ऑपरेटर है या नहीं है। तो एक बार आप जर्नल इस पे देख लीजिए, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आपका एसक्यूएल कुछ ऑपरेटर्स होते हैं। अब यहाँ पे क्या करेंगे, हमारी एक लास्ट देखो, लास्ट यहाँ पे आपका आता है सेलेक्ट कमांड। अब देखो सेलेक्ट कमांड क्या होती है, देखो समझो, सेलेक्ट कमांड काम क्या होती है, डेटा को डिस्प्ले करने के लिए काम में लेते हैं। डेटा क्या करना है, डिस्प्ले करना है। तो देखो समझो यहाँ पे सेलेक्ट कमांड क्या करती है, देखो टू डिस्प्ले डेटा रिकॉर्ड, मतलब यहाँ पे करते हैं रिकॉर्ड को डिस्प्ले करते हैं, ठीक है। अच्छा अब देखो यहाँ पे स्टेटमेंट क्या होता है, देखो यहाँ पे पहले स्टेटमेंट में लिखा है सेलेक्ट स्टार। देखो स्टार का मतलब होता है सेलेक्ट स्टार फ्रॉम स्टूडेंट, इसका मतलब होता है डिस्प्ले ऑल रिकॉर्ड, इसका मतलब स्टूडेंट टेबल्स के सभी रिकॉर्ड को डिस्प्ले करेगा यहाँ पे स्टार। दूसरे में लिखा है select roll number name from student, इसका मतलब यहाँ पे है कि आपके रोल नंबर और नेम सेलेक्टेड कॉलम को डिस्प्ले करेगा।
तो देखो यहाँ पे क्या होता है, आपके जो सेलेक्ट कमांड की बात करें तो सेलेक्ट कमांड यहाँ पे क्या करती है, आपके डेटा, देखो जो रिकॉर्ड होता है उस रिकॉर्ड को डिस्प्ले करने के काम आती है। अब डिस्प्ले कैसे कर सकता हूँ भैया, तो मैं सभी रिकॉर्ड को डिस्प्ले कर दूं या फिर मैं पर्टिकुलर कॉलम को डिस्प्ले कर दूं, और उसके साथ देखो इसके साथ में यहाँ पे मैं क्या, क्या लगा सकता हूँ, जब इसके साथ में यहाँ पे मैं कंडीशन लगा सकता हूँ। जैसे मैंने कंडीशन यहाँ पे ऐसे लगा दी कि where age, where age greater than क्या 25, तो उसके बाद हम कंडीशन भी लगा सकते हैं यहाँ पे, तो कंडीशन बेस पे क्या हो जाती है आपकी डिस्प्ले हो जाती है। तो यहाँ पे क्या है आपकी सेलेक्ट कमांड है। अब देखो नेक्स्ट यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्या आता है, देखो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट समझो, देखो ग्रुप बाय फंक्शन। अब देखो यहाँ पे ग्रुप बाय फंक्शन का यूज समझोगे, एक्चुअली ग्रुप बाय फंक्शन का यूज क्या होता है, बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, बहुत इंपॉर्टेंट। देखो सपोज करो कि मुझे यहाँ पे जैसे जो डिपार्टमेंट नेम है, अब देखो डिपार्टमेंट नेम जैसे सी एस हो गया, सी एस हो गया, इससी हो गया, इससी हो गया। अब देखो इससी, इससी और इससी, मुझे जो डिपार्टमेंट नेम है ना उस डिपार्टमेंट नेम के हिसाब से यहाँ पे क्या करना है, मुझे काउंट करने कितने कितने एम्प्लॉय है, भाई किस डिपार्टमेंट में कितने एम्प्लॉय है, मुझे ये चीज काउंट करनी है। तो मैं कैसे करूंगा, देखो समझो यहाँ पे मैंने स्टेटमेंट लिखा select D name department name, उसके बाद लिखा काउंट स्टार फ्रॉम एम्प्लॉय। तो देखो अगर आपने ध्यान रखना, अगर यहाँ पे अगर आप कोई भी एग्रीगेट ऑपरेटर लगाते हो, देखो ध्यान रखना आपके कोई भी एग्रीगेट ऑपरेटर लगता है यहाँ पे, जब भी आप यहाँ पे कोई एग्रीगेट ऑपरेटर लगाते हो तो उसके साथ में जिस कॉलम का नाम लिखते हो उस कॉलम को ग्रुप बाय के साथ लिखना जरूरी है, एल्स आपका स्टेटमेंट क्या होता है, रॉन्ग होता है। एल्स आपका स्टेटमेंट क्या होता है, रॉन्ग होता है। तो ध्यान रखना जब भी आप देखो, ध्यान रखना जब भी आप यहाँ पे मैंने यहाँ पे मैंने कॉलम का नाम लिखा है डिपार्टमेंट नेम, डिपार्टमेंट नेम के साथ मैंने एग्रीगेट ऑपरेटर यहाँ पे यूज किया काउंट को। अगर यहाँ पे एग्रीगेट ऑपरेटर यूज करते हो डिपार्टमेंट नेम के साथ में, तो डिपार्टमेंट नेम को ग्रुप बाय के साथ लिखना कंपलसरी है, नहीं तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, आपका स्टेटमेंट क्या हो जाएगा, रॉन्ग स्टेटमेंट हो जाएगा। अब यहाँ पे ग्रुप बाय क्या करेगा कि यहाँ पे सिमिलर वैल्यू का ग्रुप बना देगा, सिमिलर वैल्यू का ग्रुप बना देगा, और काउंट स्टार क्या करेगा, उनकी वैल्यू रिटर्न करेगा। काउंट स्टार क्या करेगा, उनकी वैल्यू रिटर्न करेगा। तो ग्रुप बाय का फंक्शन का काम क्या होता है, सिमिलर वैल्यू का ग्रुप बनाता है। तो आपको सिर्फ इतना ध्यान रखना है, ग्रुप बाय फंक्शन आपके सिमिलर वैल्यू का ग्रुप बनाता है। और एक चीज ये ध्यान रखनी है कि जब भी यहाँ पे किसी एग्रीगेट ऑपरेटर का यूज किया जाता है तो उसके साथ लिखे गए कॉलम को हमेशा ग्रुप बाय के साथ लिखना कंपलसरी होता है, एल्स आपके सिंटैक्स में एरर आ जाएगी। ठीक है। अच्छा दूसरा एक चीज एक ध्यान रखनी है, देखो नेक्स्ट आपका ध्यान रखना है, एक हैविंग, हैविंग क्लोज होता है। देखो एक हैविंग क्लोज होता है, हैविंग क्लोज का काम क्या होता है कि ग्रुप बाय के साथ कोई कंडीशन लगाने के लिए हैविंग का यूज किया जाता है। तो हमें क्या है कि ग्रुप बाय के साथ कुछ कंडीशन लगानी है, तो किसका यूज करूंगा मैं, हैविंग का यूज करूंगा। ग्रुप बाय के साथ कंडीशन लगाने के लिए किसका यूज करेंगे, हैविंग का यूज करेंगे। ये भी आपको इंपॉर्टेंट ध्यान रखना है। ओके, अब देखो अब यहाँ पे एक आता है ऑर्डर बाय क्लोज। देखो order by, order by clause की बात करूं तो आपके किसमें होता है, आपके ऑर्डर बाय क्लोज क्या करता है, असेंडिंग और डिसेंडिंग। देखो असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर में, आपके असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर में रिजल्ट को डिस्प्ले करने के लिए ऑर्डर बाय क्लोज का यूज किया जाता है, ठीक है। अब यूज कैसे करेंगे, देखो select employee name, select employee name from employee order by, देखो यहाँ पे ऑर्डर बाय क्या करेगा, मैंने सैलरी क्या कर रखा है, असेंडिंग, सैलरी क्या कर रहा है, देखो ये एएससी क्या होता है, असेंडिंग के लिए होता है, तो ध्यान रखना ये एएससी शॉर्ट फॉर्म किसकी है, किसकी है, असेंडिंग की शॉर्ट फॉर्म है, और आपके डीएससी शॉर्ट फॉर्म किसकी है, डिसेंडिंग की। तो देखो ध्यान रखना असेंडिंग और डिसेंडिंग के लिए यहाँ पे क्या होता है, आपके कमांड्स के, देखो ऑर्डर बाय कमांड क्या करता है, आपके रिजल्ट को अरेंज करता है असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर में, ठीक है। तो ये भी आपको इंपॉर्टेंट है, ऑर्डर बाय कमांड का काम आपको पता होना चाहिए। अच्छा नेक्स्ट यहाँ पे आता है कि इनके सारे के सारे सीक्वेंस, देखो इन सब का सीक्वेंस क्या होता है, देखो इस पे एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछ जाता है कि इनका सीक्वेंस क्या होता है। अगर मैं सारे क्लोज का यूज करूं तो इन क्लोज का सीक्वेंस क्या होता है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपसे डायरेक्टली क्वेश्चन पूछ जाता है। तो देखो सीक्वेंस की बात करें तो सबसे पहले सेलेक्ट, फिर फ्रॉम, फिर वेयर, फिर ग्रुप बाय, फिर हैविंग और फिर ऑर्डर बाय। तो ध्यान रखना ये आपके राइट सीक्वेंस है, ये आपके सारे क्या है, राइट सीक्वेंस है, जो आपके रियल में जो सीक्वेंस, देखो ये आपके राइट सीक्वेंस है, select from where group by having और ऑर्डर बाय, तो आपके ये आपके सीक्वेंस होने चाहिए, ठीक है। तो एग्जाम में बहुत बार क्वेश्चन पूछ लिया जाता है इन पे सीक्वेंस क्या है, ओके। देखो उसके बाद आपका आता है इन ऑपरेटर आता है, देखो एक आपका इन ऑपरेटर आता है, तो इन ऑपरेटर देखो काम क्या होता है, समझो। देखो इन ऑपरेटर काम क्या होता है, यहां पर लिखा है, देखो मैंने लिखा है select employee name from employee where salary in. अब देखो इन ऑपरेटर क्या करेगा कि यहां पे आपने जो रेंज, यहां पे आपने जो वैल्यू दी है ना, उन वैल्यू को कंपेयर करेगा। देखो ध्यान रखना इनका मतलब है कि यहां पे आपने जो फिक्स वैल्यू दी है, जो फिक्स वैल्यू है उन फिक्स वैल्यू पे जिनकी सैलरी है उस एम्प्लॉय का नाम बता देगा। तो यहाँ पे क्या है, फिक्स वैल्यू जिसकी दस हजार सैलरी है, पंद्रह हजार सैलरी है, पच्चीस हजार सैलरी है, बीस हजार सैलरी है, उन एम्प्लॉय का नाम डिस्प्ले हो जाएगा। देखो आपको जैसे ऐसा ऐसा पता लगाना है भाई ऐसे स्टूडेंट कितने हैं, जैसे मुझे ऐसा पता लगाना है ऐसे स्टूडेंट कितने हैं, जैसे मैं कह रहा हूं ऐसे स्टूडेंट कितने हैं जो आपके जयपुर से बिलोंग करते हैं, ठीक है। दूसरा मैं कह रहा हूं जो आपके कहां से, कोटा से बिलोंग करते हैं। तीसरा मैं कह रहा हूं जो आपके कहां से बिलोंग करते हैं, अजमेर से बिलोंग करते हैं। तो ऐसे स्टूडेंट का नाम चाहिए तो मैं यहाँ पे फिक्स वैल्यू दे सकता हूं। तो इन क्या करेगा, आपके फिक्स वैल्यू पे काम करता है। नेक्स्ट आता है आपका बिटवीन ऑपरेटर, बहुत इंपॉर्टेंट ऑपरेटर बिटवीन। देखो बिटवीन का, देखो बिटवीन बहुत इंपॉर्टेंट है। बिटवीन का मतलब होता है कि यहाँ पे क्या होता है कि रेंज कंपेयर करते हो। देखो यहाँ पे क्या होता है रेंज, यहाँ पे क्या होती है आपकी रेंज कंपेयर होती है। अब यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है वो समझो। यहाँ पे मुझे ये बताओ कि select employee name from employee where salary between दस हजार से लेके तीस हजार। अब मुझे बताओ दस हजार और तीस हजार दोनों इंक्लूड इंक्लूड होगी या नहीं होगी। अगर किसी एम्प्लॉय की सैलरी दस हजार है तो उसका नाम आएगा या नहीं आएगा, मुझे ये इसका आंसर दे दीजिए कि किसी एम्प्लॉय का, किसी एम्प्लॉय की सैलरी टेन थाउजेंड है तो उस एम्प्लॉय का नाम डिस्प्ले होगा या नहीं होगा। जल्दी से फास्ट आंसर दीजिए मुझे। किसी एम्प्लॉय, देखो यहाँ पे किसी एम्प्लॉय की सैलरी कितनी है, टेन थाउजेंड है। बिटवीन ऑपरेटर यूज किया मैंने, बिटवीन ऑपरेटर यूज किया है, एम्प्लॉय की सैलरी टेन, टेन थाउजेंड है तो उस एम्प्लॉय का नाम डिस्प्ले होगा या नहीं होगा।
जल्दी से आंसर दीजिए, डिस्प्ले हो गया नहीं होगा, हो गया नहीं होगा, फास्ट जल्दी से आंसर दीजिए। बिटवीन ऑपरेटर है, डिस्प्ले हो गया नहीं होगा, ध्यान रखना डिस्प्ले होगा, डिस्प्ले होगा, बस इसी के ऊपर इसका क्वेश्चन बनता है, बस यही इसका लॉजिक है, इसी पे इसका क्वेश्चन बनता है। तो यहाँ पे क्या होता है, देखो जो बिटवीन ऑपरेटर होता है उसका क्वेश्चन इसलिए इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे देखो समझो इसका बेसिक, इसका मेन कंसेप्ट समझो। देखो यहाँ पे इसका इंपॉर्टेंट, यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्या है कि यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या आता है, both boundary value include, both boundary, देखो बोथ बाउंड्री वैल्यू इंक्लूड। तो देखो ध्यान रखना दोनों के दोनों आपकी दोनों की दोनों बाउंड्री वैल्यू को इंक्लूड करके फिर काम करता है। इसका मतलब है अगर किसी एम्प्लॉय की सैलरी, अगर किसी एम्प्लॉय की सैलरी दस हजार है और अगर किसी एम्प्लॉय की सैलरी तीस हजार है तो दोनों को इंक्लूड कर करेगा, और इसी वजह से इस पे क्वेश्चन पुट होता है। ध्यान रखना इसी कारण से इस पे क्वेश्चन पुट होता है कि बिटवीन का यूज, क्योंकि कंफ्यूज क्या रहते हो आप, आप कंफ्यूज ये रहते हो बिटवीन का मतलब क्या होता है, बीच का, और आप हमेशा का बताओगे बीच का बताओगे, जबकि बिटवीन ऑपरेटर दोनों बाउंड्री वैल्यू को इंक्लूड करके बीच की वैल्यू को फाइंड आउट करता है। ठीक है, अच्छा ओके। अब देखो नेक्स्ट, देखो यहाँ पे देखो नेक्स्ट आता है लाइक कमांड, बहुत इंपॉर्टेंट कमांड है लाइक कमांड। ठीक है, आपकी पसंद की कमांड आ चुकी है भैया ना, अभी सभी का इन्वॉल्वमेंट जरूरी है ना, आपकी पसंद की कमांड है। तो देखो लाइक कमांड, देखो देखो लाइक लाइक कमांड का मतलब क्या होता है कि यहाँ पे स्ट्रिंग को देखो, स्ट्रिंग को कंपैरिजन करने के लिए, देखो स्ट्रिंग को कंपैरिजन करने के लिए इसका यूज किया जाता है। अब कैसे कर, करेंगे, देखो देखो मैं यहाँ पे यहाँ पे यूज कर रहा हूं कि यहाँ पे select employee name from employee, और वेयर क्या कर रहा हूं, वेयर एम्प्लॉय का नाम मैं क्या कर रहा हूं, लाइक। देखो मैं ऐसे एम्प्लॉय का नाम फाइंड आउट करना चाहता हूं, देखो समझो यहाँ पे मैं ऐसे एम्प्लॉय का नाम फाइंड आउट करना चाहता हूं जिसका नाम स्टार्ट सुनील से होता हो, जिसका नाम किससे स्टार्ट होता हो, सुनील से। तो यहाँ पे क्या है, नेम, देखो यहाँ पे समझो name start, name start with किससे, नेम स्टार्ट विद किससे, सुनील से। ऐसे एम्प्लॉय का नाम जिसका नाम स्टार्ट किससे होता हो, सुनील से होता हो। ठीक है, अब देखो दूसरा, देखो यहाँ पे मैं देखो अगर मैंने लास्ट में क्या लगा रखा है, यहाँ पे परसेंटेज लगा रखा है, तो देखो यहाँ पे परसेंटेज का मतलब और समझो, देखो परसेंटेज का मतलब क्या होता है, परसेंटेज का मतलब होता है जीरो वन और मल्टीपल वैल्यू को कंपेयर करता है, और यहां पे क्या करता है, मल्टीपल वैल्यू के लिए, किसके लिए होता है, जीरो वन और मल्टीपल वैल्यू के लिए। इसका मतलब है आगे आपकी कितनी वैल्यू हो सकती है, सुनील के आगे आपकी कितनी वैल्यू हो सकती है, जीरो, सुनील के आगे आपकी जीरो वन टू कितनी हो सकती है, आपको नाम स्टार्ट सुनील से होना चाहिए उस एम्प्लॉय का, मेरे को रिजल्ट आ जाएगा। ठीक है, अच्छा दूसरा यहाँ पे मैं कह रहा हूं कि यहाँ पे परसेंटेज मैंने आगे लगा रखा है, तो इसका मतलब क्या होगा, इसका मतलब होगा नेम किससे, नेम एंड किससे होना चाहिए, name end with, name end with किससे होना चाहिए, यादव से। नेम एंड विद किससे होना चाहिए, तो ध्यान रखना नाम यादव से एंड होना चाहिए, उसके एम्प्लॉय का नाम डिस्प्ले हो जाएगा। अगला मैं कह रहा हूं परसेंटेज मैंने आगे लगा रखा है, परसेंटेज मैंने पीछे लगा रखा है, इससे क्या होगा, आगे परसेंटेज लगा रहा है पीछे परसेंटेज लगा रहा है, इससे क्या होगा, इसका मतलब है कि नाम देखो यहां पे क्या, यहां पे देखो सुनील सुनील एनीवेयर, सुनील एनीवेयर, आपके सुनील कहीं पे भी होना चाहिए। इसका मतलब आपके देखो परसेंटेज मतलब है जीरो वन और मल्टीपल। अब देखो सुनील आपके कहीं पे भी होना चाहिए, आपका क्या हो जाएगा, रिजल्ट डिस्प्ले हो जाएगा। तो आगे पीछे आपका कुछ भी हो और आपका सुनील कहीं पे भी हो, आपका रिजल्ट डिस्प्ले हो जाएगा। तो मैंने दोनों साइड क्या लगा दिया, परसेंटेज। अब देखो मैंने यहाँ पे एस लगा कर फिर परसेंटेज लगा दिया, तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है नेम स्टार्ट किससे होना चाहिए, नेम स्टार्ट किससे होना चाहिए, नेम स्टार्ट विद किससे, एस से होना चाहिए। किससे स्टार्ट होना चाहिए, एस से होना चाहिए। अगला यहाँ पे क्या कर रहा हूं, देखो मैंने एस लगा के मैंने चार अंडरस्कोर लगा, तीन अंडरस्कोर लगा दिए, तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है कि अंडरस्कोर क्या करते हैं, अंडरस्कोर सिंगल वैल्यू कंपेयर करते हैं। ध्यान रखना यहाँ पे अंडरस्कोर का यूज होता है सिंगल वैल्यू को कंपेयर करने के लिए। तो यहाँ पे क्या होता है, नेम स्टार्ट, देखो name start, start with S and, देखो name start with S and having, having only four character, having only कितने, फोर करेक्टर, ठीक है। अब देखो मैंने नाम स्टार्ट एस से किया है, वन टू थ्री, तीन करेक्टर लगाए, तीन मतलब मैंने अंडरस्कोर लगाया, उसके बाद मैंने परसेंटेज और लगा दिया। तो इससे क्या होगा, इससे होगा नाम स्टार्ट एस से होना चाहिए, मिनिमम फोर करेक्टर होना चाहिए, उसके बाद कितने करेक्टर हो, मिनिमम चार करेक्टर होना चाहिए, उसके बाद कितने भी करेक्टर हो सकते हैं, ठीक है। तो ध्यान रखना इस टाइप के जो आपका लाइक कमांड है इसके ऊपर भी आपके बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। तो देखो समझो यहाँ पे अगर परसेंटेज बाद में लग रहा है तो इसका मतलब है कि पीछे कुछ भी हो सकता है। मैंने सुनील आगे लिख रखा है तो स्टार्ट सुनील से होना चाहिए, पीछे आपके कुछ भी हो सकता है, Sunil Yadav, सुनील कुमार, सुनील शर्मा, उन सभी एम्प्लॉय का नाम आ जाएगा। देखो मैंने यहाँ पे परसेंटेज आगे लगा रखा है, अगर मैंने परसेंटेज आगे लगा रखा है और पीछे मैंने यादव लिख रखा है तो आपका नाम एंड यादव से होना चाहिए। जैसे यहाँ पे क्या है, जैसे Sunil Yadav हो गया, राहुल यादव हो गया, हरीश यादव हो गया, तो यहाँ पे यादव एंड यादव से होना चाहिए, ठीक है। अच्छा अगला मैंने क्या रखा, परसेंटेज आगे लगा रखा, परसेंटेज पीछे लगा रखा है, तो इसका मतलब है कि सुनील आपके कहीं पे भी हो आपका डिस्प्ले हो जाएगा। यहाँ पे क्या है, एस मैंने आगे लगा रखा है, फिर मैंने परसेंटेज लगा रखा है, इसका मतलब नाम स्टार्ट एस से होना चाहिए, बाद में आपके कुछ भी हो। यहाँ पे मैंने नाम स्टार्ट एस से कर रखा है, तीन अंडरस्कोर लगा रखे, अंडरस्कोर क्या होता है, एक सिंगल करेक्टर काउंट करता है, ठीक है। तो इसका मतलब है कि एस से स्टार्ट होना चाहिए, देखो एस से खुद हो गया और एक दो तीन, तीन अंडरस्कोर हो गए, एस से स्टार्ट होना चाहिए, आपके एग्जैक्टली फोर करेक्टर होने चाहिए, एग्जैक्टली फोर, ठीक है। उसके बाद है एस से स्टार्ट होना चाहिए, मिनिमम चार करेक्टर होना चाहिए, उसके बाद कितने करेक्टर हो, मिनिमम चार करेक्टर होना चाहिए, उसके बाद कितने भी करेक्टर्स हो आपके स्टार्ट हो जाएंगे। ओके ओके, तो यहाँ पे भाई आपका आज का सेशन जो आपके DBMS का जो सेशन था, इंपॉर्टेंट जो आपका सेशन था वो आपका यहाँ पे कंप्लीट होता है। तो देखो अभी हमने क्या किया, अभी हमने DBMS के सारे के सारे कोर कंसेप्ट जो आपके DBMS के टोटली कोर कंसेप्ट थे वो सारे के सारे कोर कंसेप्ट आपने क्लियर कर लिए। अब यहाँ पे हम कुछ एक एमसीक्यू भी डिस्कस करेंगे। तो देखो एमसीक्यू हम ज्यादा डिस्कस नहीं करेंगे क्योंकि DBMS के एमसीक्यू मैं ऑलरेडी मेरे चैनल पे भी सोल्व करवा चुका हूँ, बहुत सारे एमसीक्यू सोल्व करवा चुका हूँ। मैं मेरे मॉडल पेपर के थ्रू भी आपको आपको यहाँ पे एमसीक्यू सोल्व करवा चुका हूँ। आपको ऑफलाइन बैच में आपको क्लास में मैंने आपको एमसीक्यू प्रोवाइड की थी, सोल्व करवा चुका हूँ। टेलीग्राम चैनल पे भी मैं एमसीक्यू पोस्ट कर चुका हूँ। आप मेरा खुद का टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हो, आपके जिनके पास एमसीक्यू नहीं है। सेम जो मेरा इस यूट्यूब चैनल का नाम है उस सेम नाम से टेलीग्राम चैनल है, तो वहां पे भी आप एमसीक्यू ले सकते हो। और ये जो पैनल की जो पीडीएफ होती है, ये पैनल की पीडीएफ भी आपको वहां पे अवेलेबल हो जाएगी। तो जो पैनल की पीडीएफ है ये भी मैं टेलीग्राम चैनल पे अवेलेबल करवा दूंगा। लास्ट के टाइम पे ये जो रिवीजन क्लास है, ये रिवीजन क्लास आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो ये जो रिवीजन क्लास है इसमें मैं पूरे दिन आपके लिए शॉर्ट नोट्स बनाता हूँ। देखो सीरियसली यहाँ पे एक नॉर्मल टास्क नहीं होती है, सुबह लगता हूँ यहाँ पे शॉर्ट नोट्स बनाने के लिए। आपने देखा होगा अस्सी पेज, अस्सी पेज मैंने यहाँ पे कवर किए हैं और अस्सी पेज की रिवीजन क्लास के लिए मैंने सुबह से लगा था यहाँ पे बनाने के लिए, सारे शॉर्ट नोट्स बनाए हैं। ठीक है, आपने शॉर्ट नोट्स नहीं बनाए होंगे, आपने मेहनत नहीं की है, लेकिन sunil sir ने आपके लिए मेहनत की है, तो आपका रिजल्ट मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और रिजल्ट के बाद आप प्रत्येक स्टूडेंट मेरे को, हर एक स्टूडेंट मुझे कॉल करके बताएगा कि सर हाँ हमारा सिलेक्शन हुआ है और मुझे आपके सभी का रिजल्ट चाहिए। एवरी, देखो मुझे सभी स्टूडेंट का रिजल्ट चाहिए यहाँ पे। ओके, तो देखो यहाँ पे आपका कंसेप्ट यहाँ पे आपका कंप्लीट हो, हो चुका है। अब आप कुछ एमसीक्यू डिस्कस करते हैं। डेफिनेटली आपका जो डीएसए का है उसके लिए भी लास्ट में मैं आज बात करूंगा, ठीक है। ओके, पहले एक बार यहाँ पे सबसे पहले इस टास्क को कंप्लीट करते हैं, उसके बाद देखो सबसे पहले यहाँ पे आता है which of the following is full form of DDL. बहुत इजी कंसेप्ट है, फुल फॉर्म ऑफ डीडीएल पूछा है। जल्दी से बता दीजिए भाई डीडीएल की फुल फॉर्म क्या होती है? डीडीएल क्या होती है? Data definition language. What is right answer? जल्दी से बता दीजिए डीडीएल की फुल फॉर्म क्या होती है। सभी का पार्टिसिपेशन जरूरी है, जल्दी से सभी इन्वॉल्वमेंट हो जाइए, सभी का पार्टिसिपेशन जरूरी है। Data definition language, what is right answer? D is the right answer. Data definition language, D is the right answer. Okay good, D is the right answer. देखो नेक्स्ट देखो, which of the following is the property of transaction that protect data from system failure. देखो ये मैं आप यहाँ पे बता देता हूँ आपको, एक ट्रांजैक्शन की प्रॉपर्टी होती है, वो मैंने आपको यहाँ पे डिस्कस नहीं की, तो यहाँ पे मैं दोबारा से बता देता हूँ आपको। ये कह रहा है कि आपके ट्रांजैक्शन की कौन सी प्रॉपर्टी होती है जो कि आपके सिस्टम के फेलियर होने पर आपके डेटा को प्रोटेक्ट करती है। तो देखो अगर मैं ट्रांजैक्शन प्रॉपर्टी की बात करूँ, देखो यहाँ पे अगर मैं ट्रांजैक्शन प्रॉपर्टी की बात करूँ, देखो समझो यहाँ पे ट्रांजैक्शन प्रॉपर्टीज की मैं बात करूं तो देखो आपकी प्रॉपर्टी होती है एसिड। देखो ए सी आई ओ डी, एसिड। देखो एक का मतलब होता है एटॉमिसिटी, एक का मतलब होता है एटॉमिसिटी। देखो आपकी एक प्रॉपर्टी होती है, एक का मतलब होता है एटॉमिसिटी। सी का मतलब होता है कंसिस्टेंसी, सी का मतलब होता है कंसिस्टेंसी। देखो ध्यान रखना इसकी फुल फॉर्म भी आपको पता होना चाहिए। आई का मतलब होता है आइसोलेशन, आई का मतलब होता है क्या? आइसोलेशन। और डी का मतलब क्या होता है? ड्यूरेबिलिटी। डी का मतलब क्या होता है? ड्यूरेबिलिटी। तो देखो यहाँ पे आपकी एक एसिड प्रॉपर्टी होती है, एटोमिसिटी, कंसिस्टेंसी, आइसोलेशन और ड्यूरेबिलिटी। अब देखो अब यहाँ पे एटोमिसिटी, एटॉमिसिटी प्रॉपर्टी कहती है कि आपकी ट्रांजैक्शन के सारे के सारे ऑपरेशन परफॉर्म होने चाहिए, नहीं तो आपके ट्रांजैक्शन का कोई भी ऑपरेशन परफॉर्म नहीं होना चाहिए, वो तो कहती है एटॉमिसिटी। कंसिस्टेंसी कहती है कि database में ट्रांजैक्शन स्टार्ट होने से पहले और database में ट्रांजैक्शन कंप्लीट होने के बाद database कंसिस्टेंट स्टेट में होना चाहिए। इसका मतलब अगर मैं मनी की बात करूं तो ट्रांजैक्शन स्टार्ट होने से पहले, ट्रांजैक्शन कंप्लीट होने के बाद मनी का सम इक्वल होना चाहिए database में। आइसोलेशन कहता है कि आपकी जितनी भी पैरेलल ट्रांजैक्शन चलती है सारी की सारी पैरेलल ट्रांजैक्शन को आपको कैसे परफॉर्म करना है, आपको सीरियल वे में परफॉर्म करना है। और ड्यूरेबिलिटी ये कहती है, ड्यूरेबिलिटी ये कहती है कि एक बार सक्सेसफुल ट्रांजैक्शन कंप्लीट हो जाती है, देखो अगर सक्सेसफुली ट्रांजैक्शन कंप्लीट हो जाती है आपकी, तो आपकी ड्यूरेबिलिटी ये कहती है कि सक्सेसफुल ट्रांजैक्शन होने के बाद में आपका डेटा हमेशा सेफ होना चाहिए। इसका मतलब जो आपका कस्टमर है उसको सक्सेसफुल ट्रांजैक्शन का डेटा मिलना चाहिए, चाहे उसके बाद चाहे आंधी आए चाहे तूफान आए। अगर database में सक्सेसफुल ट्रांजैक्शन परफॉर्म होगी तो उसके बाद चाहे आंधी आए चाहे तूफान आए चाहे पूरा पूरा database जल के नष्ट हो जाए, बट डेटा मिलना चाहिए। ये कौन गारंटी देता है? ये गारंटी देता है ड्यूरेबिलिटी। और यहाँ पे पूछा क्या गया है? यहाँ पे पूछा गया सिस्टम फेलियर। जब आंधी तूफान की गारंटी देते हैं तो ये तो छोटी चीज है सिस्टम फेलियर, तो गारंटी किसकी होती है? ड्यूरेबिलिटी गारंटी होती है। A is the right answer, A is the right answer, durability की गारंटी होती है ये। ओके, देखो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, what do you means by one to many relationship between teachers and class. देखो कह रहे हैं वन टू मैनी रिलेशनशिप के बारे में बात कर रहे हैं, आपके टीचर और क्लास के बीच में वन टू मैनी रिलेशनशिप है। तो यहाँ पे पूछ रहा है कौन सा वन टू मैनी रिलेशनशिप है, जल्दी से मुझे आंसर दे दीजिए कौन सा वन टू मैनी रिलेशनशिप है। ये कह रहा है मैनी टीचर है मैनी क्लास, ये तो भाई मैनी टू मैनी बन गया, ये तो वन टू वन रही नहीं, क्या बन गया, मैनी टू मैनी बन गया। वन क्लास है मैनी टीचर, अच्छा वन क्लास, देखो आपके पूछा है कि यहाँ पे टीचर और क्लास के बीच में पूछा है, अच्छा ये उल्टा बन गया, देखो वन क्लास वन क्लास और मैनी टीचर, देखो ये उल्टा बन गया, ये टीचर और क्लास के बीच में बन गया लेकिन रिवर्स बन गया। ये कह रहा है वन टीचर है और मैनी क्लास, देखो अगला देखो, या लास्ट वाला दिखा देता हूं आपको, देखो लास्ट वाला समझो यहाँ पे देखो, हम्म देखो यहाँ पे देखो, यहाँ पे कह रहे हैं वन टीचर है मैनी क्लास, तो यहाँ पे कह रहे हैं वन टीचर है मैनी क्लास, राइट आंसर क्या होगा? C is the right answer. Right answer क्या होगा? C is the right answer. One teacher है many class, C is the right answer. देखो अगला नेक्स्ट आ रहा है आपका ER model use this symbol to represent weak entity set. जल्दी से बता दीजिए भाई वीक एंटिटी सेट के लिए क्या होता है आपका, वीक एंटिटी सेट के लिए क्या होता है आपका, जल्दी से बता दीजिए, फास्ट आंसर दीजिए। वीक एंटिटी सेट क्या होता है आपका, weak entity set, what is right answer, क्या होता है आपका? Double outline rectangle, double outline outline rectangle. Okay, डबल आउटलाइन लाइन रेक्टेंगल। अच्छा अगला देखो सेट कंसेप्ट। देखो सेट कंसेप्ट किसके द्वारा यूज किया जाता है? देखो जल्दी से बता दीजिए सेट कंसेप्ट किसके द्वारा यूज किया जाता है। देखो यहाँ पे क्या होता है मैं बता देता हूं आपका। देखो जो नेटवर्क मॉडल होता है, जो नेटवर्क मॉडल होता है उसमें मैनी टू मैनी जो रिलेशनशिप स्थापित करते हैं आपके मैनी पेरेंट मैनी चाइल्ड, वो आपके सेट कंसेप्ट से होते हैं। तो राइट आंसर क्या होगा? C is the right answer. आपके नेटवर्क मॉडल में जो मैनी टू मैनी जो रिलेशनशिप बनता है आपके वो सेट कंसेप्ट बनता है। अगला देखो which of the following is incorrect, इसमें से इनकरेक्ट कौन सा है? जल्दी से बता दीजिए इसमें से गलत कौन सा है। इनकरेक्ट के बारे में आपसे जिक्र कर रहा है, जल्दी से बता दीजिए भाई। ये कह रहा है SQL query will not work if there are no index. ये कह रहा है एसक्यूएल क्यूरी आपकी काम नहीं करेगी जब इंडेक्स नहीं होगा। क्या ऐसा होता है क्या? नहीं, गलत बात है, ऐसा नहीं होता है, रॉन्ग स्टेटमेंट है। एसक्यूएल क्यूरी आपकी काम करती है जब इंडेक्स नहीं होता तभी आपकी काम करती है। ये कह रहा है SQL permit attribute name to be repeated in same relation. क्या आपके एट्रीब्यूट के नेम रिपीट हो सकते हैं क्या सेम रिलेशन में? नहीं। एट्रीब्यूट मतलब कॉलम के नेम रिपीट हो सकते हैं सेम टेबल में? नहीं हो सकते रिपीट। आपके कॉलम के नेम सेम टेबल रिपीट नहीं हो सकते। ये कह रहा है SQL query automatically eliminate duplicate. ये कह रहा है एसक्यूएल क्यूरी आपके डुप्लीकेट को अपने आप हटा देती है, नहीं हटाती भाई। आपके कीवर्ड कौन से होते हैं डुप्लीकेट हटाने लिए? जल्दी से बता दीजिए कीवर्ड कौन सा होता है? डिस्टिंक्ट होता है। तो आपके जो एसक्यूएल क्यूरी होती है वो कीवर्ड को हटाने लिए कौन सा, यहाँ पे कौन सा होता है? डिस्टिंक्ट होता है। और यहाँ पे इसका मतलब सारे के सारे क्या है? इनकरेक्ट है। सही भी गलत है भाई यहाँ पे। D is the right answer, all are wrong, D is the right answer. देखो नेक्स्ट आ रहा है which of the following are the property of attribute. देखो प्रॉपर्टी ऑफ एंटिटी, ये कह रहा है एंटिटी की प्रॉपर्टी क्या होती है? जल्दी से बता दीजिए भाई एंटिटी की प्रॉपर्टी क्या होती है। What is right answer? Entity की प्रॉपर्टी क्या कहलाती है आपकी? एट्रीब्यूट कहलाती है। एंटिटी प्रॉपर्टी क्या कहलाती है आपकी? एट्रीब्यूट कहलाती है। ओके, एंटिटी प्रॉपर्टी क्या कहलाती है? एट्रीब्यूट कहलाती है। D is the right answer. Property of entity क्या कहलाती है आपकी? एट्रीब्यूट कहलाती है। ओके, राइट आंसर क्या होगा? डी इसका राइट आंसर होगा। देखो ये कह रहे हैं the file organisation that provide very fast access to any arbitrary record of a file. ये कह रहा है जो फाइल आपकी जो फाइल ऑर्गेनाइजेशन होती है, देखो ये कह रहे हैं, देखो फाइल ऑर्गेनाइजेशन बात कर रहे हैं, आपको समझो फाइल ऑर्गेनाइजेशन की बात कर रहे हैं। वो कह रहा है सबसे फास्ट एक्सेस किसके द्वारा प्रोवाइड किया जाता है। ये कह रहा है hash file, unordered file, ordered file, या फिर नीचे वाला जो लास्ट वाला ऑप्शन है वो बी ट्री है। लास्ट वाला लिख देता हूँ बी ट्री है। तो किसके द्वारा होता है? राइट आंसर क्या होगा? हैश फाइल। तो सबसे फास्ट किसके द्वारा होता है? हैश फाइल के द्वारा होता है। किसके द्वारा होता है? हैश फाइल के द्वारा होता है। ओके, नेक्स्ट आता है रिलेशनल अलजेब्रा। जल्दी से बताइए रिलेशनल अलजेब्रा क्या होती है, जल्दी से आंसर दीजिए फास्ट।
अरे जोश होना चाहिए आप में, एग्जाम आपका इतना नजदीक है। Sunil sir आपके लिए दिन रात मेहनत कर रहे हैं। Do you know Sunil sir सुबह से लेकर शाम रात तक जब तक नींद नहीं आती तब तक आपके लिए मेहनत करते हैं। जल्दी से फास्ट इसका राइट आंसर दे दीजिए। रिलेशनल अलजेब्रा क्या होता है? प्रोसीजर होता है, नॉन प्रोसीजर होता है? What is right answer? Procedure, आपकी प्रोसीजर क्यूरी लैंग्वेज होती है ना relational algebra. A is the right answer. Next देखो, key to represent relation between tables. आपके टेबल्स के बीच में रिलेशनशिप किसके द्वारा दर्शाई जाती है? Key to represent relationship between table, table के बीच में रिलेशनशिप, जल्दी से बता दीजिए राइट आंसर। आप कंसेप्ट सभी पढ़ चुके हो, राइट आंसर जल्दी से बता दीजिए। What is right answer? Right answer क्या होगा? फॉरेन की। फॉरेन की क्या होती है आपकी? रेफरेंशियल की होती है। क्या होती है आपकी? आपकी रेफरेंशियल की होती है, जो क्या करती है सेम टेबल में या फिर दो टेबल्स के बीच में रिलेशनशिप बनाती है, ठीक है ना। ओके, जल्दी से राइट आंसर दीजिए। Proceed that the relation that have attribute of R one and R two. ये कह रहे हैं कि आपके क्या करना है, proceed that relation, relation that have attribute R one R two, R one R two मतलब एट्रीब्यूट के बीच में रिलेशनशिप कैसे बनाते हो भाई? जल्दी से आंसर दीजिए, एट्रीब्यूट के बीच में रिलेशनशिप कैसे, कैसे बनाते हो? एट्रीब्यूट के बीच रिलेशनशिप कैसे बनाते हो? देखो इंटरसेक्शन, कार्टेशियन प्रोडक्ट, प्रोडक्ट और डिफरेंशियल कैसे बनाते हो? कार्टेशियन प्रोडक्ट आपका क्रॉस प्रोडक्ट होता है ना, जैसे आप क्या करते हो R one cross product, R cross product के द्वारा आप रिलेशनशिप बनाते हो ना, cross product, Cartesian product, cross product द्वारा। देखो नेक्स्ट आता है विच ऑफ द फॉलोइंग, ये कह रहे हैं देखो which of the following enable us to view, view data from a table. वे कह रहे हैं डेटा को व्यू करने की, करने टेबल से डेटा को व्यू करता है based on the specific criteria. ये कह रहे हैं किसी स्पेसिफिक क्राइटेरिया के बेस्ड पे आपके टेबल के डेटा को व्यू करने के लिए किसका यूज किया जाता है। लास्ट वाला है फॉर्म, लास्ट वाला एफ ओ आर एम है फॉर्म। तो किसका यूज किया जाता है? क्यूरी का, आपको रिपोर्ट का, क्यूरी का, मैक्रो का, फॉर्म का, किसका होता है? क्यूरी का। आपकी होती है ना एसक्यूएल क्यूरी होती है, स्ट्रक्चर क्यूरी लैंग्वेज होती है, किसका यूज किया जाता है? क्यूरी का। राइट आंसर क्या होगा? B is the right answer. Okay, देखो नेक्स्ट करें, in which state one, one gather and list all the necessary fields of database design project. हम्म, ये कह रहा है in which, in which state one gather and list all the necessary fields, all the necessary fields of the database design, design project. देखो फील्ड का मतलब यहाँ पे क्या है? कॉलम। फील्ड का मतलब क्या है? कॉलम। देखो थोड़ा सा क्वेश्चन घुमा के पूछा है, फील्ड का मतलब है कॉलम, और database को डिजाइन के लिए, डिजाइन का मतलब स्ट्रक्चर। देखो स्ट्रक्चर को डिजाइन कर रहे हैं, तो राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर होगा डीडीएल, डेटा डेफिनेशन लैंग्वेज। तो राइट आंसर क्या होगा? डेटा डेफिनेशन। आपको दे, दे रखा है, डेटा डेफिनेशन दे रखा है, पूरा देखा डेटा डेफिनेशन दे रखा है। B is the right answer.
देखो नेक्स्ट है, in one to many relationship the table many side, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इज कॉल्ड। देखो वन टू मैनी रिलेशनशिप में टेबल जो मैनी साइड होती है वो क्या कहलाती है, जल्दी से बता दीजिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। इसका मतलब देखो वन टू मैनी, देखो यहां मैं कह रहा हूं, देखो देखो स्टूडेंट, देखो student study, student study course, और मैं कह रहा हूं इनके बीच में वन टू मैनी रिलेशनशिप है। तो मुझे बता दीजिए यहाँ पे मैनी साइड जो यहाँ पे टेबल्स बनती हैं वो क्या होती है, जल्दी से फास्ट इसका राइट आंसर देखा होती है, पेरेंट होती है, चाइल्ड होती है, पूरा डिटेल से बता रखा है इसको, क्या होती है, चाइल्ड होती है। गुड, राइट आंसर कैसा क्या होती है, चाइल्ड होती है। और वन साइड वाली क्या होती है, पेरेंट होती है, राइट, गुड भाई, इसकी चाइल्ड होती है। Okay, which of the following is, देखो which of the following is pre क्या है, preserved in the execution of the transaction is isolation. अच्छा ये कह रहे हैं कि देखो भाई, ये कह रहे हैं कि निम्नलिखित कौन सा लेन देन के निष्ठापन के लिए सं... देखो कह रहा है, देखो ये ये कह रहे हैं कि which of the following is pre preserved, मतलब क्या करता है आपके प्रिजर्व करता है एग्जीक्यूशन को ट्रांजैक्शन के अंदर आइसोलेशन। देखो ये कह रहे हैं कि जब आप ट्रांजैक्शन करते हो, ठीक है, तो आइसोलेशन प्रॉपर्टी आपकी क्या करती है, ट्रांजैक्शन को बचाती है। किस चीज से बचाती है बताओ भाई, आइसोलेशन कहती है क्या, देखो आइसोलेशन कहती है कि आपकी ट्रांजैक्शन टी वन है, ट्रांजैक्शन टी टू है, ट्रांजैक्शन टी थ्री है, ट्रांजैक्शन टी फोर है, ट्रांजैक्शन टी फाइव है। देखो आइसोलेशन कहती है कि जब ये सारी की सारी ट्रांजैक्शन, देखो ये सारी की सारी ट्रांजैक्शन जब पैरेलल चलती है, ये सारी की सारी ट्रांजैक्शन जब पैरेलल चलती है, देखो समझो ये सारी की सारी ट्रांजैक्शन पैरेलल चलती है, तो आइसोलेशन कहते हैं कि इनको पैरेलल मत चलाओ, इनको सीरियल में चलाओ। किसमें चलाओ, इनको सीरियल ऑर्डर में चलाओ। और जब मैं ट्रांजैक्शन को सीरियल ऑर्डर में चलाऊंगा तो सबसे बड़ा बेनिफिट मुझे क्या मिलेगा, सबसे बड़ा बेनिफिट क्या मिलेगा, कंसिस्टेंसी का। क्या मिलेगा, कंसिस्टेंसी का। तो what is right answer, consistent हो जाएगा मेरा डेटा, कंसिस्टेंसी मिलेगा। अगला देखो, which of the following following normal form is based on the transitive dependency. जल्दी से बता दीजिए भाई, ट्रांजिटिव डिपेंडेंसी पर कौन सा बेस्ड होता है, जल्दी से आंसर दे दीजिए, ट्रांजिटिव डिपेंडेंसी पर कौन सा बेस्ड होता है। कह रहे हैं आपके ट्रांजिटिव डिपेंडेंसी पर कौन सा बेस्ड होता है, आपके कह रहे हैं ट्रांजिटिव डिपेंडेंसी पर कौन सा बेस्ड होता है। आपका फर्स्ट नॉर्मल फॉर्म क्या कहते हैं, फर्स्ट नॉर्मल फॉर्म कहते हैं एवरी एट्रीब्यूट, देखो एवरी एट्रीब्यूट हैविंग क्या, एटॉमिक वैल्यू। क्या कहते हैं आपके, एवरी एट्रीब्यूट हैविंग क्या, एटॉमिक वैल्यू। आपका सेकंड नॉर्मल फॉर्म किस पर बेस्ड होता है, पार्शियल डिपेंडेंसी पर। किस पर होता है, पार्शियल डिपेंडेंसी पर बेस्ड होता है, पार्शियल डिपेंडेंसी पर बेस्ड होता है। थर्ड किस पर बेस्ड होता है, ट्रांजिटिव। थर्ड किस पर होता है, ट्रांजिटिव डिपेंडेंसी पर, ट्रांजिटिव डिपेंडेंसी पर बेस्ड होता है। तो राइट आंसर क्या होगा, C is the right answer, C is the right answer, transitive dependency पर बेस्ड होता है।
Which is the lowest level of abstraction that describe how the data are actually stored. देखो सबसे लोवेस्ट लेवल का एब्स्ट्रैक्शन होता है जो आपको बताता है कि how data are actually stored, data आपका एक्चुअल में कैसे स्टोर होता है वो कौन बताता है, जल्दी से राइट आंसर दे दीजिए इसका। देखो which of the which is the lowest level of abstraction that describe how the data are actually store, real में डेटा कैसे स्टोर होता है ये आपका कौन बताता है, इसका जल्दी से आंसर दे दीजिए। हम्म, कौन बताता है आपका, कौन बताता है आपका? फिजिकल। राइट आंसर क्या होगा? Physical. What is right answer? C is the right answer, physical. बिल्कुल सही बात है। जो फिजिकल लेवल होता है वो आपको बताता है कि रियल में डेटा कैसे स्टोर होता है। देखो नेक्स्ट आ रहा है आपका, देखो नेक्स्ट यहाँ पे आ रहा है which of the following SQL command is used to remove delete a relation. देखो ये लास्ट का जो आपका जो डी स्टेटमेंट है, डी में लिख देते हैं यहाँ पे, डी का यहाँ पे ड्रॉप। देखो जो डी यहाँ पे ऑप्शन है वो डी को मैं लिख देता हूँ अलग से, डी ऑप्शन है वो आपका ड्रॉप है। ये कह रहे हैं which of the following SQL command is use for remove delete a relation. देखो रिलेशन को डिलीट कर रहा है, रिलेशन मतलब क्या होता है, रिलेशन मतलब क्या होता है? टेबल। टेबल को डिलीट कौन करता है, जल्दी से बता दीजिए, टेबल को डिलीट कौन करता है, रिलेशन को कौन हटाता है, जल्दी से बता दीजिए, कौन हटाता है, कौन हटाता है रिलेशन को? ड्रॉप। राइट आंसर क्या होगा? D is the right answer, drop हटाते हैं आपके, ठीक है। रिलेशन कौन हटाता है? ड्रॉप हटाता है। देखो व्हाट इज database, database क्या होता है जल्दी से बता दीजिए, what is database? Collection of commands, collection of internal interrelated data, collection of many program to access data. What is right answer? Collection of interrelated data. तो कलेक्शन ऑफ इंटररिलेटेड डेटा क्या होता है आपका? database होता है। क्या होता है आपका? डेटा। अच्छा, collection of program to access data क्या होता है आपका? DBMS होता है। क्या होता है आपका? DBMS होता है, ठीक है। तो आपको ये भी ध्यान रखना है साथ में। देखो रेक्टेंगल, देखो देखो ये कह रहे हैं rectangle in ER diagram represent, rectangle किसको रिप्रेजेंट करता है भाई जल्दी से बता दीजिए, रेक्टेंगल किसको रिप्रेजेंट करता है, रेक्टेंगल किसको रिप्रेजेंट करता है? What is right answer? Entity set को। किसको रिप्रेजेंट करता है? एंटिटी सेट को। किसको रिप्रेजेंट करता है ये? आपकी एंटिटी होती है ना, एंटिटी को रिप्रेजेंट करता है रेक्टेंगल ना। Which of the following allow to uniquely identify tuple, आपके टपल को यूनिकली आइडेंटिफाई कौन करता है? टपल मतलब क्या होता है? रिकॉर्ड। टपल मतलब क्या होता है? रिकॉर्ड्स। रिकॉर्ड का मतलब रो है ना, रिकॉर्ड रो टपल एक ही बात है। यूनिकली आइडेंटिफाई कौन करता है? सुपर की करती है, एट्रीब्यूट करता है, स्कीमा करती है, डोमेन करती है। What is right answer? जल्दी से राइट आंसर दे दीजिए। What is right answer, what is right answer, जल्दी से आंसर दे दीजिए।
हम्म, राइट आंसर क्या होगा? Super key is the right answer. Super key इसका राइट आंसर है ना, ठीक है ना, super key is the right answer. देखो समझो, which of the following is known as the minimum super key. देखो मिनिमल सुपर की क्या कहलाती है, जल्दी से बता दीजिए मिनिमम सुपर की क्या कहलाती है। What is right answer? Minimum super key क्या कहलाती है? मिनिमम सुपर की क्या कहलाती है? कैंडिडेट की कहलाती है। देखो ध्यान रखना, यहाँ पे राइट आंसर होगा कैंडिडेट की। मिनिमम सुपर की आपकी कैंडिडेट की कहलाती है, ठीक है। मिनिमम सुपर क्या कहलाती है? कैंडिडेट की कहलाती है। What is, what is the use of count? Count आपका क्या एग्रीगेट फंक्शन है। काउंट क्या आपका, आपका क्या है? एग्रीगेट फंक्शन है। काउंट आपका क्या है? एग्रीगेट फंक्शन है। यूज बता दीजिए जल्दी से, काउंट का यूज क्या होता है, जल्दी से बता दीजिए काउंट का यूज होता है। Return the number of column, column को रिटर्न करता है क्या? नहीं करता बिल्कुल। Return the total value, total value, return the number of distinct value, distinct तो नहीं करता भाई आपका। Return the number of group, group भी नहीं करता, ग्रुप के लिए तो ग्रुप बाय होता है। तो राइट आंसर क्या होगा? B is the right. Return the total value है ना, टोटल वैल्यू को रिटर्न करता है आपके, टोटल वैल्यू को रिटर्न करता है आपके। B is the right answer. To select some particular column which of the following command use. किसी पर्टिकुलर कॉलम को सेलेक्ट करने के लिए कौन सी कमांड का यूज किया जाता है? किसी पर्टिकुलर कॉलम को सेलेक्ट करने के लिए कौन सी कमांड का यूज किया जाता है? पर्टिकुलर कॉलम, कॉलम तो यहाँ पे यूनियन, ज्वाइन, प्रोजेक्शन, सिलेक्शन। तो कॉलम के लिए क्या होता है? प्रोजेक्शन होता है। क्या होता है? प्रोजेक्शन होता है। जैसे आपका कोई भी टेबल्स है, टेबल के अंदर किसी पर्टिकुलर कॉलम को सिलेक्ट करना है, क्या करना है? किसी पर्टिकुलर कॉलम को सिलेक्ट करना है, आपका क्या होता है? किस क्या करते हो आप? प्रोजेक्शन करते हो। क्या करते हो? प्रोजेक्शन करते हो। राइट आंसर क्या होगा? Projection is the right answer. देखो नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है, select, select the correct command to modify column in a table. आपके कह रहे हैं टेबल के कॉलम को मॉडिफाई करना है, उसके लिए सही कमांड कौन सी है? कॉलम पे काम करना है भाई, टेबल के कॉलम को मॉडिफाई करना है। राइट आंसर क्या होगा? जल्दी से बता दीजिए राइट आंसर क्या होगा। कॉलम पे काम करना है आपको, राइट आंसर क्या होगा? What is right answer? किसका कमांड का यूज करते हैं? अल्टर। तो देखो जब भी आप स्ट्रक्चर में मॉडिफाई करेंगे तो किसका यूज करेंगे? अल्टर का यूज करेंगे। ओके, किसको यूज करेंगे? अल्टर कमांड का यूज करेंगे।
हम्म ओके दोस्तों, इस सीरीज में देखो यहाँ पे क्वेश्चन और भी हैं, तो मैं यहाँ पे जब टेलीग्राम पे यहाँ पे दूंगा आपको तो यहाँ पे क्वेश्चन इसके साथ और भी अटैच है, तो वहां पे यहाँ पे जो बाकी क्वेश्चन अटैच है वो सारे क्वेश्चन आप खुद से सोल्व करेंगे, क्योंकि ये सेशन आपका ऑलरेडी काफी लंबा हो चुका है और एग्जाम आपका बहुत नजदीक है। और मुझे पता है कि DBMS मैंने आपको स्टडी करवाया आप सभी को, तो DBMS आपका पहले से स्ट्रॉन्ग पोर्शन था, लेकिन मैंने रिकॉल आपको इसलिए करवाया कि बाई चांस अगर किसी ने आपके कोई कंसेप्ट, अगर आपको इमेज धुंधली हो चुकी है, तो इस वजह से मैंने इस, इस क्लास का मेरा उद्देश्य यही था कि DBMS का आपका सारा सारा आप रिकॉल कर लें। तो यहाँ पे फ्रेंड्स आपको एक इंपॉर्टेंट यहाँ पे जो इन्फॉर्मेशन है वो ये है आपके लिए कि यहाँ पे जो मैंने मेरे द्वारा जो जितना भी मैंने यहाँ पे क्लास आपको रिवीजन क्लास के रूप में जो क्लास प्रोवाइड की है वो सारी की सारी आपको बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है, सारी की सारी बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है, क्योंकि वो सारी की सारी आपको रिकॉल करती है। देखो मैराथन क्लास का रियल जो मीन्स होता है ना वो यही होता है। देखो ये रियल फैक्ट है कि मैराथन क्लास का मतलब यही होता है कि आप सारे कंसेप्ट को रिकॉल करो और उसके बाद उनको क्वेश्चन के क्वेश्चन में कन्वर्ट करके सोल्व करवाओ, जिससे कि जो स्टूडेंट ऑलरेडी जो पढ़ चुका है उसके माइंड में जो इमेज धुंधली हो चुकी है या फिर उसको कोई भी कंसेप्ट उसके माइंड से स्किप हो चुका है, तो उस कंसेप्ट को रिकॉल करवाने के लिए ही मैराथन क्लास का यूज किया जाता है। तो देखो मैराथन क्लास का रियल मीन्स ये होता है कि आप कंसेप्ट रिकॉल करो और कंसेप्ट रिकॉल करने के बाद आप क्वेश्चन सोल्व करो, क्योंकि क्वेश्चन सोल्व, देखो क्वेश्चन तो रटने होते हैं, अगर आप क्वेश्चन डायरेक्टली रट रहे हो तो क्वेश्चन आपके चेंज हो सकते हैं लेकिन कंसेप्ट चेंज नहीं हो सकते। अगर आप कंसेप्चुअल फोकस करते हो अपने आप पे, कंसेप्चुअल माइंड से अगर आप कंसेप्ट पे फोकस करते हो तो 100% आपका किसी टाइप का कोई भी क्वेश्चन बन जाए आप क्वेश्चन गलत नहीं होगा। और अगर आप डायरेक्टली क्वेश्चन रटते हो तो अगर आपको थोड़ा सा एक कीवर्ड भी चेंज हो गया ना तो आप फिर आप भी चेंज हो जाओगे। तो आपको कंसेप्ट पे फोकस करना है, ऐसे रटना नहीं है चीजों को। देखो मेरे द्वारा, मुझे पता है मेरे द्वारा ही आपको DBMS की स्टडी आपको ऑफलाइन करवाई गई थी और आपको सभी को सभी को DBMS मतलब टिप्स भी हो गए हैं। अभी एक बच्चे का मेरे पास मैसेज आ रहा था कि सर नींद में भी DBMS दिखता है। कोई दिक्कत नहीं भाई, आपको नींद में DBMS दिखता है तो दो चार दिन और दिखना चाहिए, अच्छी बात है, दो चार दिन और दिखेगा तो एग्जाम में भी आपके DBMS के सारे के सारे क्वेश्चन आपके सही होने चाहिए। देखो मुझे आपका सिलेक्शन चाहिए, ध्यान रखना मैंने आपके लिए दिन रात मेहनत की है सीरियसली, मतलब यहाँ पे जो मेरे द्वारा मेहनत की जाती है वो सुबह से लेकर रात तक मेहनत की जाती है और उसके बाद मैं जब तक नहीं सोता हूँ तब तक आपके लिए मेहनत करता रहता हूँ। और उठने के बाद, उठते ही सबसे पहले अब यही काम होता है मेरे पास, आपके लिए मैं दिन रात मेहनत करने के लिए तैयार हूँ। और आगे भी मैं, देखो ध्यान रखना, आपका सिलेक्शन होने के बाद आपके जो और जो फ्रेंड रहेंगे, जो अभी आपके ऑलरेडी जो बीसीए बीटेक वगैरह जो भी कर रहे हैं, उनके लिए भी मैं हमेशा ऐसे ही हेल्प करता रहूंगा जैसे आपकी हेल्प की है मैंने। और मुझे आप सभी का सिलेक्शन चाहिए, मुझे 100% आप सभी का सिलेक्शन चाहिए और सिलेक्शन होके रहेगा, क्योंकि मैंने इतनी मेहनत करवाई और आप सबने इतनी मेहनत की है। डेफिनेटली आपने भी बहुत सारी मेहनत की है। बिल्कुल भी नेगेटिव नहीं सोचना, आपको 1% भी आपको नेगेटिव नहीं सोचना, नेगेटिव नहीं होना। क्यों? क्योंकि सिलेक्शन हमारा होके ही रहेगा।
ठीक है, मैं आपको रियलिटी ये कह रहा हूं कि सिलेक्शन होगा तो होगा, ये मैं कह रहा हूं, मैं वादा करता हूं आपसे सिलेक्शन होगा, तो आपको बिल्कुल नहीं सोचना। अच्छा, सेकंड, सेकंड यहाँ पे समझो, देखो मेरा जो लास्ट, लास्ट में आपका टाइम खराब, मैं बिल्कुल टाइम एक मैं आपका नहीं चाहता एक मिनट भी टाइम खराब करना। एग्जाम के बाद मैं आपसे आराम से एक दिन लाइव आऊंगा, लाइव आने के बाद आपसे अच्छे डिस्कस करूंगा, एग्जाम के बाद डिस्कस करेंगे हम लाइव आके, बहुत अच्छे डिस्कस करेंगे, अभी आपके पास भी टाइम नहीं है। सेकंड, मैं डीएसए के मेरे पास बहुत सारी रिक्वेस्ट आ चुकी है। देखो मैं सीरियसली मैं आपको बताता हूँ, मेरी कजिन जो है, कजिन मेरी जो उसकी कल की यहाँ पे लगन प्रोग्राम है घर पे, तो मैं आज रात को आपको कोशिश कर रहा हूं कि आज रात को मैं डीएसए के इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आपको रिकॉर्ड करके देख के चला जाऊं, क्योंकि मैं कल नहीं आ पाऊंगा। और कल अगर मैं पॉसिबल हो सका, देखो जितना जल्दी मैं फ्री होके आ सका, मैं रात को कल भी रिकॉर्ड करूंगा आपके लिए, तो मैं मेरी तरफ से बेस्ट टू बेस्ट कर रहा हूं। देखो मेरी तरफ से मैं बेस्ट टू बेस्ट कर रहा हूं। कल मैं मैक्सिमम, देखो अब मैं आपकी लाइव क्लास पॉसिबल नहीं हो पाएगी अब शायद, मैं अब आपको रिकॉर्डेड क्लास के रूप में आपको आगे क्लास दे पाऊंगा। तो मैं लाइव क्लास आपको एग्जाम के बाद, आपके एग्जाम के बाद मैं आपसे सबसे डेफिनेटली एग्जाम के बाद आप सबसे अच्छे से बातें करूंगा। अभी मैं बातें आपसे नहीं करूंगा क्योंकि आपका कोई भी मैं टाइम खराब नहीं करना चाहता हूं, एक मिनट भी मैं आपका टाइम खराब नहीं करूंगा। तो डीएसए मैं पूरी कोशिश करूंगा कि मैं आपको रिकॉर्डेड के थ्रू, मैं आज रात को मैं पूरी कोशिश करूंगा कि जब तक मेरे को नींद नहीं आती है तब तक मैं आपको डीएसए के कंसेप्ट रिकॉर्डेड के थ्रू मैं आपको अवेलेबल करवा पाऊं। मेरे खुद के जो मैंने मेरी तरफ से जितनी मेहनत हो सकी मैंने मैक्सिमम यहाँ पे सब्जेक्ट, देखो मैं और भी सब्जेक्ट डिलीवर कर सकता था, लेकिन मैं ऑलरेडी मैं एक बड़ी बड़ी कोचिंग संस्थान से जुड़ा हुआ हूँ जहाँ पे मेरा ऑलरेडी मेरा इतना वर्कलोड होता है कि वहाँ पे मेरे पास सुबह से शाम तक मेरा इतना ज़्यादा वर्कलोड मिलता है मुझे कि वहाँ से मेरे को फ्री होने के टाइम फ्री होने के बाद मैं आपके लिए ये सारा टाइम दे पाता हूँ। तो ऑलरेडी मैं इतना सारा बिजी था, ये इसलिए मैं ज़्यादा नहीं दे पाया आपको। मैं कोशिश करूंगा कि आपको और भी क्लास में आपको अच्छे कंसेप्ट रिकॉर्डेड के थ्रू में थ्रू दूं। मेरी तरफ से मैं पूरी कोशिश कर रहा हूं और आपको भी अपनी तरफ से जी जान लगानी है। दोस्तों इस एग्जाम में सिलेक्शन ही मेरा सबसे बड़ा टारगेट आपका, और आपके सिलेक्शन के बाद मैं मुझे आपके स्कूल के नाम से आपके नंबर भी सेव करने हैं, ठीक है। आपका सिलेक्शन होना चाहिए, हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन होना चाहिए। मैंने मेरी तरफ से पूरी मेहनत की है, मैंने मेरी तरफ से बिल्कुल, देखो मुझे किसी टाइप का कोई पैसों वगैरह से कोई लालच नहीं है, मैंने निस्वार्थ आपके लिए मेहनत की है। और इसी टाइप से आप प्लीज़ सपोर्ट कीजिए, एग्जाम के बाद इस चीज़ पे डिस्कस करेंगे, निस्वार्थ आप भी सपोर्ट कीजिए sunil sir की, क्योंकि sunil sir ने निस्वार्थ आपके लिए मेहनत की है, ठीक है। किसी टाइप का कोई स्वार्थ नहीं है, आपको निस्वार्थ मेहनत की है। आप भी एग्जाम के बाद सपोर्ट करेंगे sunil sir की, इसी तरह ऐसे ही sunil sir के साथ खड़े रहेंगे, आगे भी कुछ अच्छा करेंगे, जहां आप स्कूल में अपॉइंट होगे वहां भी अच्छा करेंगे, समाज के लिए अच्छा करेंगे। Okay, thank you, thank you so much. मिलते हैं बहुत जल्दी आपके सिलेक्शन के बाद। आपको सबको पर्सनली मैं मिठाई खिलाऊंगा, आपसे नहीं खाऊंगा, मैं मिठाई खिलाऊंगा, क्योंकि मुझे आपका सिलेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है। Okay, thank you, thank you so much.